चल्ब, भूमी, अग्नी, बाहिव, बहुत साल पहले चारो राश्ट्र आपस में शान्ती से रहते थे, फिर सब कुछ पतल गया, जब अग्नी देश ने युच छेर दी, केवल अफ्तार चारो तत्वों का ग्याता ही उन्हें रोक सकता था, लेकिन जब दुनिया को उसकी ज़रूरत थी, तभी वुकुम हो गया, सौ साल बाद मैंने और मेरे भाई ने एक नया अफ्तार धून निकाला, एंग नाम का एक एरबेंडर, हाला कि उसकी वायो सिधिया अध्वो थे, फिर भी उसे जानना था कि उस पर कितनी बड़ी जिम्मदारी है, पर मुझे विश्वास है कि एंग दुनिया को बचा सकता है, हुआ है हुआ है हुआ हुआ है हुआ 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 तुम्हें कोई बात परिशान कर रही है नहीं मैंने बुरा सपना देखा मैं अवतार के हालत में था पर मैं शरीर के बाहर रहकर खुट को देख रहा था सब कुछ डरावना था मैं बहुत डर गया था कटारा मैं चाहता हूं तुम इसे अपने पास रखो इस तावीज में पवित्रात्माओं के वस्सिस का पानी है इस पानी में कई खूबियां है इसे खोना मत शुक्रिया मास्टर पाकू एंग ये कागज तुम्हारे वाटर बेंडिंग होनर को निखारेगा परियाद रहे बे अपना ख्याल रखना बेटा यहां से सीधा पूरब में बसी प्रित्वी की सल्तनत की ओर ही जाना वहां जनरल फॉंग तुम्हारे साथ ओमाशू पर किसी शक्स को भेजेंगे तुम वहां सुरक्षित रहोगे और महराजा बूमी से अर्थ बेंडिंग प्रसिक्शन ले सकत प्रसिपल का इंतिजार था कौन जानता था इतने दिनों तक बिना चाय पिए पानी में लकडी पर तैरते हुए जहां गिद्ध हमारी बोटी-बोटी नोचने को बेताब हो इन हालात में इतनी घबराहट होगी मैं समझा आज वो दिन है जुको है ना कुछ साल पहले मुझे वहां से निकाल देया गया था मैं सब कुछ भूर करें मुझे वो सब वाबस चाहिए, मुझे आफदार वाबस चाहिए, अपना सम्मान, अपनी हुकुमत, मिरे पिता ये ना समझे कि मैं इस सब के काबिल नहीं हूँ, वो ऐसा नहीं सोचते होँगे, अगर उन्हे तुम्हारी परवा नहीं होती तो वो तुम्हे निकालते क्यों? मेरी भाई और चाचा ने अगनी देवता का अपमान किया है और हम सब को शर्मिंदा किया है तुम लोग शायद शाही परिवार के सदस्यों पर हमला करने से सैमत ना हो मैं समझती हूं पर एक बात पक्की है अगर तुम हिचकिचाए तो मैं तुम्हें खत्म करने में नहीं सकते हो शहजादी अफसोस है कि लहरों की वज़ा से रात से पहले हमारा जहाज बंदरगाह पर नहीं लग पाएगा क। MAF किजे कैप्टरन पर मैं लेहरों की बारे में ज्यादा नहीं जानती क्या आप मुर्य dezember की बात समझास सकते हैं Volk शहजादी साहिबाद इस जहाज पर लेहरों का हुकम चलता है माफ कीजिए मैं कुछ है समझ नहीं पाया आपने कहा कि लहरे राथ से पहले जाहाज को बंदरगा पर पहुचने नहीं देंगी क्या जाहाज पर लहरों का हुकम चलता है? नहीं शहजादी और अगर मैं आपको जाहाज के बाहर फैंक दूँ तो क्या लहरे आपको चटानों से टकरा का चकना चूर करने से रोख जाएंगी? जी नहीं शहजादी तो फिर आपको लहरों की ज्यादा फिक्र नहीं करनी चाहिए जो कि पहले ही आपको मानने का फैसला कर चुकी है फिलाल आप मेरी फिक्र कीजिए जो कि अभी बहुत घुस्से में है चलने की तैयारी करता हूँ हम पहुच गए स्वागत है ओतार एंग मैं जनरल फॉंग हूँ और आप सभी महान हस्तियों का स्वागत है आपा, मोमो, बहादुर सौका और ताकतवर कटारा ताकतवर कटारा सुनकर अच्छा लगा बहुत अच्छे क्या स्वागत है आउतार एंग हम सब को सुनकर काफी हैरत हुई कि तुमने अकेले उत्री धुरूपर नौ सेना दल का सफाया कर दिया इतनी ताकत होने पर भी मैं सोच भी नहीं सकता कि कैसा लगता होगा ये एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है मैं इसके बारे में ज्यादा नहीं सोचता हूँ आउतार, अब तुमको अगनी देवता का सामना करना है क्या? नहीं, मैं अभी एंग को अभी भी चारों तत्वों पर काबू पाना सीखना है क्यों? उसके पास जिस तरह की ताकत है उससे वो सैक्लों लड़ाकू जहाज को चुटकियों में तभा करने की काभियत रखता है वो अगनी देवता को भी हरा सकता है लेकिन जनाब बात यह है कि एंग ये सब धबी कर सकता है जब वो अवतार की स्थिती में हो सुनिए, वो एक खास स्थिती होते हैं मैं जानता हूँ, तुम्हारी आखे और निशान चमकते हैं और उस वक्त तुम में बेहत ताकत होती है आपके बिना किनारों तक पहुँचने के पहले ही हमारा खात्मा हो जाएगा पर अगर आप हमारे साथ हुए, एक खास हत्यार की तरह तो हम अगरी देश के बीचों बीच घुसने में पूरी तरह काम्याब हो जाएंगे जी खैप, पर मुझे अवतार सिती में आना या उसे बहार निकलना नहीं आता और अवतार बढ़ने पर क्या करना ये भी नहीं पता तो फैसला हो गया, मैं अवतार सिती में आने में तुम्हारी मदद करूँगा फिर तुम अपनी तकदीर से रूबरू होगे नहीं, कोई फैसला नहीं हुआ, हमारे पास पहले ही एक मकसद है एंग अपने मुताबिक अपनी तकदीर बनाएगा तो जब तक तुम तत्वों पर काबू करना सीखोगे, लडाई चलती रहेगी मैं तुम्हें कुछ दिखाना चाहता हूँ वो हमारा अस्पताल है, और वो सारे सिपाही किस्मत वाले हैं, जो वापस आ गए हर रोज अगनी देश जिन्दगियां चीनता है, लोग मारे जा रहे हैं एंग तुम यह सब खत्म कर सकते हो, सोचना इस बारे में करीब करीब ठीक था हां मुझे भी ठीक ही लगा ठीक नहीं मुझे बैतरीन चाहिए जेनरेल फॉंग अंदर आओ एंग तुमने उस बारे में कोई फैसला किया मैं लड़ूंगा, हां मैं अग्नी देटा से लड़ूंगा मैं अवतार सिती में जाने के लिए तयार हूँ, मैंने जेनरेल से कहा मैं उनकी मदद करूँगा अंग नहीं, यह सही तरीका नहीं है क्यों नहीं, यादे जब उसने अग्नी नौसेन का सामना किया था, कमाल हो गया था इसे करने का सही तरीका भी है, प्रशिक्षन पढ़ाई और अनुशासन या फिर अवतार बनो और अग्नी देवता का सफाया कर दो अगर तुम दोनों बेवकूफ हमारी सारे किये कराये पर पानी फेरना चाते हो तो ठीक है तुम्हारी जो मर्जी है वही करो कटारा, और तबाही देखी नहीं जाती मेरे पास इसे सही तरह से करने का वक्त नहीं है यह खास ताकत बढ़ाने वाली चाय कुद्रती ताकत बढ़ाती है एक मामुली सिपाही की ताकत यह दस गुना बढ़ा सकती है शायद यह तुम्हें अवतार के स्थिति में ले जाए दस गुना ताकत को थी अविद्य तवी ऐगनी देवता को मार सकता है मैं ओए तुम्हें चौकाकर अवतार की स्थिति में ला सकता हो चैद इस काम नजाए कि मैं चमक नहीं रहा तुमने चारों बेंडिंग देशों के रिती रिवाजों के कबड़ों का एक चुक्रा पहना हुआ है अब मैं चारों तत्वों को एक साथ मिलाने वाला हूं पानी प्रित्वी अगनी हवा अब चारों तत्वे एक साथ मिल गए हैं यह तो सिर्मिट्टी है तो क्या तुम्हें कुछ महसूस हुआ हमें कोई रास्ता ढूंडना ही होगा जरा इन लाजवाब सीपियों को देखो मैं इनहें कई सालों तक ऐसे ही देख सकता हूं हमें इन बेकार सी चीज़ों की जरूरत नहीं है आप भूल गए हैं कि अब हमें सब कुछ अपने आप उठाना है कैसे हो भाई और आप चाचा तुम यहां क्या कर रही हो जूला हमारे देश में तो सवाल पूछने से पहले हाल चाल पूछते हैं क्या तुम इतनी जल्दी तमीज भूल गए हो जूजू मुझे उस नाम से मत बुलाओ आज यहां का रास्ता कैसे भूल गई लगता है यह खांदानी बिम इस नहीं सुनी है शायद कोई साजिश है ऐसे में परिवार वालों पर ही यकीन किया जा सकता है पिता जी को तुम्हारी जरूरत है वह चाहते हैं कि तुम लॉटाओ क्या तुमने सुना नहीं तुम्हें खुश होना चाहिए उचलना चाहिए खुशी के मारे मैंने तुम्हें अच्छी खबर जो सुनाई लगता है तुम्हारे भाई को सोचने का थोड़ा वक्त चाहिए नहीं सुना मैं कोई दूत नहीं हूं जो खुद यहां के संदेश दे र हम कुछ बात कर सकते हैं? क्यों नहीं? तुम्हें याद है हम वायू मंदर में थे और वहां तुम्हें भिख्षु ग्याद्सो का कंकाल मिला था? मैं जानती हूं वो देखकर तुम्हें वाकई काफी दुख हुआ होगा. तुम इतने मायूस हो गए थे कि तुम्हें किसी चीज का होश नहीं था मैं ये नहीं कहती कि अफ़तार स्थिती में बहुत और मददकार ताकत नहीं है पर तुम्हें ये समझना होगा जो लोग तुम्हें प्यार करते हैं वो तुम्हें इतनी दर्द और गुस्से में देखकर बागी ही डर जाते है मुझे खुशे तुम्हे मेरी परवा है पर मुझे फिर भी एक करना होगा पर आखिर क्यों एंग तुम नहीं संझोगी हर रोज लोग मारे जा रहे हैं मुझे पहले ही बहुत देर हो चुकी है अग हम घर जा रहे हैं काफी सालों के बाद मुझे तो यकीन नहीं होता चाचा मुझे भी यकीन नहीं होता जुको जहां तक मैं जानता हूँ मेरा भाई अपने फैसले नहीं बदलता आपने अजूला की बात नहीं सुनी पिता जी जान गए है कि परिवार उनके लिए जरूरी ह वो मेरी परवा करते हैं मुझे भी तुमारी परवा है और अगर उजाई तुम्हें बुला रहा है तो मुझे लगता है उसके पीछे जरूर कोई और ही वजा होगी आप नहीं समझेंगे पिता ची मेरे लिए क्या मैं हैसूस करते हैं आप कुछ नहीं समझेंगे जूको मेर का मतलग था कि हमारे परिवार में अक्सर जो दिखता है वो होता नहीं तो आप जैसे दिखते हैं वैसी हैं क्या आप एक आलसी शक्की छोटी सोच वाले इंसान है जो अपने भाई से इर्शा करता है कि कि सौका सौका उटो सौका हमें अवतास्तिती को जबर्दस्ति लाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए तुम्हें यकीन है हाँ ठीक है तुम्हें लगता है जेनरल यह सुनकर नाराज होंगे क्या फर्क पड़ता है तुम अवतार हो तुमसे बहतर कौन जानता है मेरे बिना ही जा रहे हो चाचा आपने अपना फैसला बदल दिया हां परिवार साथ में ही रहता है ना कि आखिरकार हम घर जा रहे हैं है बात यह है हमें अफ्तार स्थिती को जबरदस्ति लाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए हमें यह सब छोड़ देना चाहिए क्या यह तुम्हारा आखरी फैसला है हाँ बिल्कुल मैं सिर्व तभी अवतार स्थिती में आ सकता हूं जब मैं किसी बड़े खत्रे में होता हूं मैं समझ गया मुझे डर था तुम यही कहोगे एंग सिपाहियों आवतार पर हमला करो यह अब क्या कर रहे हैं लगता है हमें जो चाहिए था वो मिल जाएगा अब का दुश्मन नहीं हूं और मैं आपसे नहीं लड़ सकता कि अब कि अब कि अब आख आख कि अब अब आख तुम कब तक बच्टे रहोगे जब तक आप लड़ते रहेंगे भाई चाचा स्वागत है आपको यहां देखकर कितनी खुशी हो रही है क्या हम अब चल सकते हैं शहजादी साहबा घर जाने करके तैयारी शुरू करो कप्तान घर सुना शहजादी ने क्या कहा लंगर को निकालो हम बंदियों को घर ले जा रहे हैं शहजादी साहबाब गलती हो कुई तुमने मुझसे जूट कहा जैसे कि मैंने ऐसा पेले कभी नहीं किया है पता नहीं अब वो क्या कर रहे होंगे मुमो शायद हमें आइंग पर नजर रखनी चाहिए यह क्या हो रहा है जनरेल पागल हो गए है वो आइंग को जबदस्ती अवतार बनाने की कोशिश कर रहे है आओ मेरे प्यारे घुड़े शाय तुम मुझे से बच पाओ पर वो नहीं कि मैं हिल नहीं सकती उसे चोट मत पहुंचाना कि कटारा नहीं रोको यह आपको इसे जाने देना होगा तुम उसे बचा सकते हो अगर अवतार बन गए तो कोशिश कर रहा हूं कोशिश कर रहा हूं तुम अब भी नहीं चमक रहे बचाओ आपको यह करने की जरूरत नहीं है वो तुम मुझ पर छोड़ दो कांब बन गया कांब बन गया हाहा कर दिए कर लुक रहे । उकको यहां से मिकल चलो वहाँ जनते हों पिता जीदी उत्तरी पोल पर हमारी हार की वज़े चाचा को मांते हैं और वů तुम्हें अवतार को ना धुन प्टार ना कामियाबels मानते हैं वो तुम्हें वापस सिर्फ इस लिए बुलाना चाहते हैं ताकि तुम जेल में पड़े उन्हें और शर्मिंदा ना कर सको कर मैं सकते हैं ? है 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 तुम मुझे सुन सकते हो तुम्हारी दोश सुरक्षित है यह सिर्ट चाल थी तुम्हें अवतार स्थित में लाने के लिए और काम पर गया अब तुम्हें सीखना ही होगा अवतार स्थिती एक बचाओ की तक्नीक है जिसकी वजह से तुम्हें पिछले सभी अवतारों की समझ और हुनर शामिल होंगे वो चमक तुम्हारी सभी पिछली जिंदगियों का मिश्रण है ताके तुम्हारे शरीर के जरीए ताकत फेंकी जा सके अवतार स्थिती में होने पर तुम में बहुत ताकत होती है पर एक बहुत बड़ी कमजोरी भी होती है आपका मतलब क्या है? अगर तुम अवतार स्थिती में मारे गए तो पुनर जन का चगर टूट जाएगा और उसके बाद अवतार फिर कभी भी पैदा नहीं होगा माफ करना कटारा उम्मीद करता हो तुम्हें मुझे दुबारा ऐसा ना देखना पड़े हाँ मजाग कर रहे हो हमें उसी की जरुरत है तुम्हें उस स्थिती में काबू में रखने की कोई तरकीब ढूनी होगी आप पागल हो गए हैं यह तो तब पता चलेगा जब हम मिलकर अगनी देवता से मुकाबला क्या किसी को इस बात से एतराज है आप चाहते हैं कि हम आपको उमाशुतक छोड़े हम खोदी चले जाएंगे अगर किसीने इन गद्दारों को पना दी तो उसे अगनी देवता नहीं छोड़ेंगे उनके पास छिपने के लिए कोई जगा नहीं बचेगी मुझे लगता है हम यहां सुरक्षित हैं हाँ की बहुत बैठर होगे अगर तुम अपना काम जली खक्म कर लो अगर हमें आज आज ही ओमाशू पॉंचना है तो हमें जल्डत ही दूर हैं देखो अगर तुम अपने हाथ करीब लाओगे तो अपना बचा पखू भी कर पाओगे ओ सही कहां शुक्रिया चलो देखते हैं तुम क्या करते हो तुम एक बढ़िया ओक्टूबस बनाते हो मेरी शिश्य हाँ हम तो है मतवाल राही हमें है दुनिया की कोई ना पीकर आहा देखो नधी वाले इंसान नहीं है क्या नहीं हो तो तुम वहला किस तरह के इंसान हो है बस इंसान है मातलब हम सब एक है तुम कौन हो मैं चोंग हुँ और ये मेरी पतनी लीली है हम बंजारे है जहां हमें हवा ले जाती है वहीं चले जाते हैं ईयरेश अप लोग है क्या बात है मैं भी बन जारा वहां मैं भी तो हूं आप आपने अभी आभी बता के मुझे खाने के लिए कुछ नहीं मिला मैं ऐसे नहीं ची सकता मैं एक भगोड़े की जिंदगी नहीं जी सकता यह नामुम्किन है चाचा कुछ तो आप क्या कर रहे हो यह कम पाये जाने वाली सफेद ड्रेगन जाड़ी है इसके पत्तों से इतनी लजीज चाय बनती है कि क्या कहूं या या फिर यह वो सफेद जाड़ी है जो जहरीली होती है हमें खाना चाहिए चाय नहीं मैं मचली पकड़ कर लाता हूं य यह लजीज चाय है या खतरनाक सहर सुनो सोका तुम्हें सारी कहानियों को सुनना चाहिए यह लोग जोगे जा चुके हैं वैसे अर जगाने तीर वाले बच्चे पर जहां हम नहीं गए उनके बारे में हमने गानों और कहानियों में सुन लिया है यह हमें रात में चलने वाले कीड़े को दिखाने ले जाएंगे उसी रास्ते पर हमें जर्णा मिलेगा जहां कभी न खत्म होने वाला इंद्र धनुष्ट तो बिल्कुल नहीं लगता है कोई मंजिल पर जल्दी पहुंचने के लिए बहुत उतावला हो रहा है तुम्हें मंजिल पर पहुंचने की ज्यादा ही फिक्र है एक बात कहूं तुम्हें मंजिल पर कम और जाने पर जाने पर ध्यान देना चाहिए ओमाशू सौका ने सही कहा हमें महाराज भूमी को ढूना होगा ताकि आएंग आराम से अर्थ बेंडिंग सीख सके लगता है तो मोमाशू जा रहे हो एक पुरानी कहानी है एक रहस्य में रास्ते के बारे में जो बिलकुल पहाडों के बीच में है यह असलियत है या एक कहानी यह एक असली कहानी है और कि अर्थ बेंडिंग के जितनी पुरानी भी है दो प्यारे हम राही जो बिजड़ गए है आज है दुश्मनी दोनों के कजबों में दोनों कजबों के बीच है एक पहाड मिले जाएं तो भला जाएं कैसे एक दूजे को मैं आगे की लाइने भूल गया पर गाना कुछ ऐसा ही है गुप सुरंग गुप सुरंग पाड़ों के बीच गुप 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 सुरंगे बहतर होगा अगर हम आप उड़कर जाए हम पहले भी अगनी देश का सामना कर चुके हैं हमें परिशानी नहीं होगी मदद का शुक्रिया पर आपा को जमीन के नीचे जाना पसंद नही रह से मैं प्यार की गुफा चलो चले जुको याद है वो पौधा जो मुझे चाय लग रहा था चाचा अपने कहीं वो हाँ बिलकुल वो चाय का पौधा नहीं था अगर वो पौधा मेरी जुबान से लगता तो मैं सांस नहीं ले पाता पर देखो मुझे क्या मिला ये पकूई के फल हैं जो सफेद पौधे का जहर उतार सकते हैं या ये या फिर मका के फल जो अंधा कर सकते हैं चाचा हम इन पौदों के साथ और नहीं खेल सकते हमें यहां से निकलना होगा पर हम यहां से निकल कर जाएंगे कहां हम प्रित्वी राजी के दुश्मन हैं और अगनी देश से भागे हुए शक्स अगर हमें प्रित्वी राजी ने पकड़ लिया तो वो हमें मार देंगे और अगर हम अगनी देश को मिल गए तो वो हमें अजूला के हवाले कर देंगे पृत्वी राज्य बहतर है अब हम सुरंग से कितनी दूर है असलमें सिर्फ एक सुरंग नहीं है प्रेमी अपने प्यार के बारे में किसी को पता नहीं लगने देना चाहते थे इसलिए उन्होंने एक भूल-भूलाईया बनाई है भूल-भूलाईया मुझे यकीन हम रास्ता ढूंड निकालेंगे हम लोगों को बस प्यार पर अपना भरोसा बनाए रखना है ऐसा उस श्राप में कहा गया है श्राप हम यहां पहुंच गए यह श्राप असल में है क्या श्राप कहता है कि सिर्फ वही लोग गुफा के बाहर निकल सकते हैं जो प्यार पर यकीन करते हैं नहीं तो तुम हमेशा के लिए अंदर ही पंसे रह जाओगे और मर जाओगे आज सही कहा मर जाओगे अचानक मर जाओगे बहुत हो गया हम किसी तूटे फूटे छेद के अंदर से नहीं जाएंगे दिखो ऐसा लगता है कोई वहां आग लगा रहा है वो कोई ऐसी वैसी आग नहीं है मोखू वो अगनी देश है हमारा पीछा कर रहे है तो इन गुफाओं से निकलने के लिए प्यार प रुक जाओ ये काफी खतरनाक है तुमने वो गाना नहीं सुना उन्हें अंदर भसा दो और बाकिस सब कुछ पहार पर छोड़ दो कोई बात नहीं आपा सब ठीक हो जाएगा शायत सब ठीक हो जाएगा हमें जल्दी कुछ सोचना होगा चौंग ये मशाले किती दिर तक जलेंगी काश मुझे भी ये पता होता हमारे पास पांच मशाले हैं तो लगपक शाम तक इन्हें एक साथ नहीं एक के बाद एक जलान कि आप लोग यहां के रहने वाले नहीं लगते हम इस पुदीने के पौधे को कभी नहीं चूते बलकि हम इसे चाय में डाल कर पी जाते हैं सुना तो क्या आप लोग मुसाफिर हैं जी हां हम मुसाफिर हैं फिर कोई नाम भी होगा नाम जी हां हमारा नाम है ना मैं हूं ली और यह मेरे चाचा है मुशी हां मेरे भतीजे का नाम उसके पिता पर रखा गया है इसलिए हम उसे चोटू कहते हैं मुशी और चोटू हां मेरा नाम सौंग है आप तुनों को देखकर लगता है आप काफी भूखे हैं क्यों ना आप रात को हमारे साथ खाना का जी नहीं माप कीजे पर हमें यहां से निकलना होगा काश आप आपाते मेरी माँ खाना अच्छा बराती है तुम रहती कहा हो बताओगी सौका शायद यह वही रासा है जहां तुम हमें लाए थे पता नहीं क्या हो रहा है हम यहां से पहले आ चुके हैं हमें कोई नक्षा नहीं चाहिए हमें बस प्यार चाहिए और यह वो छुट को जानता है अहां पर मैं नक्षा भी रखना चाहूंगा यहां कुछ वाकई अजी मेरी बेटी ने बताया आप शर्नार्थी हैं हम भी कभी शर्नार्थी हुआ करते थे हां तब मैं एक छोटी बच्ची थी जब अगनी देश ने हमारे गाउं पर हमला किया उसके बाद वो सारे आदमियों को ले गए तब ही मैंने आखरी बार अपने पिता को देखा था मैंने अब ही अपने पिता को कई साल से नहीं देखा क्या वो लड़ाई में लड़ रहे थे हैं हाँ तो तुम्हें इसकी बहुत जल्दी आद आ गई सब लोग शांत रहो कुछ सुना है कि इसके नहीं यह जंद्री चप कादल है उप अधर खर्श बहुत झाल अ बहुत जल्दी आ दोग दिए रहीं है कोई फाइदा नहीं हम अलग हो गए हैं पर कम से कम हम तुम्हारे साथ तो है नहीं तुम्हारे पास बैठ सकती हूं मैं जानती हूं तुम पर क्या हुजरी है वो हम सब पर गुजरी है अगनी देश ने तुम्हें चोट पहुंचाई है कोई बात नहीं उन्होंने मुझे भी चोट पहुंचाई है इस गुफा से कभी ना घबराओ गिरते हुए पत्थरों की आहट से कभी भी ना तुम्हार जाओ इन गुफाओं के बारे में सुनी है दास्ता है इस गुफा से कभी ना घबराओ सोकार अग वो देखो बाहर निकलने का रास्ता मिल गया हाँ यह तो बाहर का रास्ता नहीं है नहीं यह मगबरा है यह उस कहाणी के दो प्यार करने वाले होंगे जिनने यह दफनाया गया होगा यह तस्वीरी कहाणी बताती है वो दोनों पहाडी की चोटी पर मिले जोकी दोनों गाउं को अलग करती थी दोनों गाउं आपसी दुश्मन थे और इसलिए उन दोनों का मिलन नहीं हो पाया पर उनका प्यार सच्चा था और उन्होंने एक रास्ता ढून निकाला उन दोनों प्रेमियों ने जंगली चोहों की मदद से अर्थ पेंडिंग सीखी वो दुनिया के पहली अर्थ पेंडर्स बने उन्होंने धेर सारी सुरंगे बनाई ताकि वो छिपकर मिल सके उनका जो भी पीछा करने की कोशिश करता वो भूल भुलाईया में खो जाता पर एक दिन उसका प्रेमिय नहीं आया वो दोनों गाओं की आपसी लड़ाई में मारा गया तूटी हुई उस प्रेमिका ने अपनी अर्थ पेंडिंग ताकत का भयान अपरूप दिखाया वो उन सब को तबाह कर सकती थी पर उसने लड़ाई के खतम होने का एलान किया दोनों गाओं वालों ने उसकी एक शहर बनाने में मदद की जहां वो मिलकर शांती से रह सके प्रेमिका का नाम था ओमा और उसकी प्रेमिका नाम शू और उस महान शहर का नाम पड़ा ओमा शू जो उनकी प्यार की निशानी है प्यार अंधेरे में रोशनी ले आता है बहुत अच्छे, तुम्हारी तरकीब के वायस से एक और बंध रास्ता आ गया कम से कम मैं तरकीब सोचकर यहां से निकलने की कोशिश तो कर रहा हूँ मोकू हे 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 ज़रा रुख जाओ अभी जो तुमने तरकीब बताई है पिछले एक घंटे से मेरे दिमाग में वह सब चल रहा था हाँ हम सब लोग कोई ना कोई तरकीब सोच रहे हैं तो फिर जराई से सुनो अगर प्यार यहां से निकलने की चाबी है तो हम सब को मिलकर एक प्यार आसा गाना गाना चाहिए हम इन सुरंगों से बहार निकलने का रास्ता कैसे डुण पाएंगे मेरे पास एक अजीब सुझाओ है क्या रहने दो यह बहुत ही अजीब है कटारा बताओ भी मैं सोच रही थी श्राब कहता है कि हम यहां फसे रहेंगे अगर हमने प्यार पर यकीन न किया तो हाँ और यहां लिखा है प्यार अंधेरे में रोशनी ले आता है और तस्वीर में भी वो किस कर रहे हैं तुम आखिर कहना क्या चाहते हो तो क्यों ना हम किस करे हम किस करे मैंने कहा था ना यह बहुत ही अजीब सुझाव है हम किस करे हम किस करे मैंने यह सोचा भी कैसे यह बहुत ही अजीब है हाँ वैसे भी मैं तुम्हें किस नहीं करना चाहूंगा ओ मैं नहीं जानती थी कि तुम्हें मेरा सुझाव इतना बुरा लगीगा मैंने सिर्फ सुझाव दिया था नहीं नहीं मेरा मतलब अगर मुझे तुम्हें किस करने और मानने के बीच किसी को चुनना होता क्या मेरा मतल दिल में बस प्यार को रखो संजो कर और बांटो प्यार खाना खिलाने का शुक्रिया वाकई बहुत लजीज था कोई बात नहीं किसी को अपना बनाया हुआ खाना इतने प्यार से खाते हुए देख काफी खुशी होती है हमें आदत है छोटू तुम अपनी तमीज भूल गए तो मैं इन भले लोगों को शुक्रिया कहना चाहिए शुक्रिया मैं जानती हूँ तुम्हें नहीं लगता दुनिया में कोई उमीद बाकी है पर अब भी उमीद है अवतार लौट आया है हाँ जानता हूँ तुम क्या कर रहे हो इन लोगों ने हमारे साथ कितना अच्छा बरताओं किया और थोड़ा सा कर देंगे तो कुछ फरक नहीं पड़ेगा चले अब किसी भी वक्त हमारी मशाल बुच सकती है ना पाँ सही कहा तो बिना रोश्नी के हम क्या करेंगे आखेद कर भी क्या सकते हैं क्या कर दोहि कर दोहित कि हाँ कि तुमने हमें बचा लिया सोका नहीं लगता है वो किसी चीज से दूर भाग रहे हैं वो किस से कि अ कि अ किपो दूर खुब फर follow state कि से आप कि में ऊतल कि वरिक से खवर कि लगता है इने संगीत बहुत पसंद है तुम सही कह रहे हो चलो जल्दी अब मेरी पदात करो बच्चों जारा ताल मिलाओ कोई उससे बचाओ अब यहां से जाओ यह एक तरह के चमकीले पथरों से बना जो शाद अंधिरे में रोशनी देते हैं इसी तरह दोनों प्रेमी दूसरे को डूंते थे वो इनी चमकीले पथरों की रोशनी का पीछा करते थे यह सिरूर बहार निकलने का रास्ता होगा तो चलो चले पर सौका तो अंदर ही है सौका तुम लोग बहार कैसे निकले जैसे की कहानिया कहती है प्यार ने हमें हमारी मंजल दिखाई सच में हमें तो बड़े भयानक जानवरों ने रास्ता दिखाया तुम्हारा सर इतना लाल क्यों है अब मैं जो कहूंगा उसे जरा गोर से सुनना मुझे लगता है शायद वो बच्चा एक अवतार है तो क्या आप लोग हमारे साथ उमाशु तक आने वाले हैं नहीं ठीक है मदद के लिए शुक्रिया मोकू सोखा उमीद करता हूँ तुमने अपना सबक सीख लिया होगा कि सफर करते समय जादा तरकीवे नहीं सोचनी चाहिए चलो जाओ अपना गाना बजाओ हे अच्छा सुजाब है दिल में बस प्यार को रखो संजो कर और बाटो प्यार हमारा सफर काफी लंबा और मुश्किल था पर अब हमारी इंतजार की घडियां खतम हुई क्योंकि मन्जिल आ गई है पेश है आपके सामने प्रित्वी की सल्तनत एक शहर जहाँ पर यह नहीं हो सकता मुझे यकीन नहीं होता मैं जानता हूँ लड़ाए काफी बढ़ गई है पर नजाने ओमाशू तक कैसे पहुँच गई यानि अब ओमाशू भी नहीं बचा इसका मतलब यह हुआ कि प्रित्वी सल्तनत की हुकमत सिर्फ बासिंग से है यह अच्छा नहीं हुआ पर हमें आगे बढ़ना होगा नहीं मैं अंदर जाकर महराजा बूमी को ढूंडूँगा एंग रुको हम तो यह भी नहीं जानते कि महराज बूमी क्या रुक क्यों गय बोलो जिंदा है मैं जानती हूँ तुम्हें बूमी से काफी उमीद थी पर और भी कई लोग हैं जिनसे तुम अध्बेंडिंग सीख सकते हो यह सिर्फ गुरू ढूंने की बात नहीं है यह बात एक दोस्त को ढूंने की है एक रहस्या में रास्ता हमने इसका इस्तमाल पहले क्यों नहीं किया क्या अपने सवाल का जवाब मिल गया याओ यह इतना भी बुरा नहीं था मुझे इसे बचाओ बचाओ सौका इतना शोर मत बचाओ यह तो सिर्फ एक छोटा कीड़ा है हुआ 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 सुनो तुम बच्चे इतनी रात में बहार क्या कर रहे हो माफ कीजिये हम बस घर ही जा रहे थे रुको आखिर उसे हुआ क्या है इसे पेंटा पॉक्स की बिमारी हुई है यह चूने से फैलती है यह खतरनाक है मैं मर चांग लेवा भी वैसे मैंने चेचक के बारे में सुना है तुम्हारा भाई चैंग भी इसी से मारा था ना हमें जाकर अपने हाथ धो लेने चाहिए और कपड़े जला देने चाहिए शुक्रिया मेरे नन्ने दोस्त जल्दी बूमी को ढूंड़ो और चलो यहां से पर हम उन्हें कहां ढूंड़े जहां वो अर्थ बेंड ना कर पाए यानि धातु से बनी जगे मैं आपको बता नहीं सकती कि मैं इस जगह से कितनी नफरत करती हूँ मैं तुमारे पिता यहां की गवर्नर है हमारे यहां काफी इसद है इसलिए मज़ा करो और खुश रहो शिकार पास आ रहे हैं वो बजने न पाए मैं सोचती थी अगनी देश में मेरी जिन्दगी काफी उबाव होगी पर यह जगह तो उससे भी काफी बत्तर है मगर यहां पर तो जिन्दगी ठहर गई है यह दुश्मन है यह दुश्मन है यह दुश्मन है यह दुश्मन है टाइली क्या यह वाकी तुम हो अजूला तुम्हें यहां देखकर मुझे भात खुशी हुई माफ करना मैं दखल दे रही हूं तुम जो भी कर रही हो उसमें अच्छा बताओ एक समझदार शक्स की बेजी यहां क्या कर रही है मुझे यकीन है हमारे मादा पिता ने हमें शाही युद संस्ता में इसले नहीं बेजा ताकि हम यह सब काम करें मेरे पास तुमारे लिए एक प्रस्ताव है मैं एक देश द्रोही को ढून रही हूं तुम्हें मेरे मोटे मजाकिया चाचा याद है हाँ बिल्कुल वो कितना हसाते थे न मुझे बेहत गर्व होगा अगर तुम मेरे मकसद में मेरा साथ दोगी हाँ बिल्कुल साथ देना चाहूंगी पर असल में आजूला मैं यहाँ बहुत खुश हूं मेरा मतलब मैं इतनी खुश पह भी नहीं थी क्या माराजा बूमी आपके साथ है क्या वो आपके सरदार है नहीं बिल्कुल नहीं जिस दिन हम पर हमला हुआ था हम लड़ने के लिए तयार थे अपने शहर को बचाने के लिए तयार थे अपनी आजादी और जिन्दगी को बचाने के खादिर तयार थे, पर इसे पहले हम लड़ाई शुरू करते, महराजा बूमी हार मान गए. जिस दिन हम पर हमला हुआ, मैंने महराजा बूमी से पूछा कि वो क्या करना चाहते हैं, उन्होंने मेरी आँखों में देखा और फिर कहा, मैं कुछ नहीं करना चाहता, कुछ नहीं. अब कोई फर्क नहीं परता, अगनी देश से लड़ना सिर्फ यही रास्ता है हमारी आजादी का, और आजादी के लिए कुर्बान होना भी मन्सूर है. असल में आजादी पाने का एक और रास्ता है, आप उमाशु छोड़ दीजिए, आप अगनी देश से लड़ने में सारी ताकत लगा रहे हैं, पर आप काफी कम हैं, आप जीत नहीं पाएंगे, बेटर होगा अभी आप यहां से चले जा ताके किसी और दिन मुकाबला कर सके तुम नहीं समझते, उन्होंने हमारा घर छिल लिया है और हमें किसी भी हालत में लड़ना है, कुछ पता नहीं यांग, पर किसी और दिन मुकाबला करना ये बात कुछ अच्छी लग रही है, हाँ, मैं इससे सहमत हूँ ठीक है, पर इसका मतलब हजारों लोगों को यहां से निकलना होगा, तुम ही बताओ हम उन्हें यहां से कैसे निकलना होगा, एक बिमारी, क्योंकि आप सभी को खतरनाक और जान लिवा चेचक होने वाले हैं निशान आपको बिमार दिखाते ज़रूर है, लेकिन बिमारी का आपको नाटक करना होगा, समझ गए ना? देखा न, मैं यही कह रहा था, बर्चों का तजुर्बा है, चलो अब सब लोग बिमारी का नाटक करो, एंग क्या कर रहे हो, तुम हमारे साथ नहीं चल रहे, नहीं, मैं तब तक नहीं जाओंगा, जब तक बूमी न मिले, मोमो मेरे पास अभी खाना नहीं है, बिमारी फैल गई है, भागो, बागो, आखिर वहाँ नीचे हो, क्या रहा है, मैंने कल कुछ बच्चों को देखा था, जो चेचक का शिकार थे, शायद बिमारी फैल गई है, क्या चेचक, मैं शायद इसके बारे में पहले सुन चुका हूँ, ओ, यह अच्छा नहीं हुआ, अब हम क्या करें, उन्हें शेहर के बाहर ले जाओ, पर उन्हें चूना मत, हमें शेहर को इस बिमारी से निजात दिलानी है, आप कुछ खाएंगे, पिता-जी, यह क्या हो गया, प्लप्सी, चलो फ्लप्सी, तुम्हें बूमी को डुणने में मेरे मदद करनी होगी, यप-यप, लगता यह तुम्हारे उपर काम नहीं करता, चलो चले, कुछ, प्लुम्हें जाया, तुम्हें ये खांगे, यफ-वंहें ये लुभता से लिछा Tut-प्सॉण क्सालो चलो खांगे क्णोल Greta, तुम्हें लe है ! हें हें थाएंगे हम बेहत सम्मान महसूस कर रहे हैं कि आज हमारे बीच अगनी देवता की बेटी है तो बताइए हम शो को और बहतर बनाने के लिए कुछ कर सकते हैं जरूर क्या बात है आपको लगता हूँ नीचे गिर जाएगी ना मुम्किन है तो फिर इसे और दिल्चस्प बनाने के लिए यह जाल क्यों निकाल देते हैं बात यह है कि हमारा कर्तब समझ गई समझ गई यह शाद ठीक नहीं होगा हाँ जाल को आग लगा दीजे यह ठीक रहेगा जैसा आप कहें शहजादी क्या बात है कमाल कर दिया ओ आपके पास जरूर कई तरह के खुंखा जानवर होंगे वैसे हमारे सरकस में बहतरीन तरह की प्रजादिया है उन्हीं सब को छोड़ दीजिए हमने सब जगे देख लिया बूमी नहीं मिले एक छोटी सी परिशानी है हमने अभी अभी लोगों को गिना है तो क्या पीछे कोई छूट गया है नहीं बलकि एक ज्यादा है तो उन लोगों ने मेरे बेटे को अगवा कर लिया वाकई काफी शातिर है और चालाग भी बिल्कुल अपने महराजा बूमी की तरह तो अब हमें क्या करना है दिल देलाने वाला कर्तब किया आज ये है तो कल अपने सरकस में क्या करोगी माफ कर ना जूला पर बदकिस्मति से कल कोई सरकस नहीं होने वाला वाकई कुद्रत मत से बार बार कह रही है कि वक्त आ गया है कुछ और करने का मैं आपके मकसद में आपका साथ दूंगी नहीं बुरा अगनी देश का बच्चा अच्छा ठीक है तुम कितने प्यारे हो हम वो प्यारा अभी है पर जब वो बड़ा होगा तो अगनी देश के सेरा में शामिल होगा पिर वो तुम्हें इतना प्यारा नहीं लगेगा क्योंकि तब यह कातिल होगा क्या तुम्हें इसे देखकर लगता है कि यह कोई कातिल है यह तो संदेश पहुचाने वाला बाज है संदेश अगनी देश के गवर्नर ने भेजा है कहते हमने उनका बेटा अगवा किया इसलिए वो हमसे सौधा करना चाहते हैं यानि बेटे के बदले महराजा बूमी जानते हो हमें एक चाल में भसने जा रहे हैं मुझे नहीं लगता गवर्नर को शायद अपने बेटे की उतनी ही ज़रूरत है जितनी के हमें बूमी की ये नया दिन है और मुझे अच्छा मैसूस हो रहा है कहो कि तुम मुझे यहां मारने आई हो तुम्हें देखकर खुशी हुई मैं मुझे लगा तुम सरकस में भरती हो गई हो तुमने कहा सरकस ने तुमें बुलाया हाँ पर अजूला ने थोड़ा जोर से बुलाया मैं चाहती हूँ कि मेरे मकसद में तुम दोनों साथ दो मैं तुम्हारे साथ हूँ मैं यहां से निकलने के लिए कुछ भी कर सकती हूँ माफ कीजिएगा आप ओमाशो में एक मुश्किल की खड़ी में आई है दोपहर को हम उनके साथ एक सौधा करेंगे अपने बेटे को वापस लाने के लिए हाँ, आपके बेटे के बारे में सुनकर काफी दुख हुआ पर हाँ, जरब बताएंगे कि सारे नागरिकों को छोड़ने का क्या मतलब था मेरे पिता ने आप पर यकीन करके यह शहर सौपा का और देखिए आपने क्या कर दिया माफ के शेशा साथी आप यही रुकिए, मैं इस सौदे को संभालेगी ताकि आप फिर से कोई गडबढ़ना कर बैठें और आपसे कोई उमाश्यू नहीं है, मैं इसका नाम अपने पिता की सम्मान में रख रही हूँ, अब यह नया और जायक शहर होगा कैसे हो सब लोग तुम मेरे भाई को साथ लाए हो, वो यहां है, सौदे के लिए तयार हो माफ करना पर अभी-अभी मुझे एक ख्याल आया है, क्या मैं बताऊं? हाँ, बिलकुल बताईए शहजादिया जूला, हम महराजा की बदले दो साल का बच्चा ले रहे हैं, एक टाकतवर अर्थ-बेंडिंग महराजा वैसे मुझे ये सौदा कुछ ठीक नहीं लगता है, है ना? मैं या, आपने सही कहा, ये सौदा नहीं होगा अरे वा, रहे तुम्हें बात में मिलूँगा बूबी अफ्टार? मेरी तो किस्मत खुल गई तुम कौन हो लड़के? अरे तुम तो एंग हो हम आपको यहां से बाहर निकाल करें रहेंगे हमें बच्चे को यहां से दूर ले जाना होगा वो तुम मुझ पर छुड़ो हमें वो प्रोल दो ले जाना होगा हमेंग हमें तुम एंग अब बस थोनी तेर के लिए दुख जाँ यह बिलकुल पहले जल्सा है ना भूमी? एंग, मुझे तुम से फिर बात करनी है मुझे भी आपसे तर्दा खुशी हुई और्दा लाइट दुशी हुई खुध झाएगा झाएट दुशी हुई आपने बेंडिंग के बिना हमसे लड़ोगी कैसे? आप जैसे मैंने अब किया हम वहां है हम वहां पहुंच जाएंगे कुछ देर और वो में हमारी सवारी आ गई यह नहीं आप यह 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 आप और बेंड कर सकते हैं अब भी हां क्योंकि मेरा चेहरा खुला हुआ है समझ में नहीं आता फिर आपने खुद को छुड़ाया क्यों नहीं जब माशों पर हमला हुआ तो आपने सेमरपन क्यों किया आपको हुआ क्या है बूमी? मेरी बात सनो एंग लडाई में जिंग नाम के कई विकल्प होते हैं यह आपको सोचना है कि आपको ताकत कहां लगानी है पता है हमला करते वक्त अच्छा जिंग होता है और बचाव करते वक्त बुरा जिंग और सादा जिंग जब आप कुछ नहीं करते तीन जिंग होते है एंग, सही पूछो तो 85 जिंग होते हैं, पर फिल हाल तीसरे जिंग की बात करते हैं, आर्थ बेंडिंग के लिए साधा जिंग बहुत एहन है, इसमें आप तभी हमला करते हैं, जब सही वक्त आता है, तो क्या इसलिए आपने समरपन किया? हाँ, और इसलिए मैं भी बाहर नहीं आ सकता, शायद मुझे अध्बेंडिंग सिखने के लिए किसी और को ढूड़ना होगा, तुम्हारा गुरू कोई ऐसा होगा जो साधा जिंग तकनीक में माहिर हो, तुम्हें कोई ऐसा ढूड़ना होगा, जो हमला करने से पहले रुक कर स सोचता हो, प्यारे मोमो, हमारा मोमो खुद कई जिंक्स में माहिर है, अलविदा एंग, मैं तुम से सही वक्त आने पर ही मिलूंगा, तो हम आपके भाई और चाचा को ढून रहे हैं, जूको को मिलने के बाद बहुत मजाएगा है ना मे, अब बात सिर्फ जूको और आईरो की नहीं है, अब हमारा एक तीसरा शिकार भी है अरे, मेरा बेटा अंजान मुसाफिरों को कुछ पैसे दीजिए यह कितनी शर्म की बात है, हम शाही लोग है, हम लोगों को जो चाहिए, इनको देना चाहिए सरूर देंगे अगर तुम प्यार से पूछो तो आप एक बूढ़े भूखे इनसान को कुछ देंगी हाँ, क्यों नहीं ये लीजिए इस सिक्के का जवाब नहीं, पर ये आपकी मुस्कान के आगे कुछ भी नहीं क्यों न सोने की एक मोहर के बदले कुछ मनुरंजन हो जाए हम नौटंकी वाले नहीं है, ये सही कह रहा है लेकिन आप सुनिए वैसे सब लड़किया अच्छी होती है, लेकिन शहर की लड़किया बहुत अच्छी होती है ये क्या, मैं तुम्हे सोने की मोहर दे रहा हूँ, चलो थोड़ा नाच कर दिखाओ, तो शुरू करो अगा गुंगरू बांध मीरा नाची थी, पर हम नाचे बिन गुंगरू के एक मोटे इंसान को नाचते वे देखकर मुझे सच मुझ बहुत मजाया, ये लो सिक्का कितना भला आत्मी था तुम हमें नीचे किस वज़े से ले जा रहे हो? आंग, बताओ हम नीचे क्यों जा रहे हैं? क्या? मुझे तो पता ही नीच चला अब तो पता चल गया ना? क्या बात है? जानता हूँ ये सुनने में अचीब लगेगा, पर मुझे लगता है ये दलडल, मुझे बुलार रहा है और अब जब मुझे प्रिठ्वी के आवाज सुनाई दे रहे हैं मैं उसे नजर अंदाज करू? शायद तो पता नहीं पर मुझे ये जगह कुछ अजीब सी लगती है देखा आप और मुमो को भी यहां अच्छा नहीं लग रहा ठीक है क्योंकि सब को ये जगे ठीक नहीं लग रही है अलविदा दलडल यिप यिप लगता है तुम्हें को ये प्यरा पड़ेगा हमें चल्दी निकलना होगा ये लगता उफ ये जड़ो कि कि अज वफ है आपा और मोमो कहा है सोका तुम्हेरे कोनी पर लीच है कहां कहां तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा ऐसी चीजें मुझ पर ही क्यों चिपकती है तुम्हें वो कहीं नहीं मिले नहीं और वो तूफान वो बस यूँ ही गायब हो गया आप्राइफ़ भूब आप आप हमें जल्दी कुछ करना होगा शायद हमें जगे के साथ बहतर बरताव करना चाहिए आंग ये सिर्फ पेड़ पौदे हैं क्या तुम चाते हो कि इसे काटते वक्त में माफ करना और शुक्रिया जैसी चीज़े कहूं शायद हमें आंग की बात माननी चाहिए मुझे ये जगब बहुत जिन्दा लगती है मुझे यकीन है कि यहां काफी ऐसी चीज़े हैं जो जिन्दा है और अगर हम नहीं चाहते कि ये सारी चीज़े हमें खा ले तो जितनी जल्दी हो सके हमें आपा को ढूणना होगा किवारी कि कुछ हम क्हार इंगे हमें मुगर सारी आप आपा मौमो मुझे नहीं लगता Wो हमें सुन पाएंगे ना यह हम उन्हें ढूंद पाएंगे आज रात हमें यहीं गुजारनी होगी कि वो क्या था कुछ नहीं बस एक बुल्बुला देखो मुझे तो यहां कुछ भी अजीब नहीं लग रहा है अरफ लगता है हमें यहां अग लगानी चाहिए सोका हम जब तक यह हैं तब तक तक तुम्हें ऐसी चीजें नहीं करने चाहिए मैंने पेड से पूछा उसे कोई इतराज नहीं है है ना पेड यहां बिल्कुल सोका क्या तुम लोगों को भी लगता है कि कोई हमें देख रहा है बस करो हम यहां बिल को लकेले हैं हाँ सिवाए उनके हाँ ठीका सिवाए उनके करे घर के दो कर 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 लग्यों अर टो जे जूग औी से किन्झे सी कृभ और फॉर जिंगे जिनायायओ जुआ अरता खारता हम अारता विंग फॉर कोปस्ञा खार mı unbelievably तरकत segúnे बाली जिया है कि दोस्तों तुम्हें क्या लगता यह निशान किसने बनाया होगा थो मुझे पता नहीं डू ऐसा जीव जिसके छह पैर हैं और काफी बड़ा है कि हमें निशानों का पीछा कर सकते हैं जानते हो इन निशानों के अंत में हमें क्या मिलेगा धेर सा खाना क्या अ डुम्हें एंग, सोका, सुनिए, सुनिए, आप मेरी मदद करेंगी, मा, मा, यकी नहीं होता, एंग, मेवकूफ, दल-दल, बख्वास, गंदे, पेड, कटारा, तुम्हें लगता है कि तुम बहुत मजबूत हो, हाँ, कौन है, यूए, ये रोश्णी की कोई चाल है, या फिर दल-दल की, कल रात भागती हुए, मेरे सिर पर चोट लगी थी, शायद इसलिए मैं पागल हो रहा हूँ, तुम मुझे नहीं बचा पाए, काटारा, कौन है, आप कौन है, सुनिये, रुक जाए, क्रिए! हाँ हाँ! हाँ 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 हाँ! बच्टruck जाँ हाँ, बच्टruck झाए, रात गच काए… वहाँ देखो थो एक छोटा सा बालो वाला जीव उसे चला रहा है नहीं उस जीव का नाम है लीमो मैंना ऐसा जीव एक सरकस में देखा था कहते हैं काफी चालाक होता है मुझे यकीन है उसका स्वात मज़ेदार होगा जब देखो तुम्हें सिर्फ खाने की पड़ी रहती है अब आगे बढ़ो दोस्तो बस थोड़ा और करीब अब शांत रहना प्यारे जीवो घबराव मत हम तुम्हें पकड़ने वाले हैं तुम्हें ये कहने की क्या जरूरत थ ही पर मैंने तो उससे सच कहा उन्हें बताने की जरूरत नहीं थी तो उन्हें कैसे पता चलता हमें भूग लगी है चलो अब पीछा करो ये कौनो सत्ती है को का तुम दोनों आखिर कहां चले गए थे जानते हूँ मैंने तुम दोन को कहां कह नहीं डूंडा एशे में इतनी देर से तुम दोनों को भूल गए मुझे लगा मैंने मा को देखा देखो हम सब सिर्फ डरे हुए और भूके हैं इसलिए हमारा दिमाग खेल खेल रहा है इसलिए हम सब किसी ना किसी को देखा क्या तुमने भी कुछ देखा मुझे लगा मैंने यूए को देखा पर इससे कुछ यह साबित नहीं होता देखो मैं उसके बार में हरक्त एक בהकर्था और तुमने मा को देखा जिने तोestens हर वक्त यार करती हो पर मेरा क्या मैंने जिस लड़की को देखा मैं उसे नहीं जानता और वो टीनों हमें यहां ले आई वैसे यह जगा है कहां दल्डल के वीज़ों हाँ, बिल्कुल बीच में. मानो ये इस दलदल का दिल है और इसी ने हमें यहाँ बुलाया है, मुझे मालूम था. ये सिर्फ एक पेड़ है, ये किसी को नहीं बुला सकता. आखरी बार कहता हूँ, हमारे पीछे है और यहाँ कोई जादुई चीज नहीं हो रही है. यहाँ बुलाया आखरी थेंपे पुलाया एंया एंया पार अद़्ुएब। राएं कि राएं बाह टृष्ट बाह टृष्ट बाह टृष्ट इस लीमो के पास तो पहनने के लिए पुशाग भी है अचिए है जाइब दूख कि लिए अचिए है कि वास आ अचिए है कि विए टूम दूख कि लिए जे की देन झाल और वाल कि वहां अंदर कोई है जो बेलो को हिला रहा है तो तुमने हमें इसलिए बुला ताकि हमें मार सको रुको मैंने तुम्हें यहां नहीं बुलाया हम उपर से उड़ रहे थे और मैंने किसी के आवास सुनी जो कह रही थी नीचे उतरो यह अवतार है और ऐसी चीजें इसके साथ अक्सर होती है क्या अवतार आओ मेरे साथ यह मुझे बुला रहा था जैसे इसने तुम्हें बुलाया हाँ अब समझा काफी बखबखिया है देखो असल में यह पूरा दल-दल एक पेड़ है जो मीलों तक फैला हुआ है शाखाएं फैलती हैं फिर धसकर जड़े बन जाती हैं फिर और फैलती हैं सिर्फ एक ही जीव से बिल्कुल हमारी दुनिया की तरह यह तो समझा गया कि दल-दल एक बड़ा पेड़ है पर यह दुनिया कैसे बिल्कुल है तुम्हें लगता है तुम मुझ से हट करो या तुम्हारे दोस्त या फिर यह पेड़ अगर तुम गार से सुनो तो तुम्हें हर जिन्दा चीज सांस लेती हुई सुनाई देगी, तुम उन्हें बढ़ते हुए महसूस कर सकोगे, हम सब एक साथ जी रहे हैं, भले कुछ लोग साथ न रहें तो भी, हम सब की जड़े एक हैं, और हम सब एक ही पेड़ की शाखाएं हैं, पर हम ने जो देखा उसका क्या मतलब था? दल दल में हम उन लोगों को देखते हैं जो खो जाते हैं, जिने हम चाहते हैं, लोग जो हम सोचते हैं चले गए, पर दल दल बताता है ऐसा नहीं है, वो अभी भी हम से जुड़े हुए हैं, वक्त एक छलावा है, बिलकुल मात की तरह, पर मैंने जो देखा उसका क्या, मैं त उससे कभी नहीं मिला था, तुम अवतार हो, तुम बताओ मचे, वक्त बस एक छलावा है, तो इसका मतलब मैं उससे मिलने वाला हूँ, माफ करना में दखल दे रहा हूं, पर हमें अभी भी आपा और मोमो को ढूना है, मैं जानता हूँ हमें कहां मिलेंगे, सब कुछ एक द अब चलो हमें जल्डे करनी है, पकड़ लिया आज बड़ा शिकारे, आएगा अब तो बहुत मजारे, दिन्तानानाना दिन्तानाना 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 पाप अबना हो रहा है अरे तुम लोग तो वाटर बेंडर्स हो तुम भी इसका मतलब हम रिष्टिदार हैं क्या तुम इन तीनों को जानते हो थोड़ा बहुत बस अभी-भी तो इनसे मुलाकात हुई है क्या का तो खाने का स्वाद कैसा है हाँ इसका स्वाद बहुत अच्छा है तुम लोग आपा को खाने के लिए इतने बेताप क्यों थे तुम्हारे पास तो यहां ऐसी कई चीजे पड़ी हुई है तुम्हारा मतलब हमारे स्लिम से है यह तो हमारे पडिवार का सदिस से है अच्छा बच्चा यह कीडे नहीं खाता है इंसान कीडे खाते हैं तुम लोग कहां से आये हो दक्षनी दुरूफ से मुझे लगता था सिर्फ यहीं वाटर बेंडर्स होते हैं मतलब वहां भी काफी दलदल होगा है ना नहीं वहां हट जगा बर्फ ही बर्फ है तभी तुम यहां आये हो वैसे अब मैं उम्मीद करता हूँ कि तुम्हें पता चल गया होगा कि यहां कुछ अजीब नहीं है बस यहां छोटे कपड़े पहने हुए लोग रहते हैं हमने जो देखा उसका क्या मैंने कहा ना हम लोग भूखे थे मैं एक बड़ा सा कीडा खा रहा हूँ देखो पर फिर उस पेड़ ने कैसे बताया कि आपार मोमो कहा है यह अवतार की बात है हमें इससे क्या मतलब मुझे बस यह समझ में नहीं आता कि तुमने वो तुफान कैसे बनाया जिसने हमें नीचे गिराया मैं ऐसा कुछ नहीं कर सकता मैंने बस बेंडिंग का इस्तमाह किया था वैसे सिवाए इस मौसम के मुझे तो इस दलदल में और कुछ भी जादूई नहीं लगता कौन है वहाँ कौन है मेरे मुँ में क्या कर रहे हो मो मो कम से कम सोते वक्त तो मुझे तंग मत किया करो कार मान लो तुम्हें खेड लिया गया है चलो निकलो चलो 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 मेरा ग्रांट मेरे लाधी है यह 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 रुको मेरा बूमराएंग वक्त नहीं है तुम्हारे बेंडिंग का कागस या तुम्हारी लाधी के लिए वक्त है लेकिन मेरे बूमराएंग के लिए नहीं सही कहा जो हुआ उसके लिए माफ कर दो सौका मुझे लग रहा है जैसे मैंने अपनी पैचान खो दी है सोचो अगर तुमने अपना निशान खो दिया या कटारा ने अपनी लटे खो दी लो तुम्हारे फल चोटी वाले लड़के मैं बूमराएंग वाला लड़का हुआ करता था ये तो पानी प्रजाधी के पैसे हैं ये पैसे चलेंगे ना पैसे कैसे भी हो चलते हैं आपका अवतार दिन अच्छा बीते अवतार दिन तुम लोग ते ओहर देखने जा रहे हो ना अवतार की वज़े से चुटी मिलती है किसे पता था देखो उन्होंने कियोशी की बड़ी जांकी बनाई है और ये रहे अवतार रोकू अपने समान में एक त्योहर को होते देख अच्छा लगता है पर कोई तारीफ कर दे बस यही काफी है खास कर उनके तले हुए खाने की तारीफ करना अच्छा लगता है एंग देखो यकीन नहीं होता एक मशाल क्या बड़िया चीज है वो भड़की लिए खदरनाक क्या खुश्मू है पर मैं ऐसी चीजों से दूर ही रहता हूँ वैसी वो करके रहा है आवतार को चला डालो अवतार को चला डालो अवतार को चला डालो तुम्हें ये कहां से मिले इससे क्या फर्क पड़ता है कि ये कहां से मिले अवतार को चला डालो अवतार को चला डालो एक लड़की अवतार दिन खराब कर रही है और वो लड़की मेरी दोस्त है जरा देखो ये तो खुद अवतार है वो हमें अपनी जबरदस्त अवतार की ताखत से माड डालेगा नहीं मैंसा नहीं करूगा मैं यहां से चले जाओ तुम्हारा यहां सवागत नहीं है वतार क्यों नहीं एंक सबकी मदद करता है खाला मैं अब सबके साथ हूं यह बात जरा हम करना मुश्किल है क्योंकि तुमने अपने पिछले जन्म में बुरा किया था जब तुम अउतार क्योशी थे उसने हमारे कावे लीडर चिन को खत्म किया था क्या आपको लगता है मैं ऐसा कुछ कर सकता हूँ हमारे लीडर के मंदें से पहले हमारा समाज काफी बढ़िया था अब हमारी हाला देखो अग कभी ऐसी हरकत नहीं कर स अच्छी बात भी नहीं। उसे बताते हैं, ठाते हैं मुझे खुद को बेगुना साबित करने के एक मकात हो। अगर तुम खुद खतने हो तो तुम्हे सजा भूगतनी होगी। मैं सजा भूगतने के लिए तयार हूँ। हमारे सारे काईदे कानून मानने होंगे और तुम्हारी सजा सक्त भी हो सकती है मन्जूर है अब मुझे क्या पता मैं इतनी बुरी तरह फस जाओंगा तो कुछ लोग तुम्हें पसंद नहीं करते हैं तो क्या हुआ कई ऐसे फायर बेंडर जो तुमसे नफरत करते हैं चलो कैद थोड़ो और यहां से निकलो नहीं निकल सकता निकल सकते हो बस थोड़ा एर बेंडिंग के जोहर दिखा और तुम यहां से निकलो मुझे लगता है गुरु स्वेश यह कहने की कोशिश कर रहे हैं कि बाहर निकलो और दुनिया को बचाओ तुम यहां कैद में बंदे में नहीं रह सकते मैं यह नहीं कर सकता वो भी जब लोग सोचते कि मैं कातिल हूँ तुम लोग मुझे बेगुरा साबित करने में मदद करो हम ऐसा कैसे कर सकते हैं यह तो तुम्हारे पिछले जनम के गुना है ना असल में सोका मैं हमेशा सोचता था कि तुम्हें बहुत काबिल जासूस हो वैसे मैं तुम्हें अपनी तारीफ करने से रोक तो नहीं सकता ना हां हमारी शहर में यह सिक्की का रहस्य सुलजाने के लिए काफी मशूर हो गया था सब लोग इलजाम जंगली चीते पर लगाना ठीक है पर मुझे कुछ नई चीजों की जरूत है मैं तैयार हूं क्या गुना इसी जगा हुआ था ये कातिल के पहरों के निशान है यानि कियोशी के तब सूरज डूब रहा था ये बात है आज से कई साल पहले की वो मंदिर से बाहर निकली और फिर उसने महांचिन को धेर कर दिया उस दुखत दिन के बाद हमने उनके सम्मान में यहाँ पर एक मूर्ती बनाई है आप इसे देख सकते हैं ये मंदिर और ये मूर्ती एक ही पत्थर से बनाई गई थी और हम ये तो जानते ही है कि ये मूर्ती चिन की मौत के बाद बनी थी तो अगर वो एक ही वक्त पर बने थे, इसका मतलब… मुझे इस मामले को सुलजाना है इसका मतलब ये हुआ कि कियोशी इस मंदिर में आई ही नहीं थी ये मेर की कहानी को जूटा साबित करता है पर इसे हम एंक को बेगुना साबित नहीं कर सकते सही कहा अब हमें कियोशी टापू पर जाना होगा ये तुम्हें कहां से मिली तुम्हारे सिर पर बाल नहीं है शरीर पर बढ़िया टेटूज है इस जगह में वाकई काफी अच्छी तरह जचोगे अःहाजो पर लो पर लो थाफूज तरह जचोगे एंगी कहा है वो यहां नहीं आपाया कोको क्यों मैं तो उसे ओ याजी एंग कैद में है चिन शेहर के लोग कहते है उसने पिछले जन में उनके लीडर को मारा था वो कहते है तब वो क्योशी थी क्योशी ये बिल्कुल बक्वास है उनके मक्मरे पर चलो वहां पर तुम्हें उनके बारे में सब कुछ पता चल जाएगा तो सुकी कैसी है वो यहीं है क्या असल में वो और बाकी उधल अडाई में लड़ने के लिए गये हैं तुम लोगों ने सुकी पर गहर आसर किया है और अब वो भी इस दुनिया को पूरी तरह से बदलना चाहती है ओ, ये तो अच्छी बात है इस मंदिर को कियोशी का मक्मरा बनाया गया था पादरी कहते हैं कि ये निशानिया भी उसकी आत्मा से जुड़ी हुई है ये उनके कपड़े हैं उनकी पसंद बड़िया थी इसे हाथ मत लगाओ ये पंखे, ये उनके हथियार थे क्या? पंखों को भी छूने की इजासत नहीं है ये उनके चूते थे, उनके पैर वाकी काफी बड़े होंगे सारे अवतारों में सबसे बड़े सरा रुकिये, बड़े पैर, छोटे निशान, ये नहीं हो खास कपड़े, टोपी और पाइप, तुमारी लिए इन चीजों की कोई एमियत नहीं है? सही कहां, माफ कर दो, चारी रखो आहा, ये सरासर बक्वास है कि वो निशान क्योशी के होंगे और इसलिए गुना की जगा से उनका कोई वास्ता नहीं है बहुत खूब सौका जिस लड़की को तुम चाहते हो, जब वो तुम्हारे पास आए, बस अपनी जगे पर डटी रहना अच्छा क्या वाकर? हाँ, बिल्कुल, सही कह रहे हैं कुछ पता नहीं सुनो, तुम खुबसूरत, प्यारे, मजा किया, और हाँ, आखिर तुम अवतार हो तुम लोग कमार के हो उसे अपने दिल की बात बताने से घबराना मत इस तस्विर को कहते हैं कियोशी का जन इसे सुरियोदय के वक्त तापू के अस्थापना के दिन बनाया गया था हाँ, आज ही के दिन, मतलब की आज से 370 साल पहले कितने साल पहले? रुखे, क्या आपको यकीन है कि वो दिन आज है? हाँ, क्योंकि आज कियोशी दिन है हाँ, मुझे पूरा यकीन है ये समारो सुरियोदय के वक्त नहीं हुआ था ये तो सुरियास्त के वक्त हुआ था जरा इन परचाईयों को देखो ये पूरब की तरफ है, तो उसका मतलब सूरच पश्चिन की तरफ होगा तो क्या? तो अगर क्योशी सुरियास्त के वक्त इस समारो में थी तो वो चिन में गुना कर ही नहीं सकती थी वो उस वक्त वहाँ थी ही नहीं सम्मानित मेयर हमने अफ्तार के लिए बचाफ पक्ष तैयार किया है हमने काफी चानबिन की और हमें कुछ बड़िया सबूत मिले सबूत? हमारी अदालत ऐसे काम नहीं करती तो मैं खुद को बेगुना कैसे थाबित करूँ? आसान है पहले मैं कहूँगा क्या हुआ और फिर तुम कहना क्या हुआ था और फिर मैं फैसला करूँगा कौन सही है? इसी को हम सफाई देना कहते हैं क्योंकि सब की सफाई हो जाती है सब लोग महांचिन को पसंद करते थे क्योंकि वो बहुत महां थे फिर आउतार ने आकर उन्हें खत्म कर दिया और ऐसे उनकी मौत हुई थी और अबारूपी अपनी सफाई पेश करेगा तुम कर सकती हो एंग, बस सबूत को याद रखना ठीक कह सबूत भाईयों और पेहरों, मैं आपको बताऊंगा असल में क्या हुआ था और मैं ऐसे थाबित कर सकता हूँ सबूतों के साथ सबसे पहला सबूत पेहरों के निशान ओ हाँ, तो देखिए, मेरे पेहर कितने बड़े हैं और तो और मंदिल और मूर्ती एक जैसे हैं पर मैं सूर्यास्त के वक्त तस्वीर में था तो देखा आपने, मैं मुझरिम नहीं हूँ ये तो गया लगता है तुमने धेर सारी चीजें खरीदी हैं और तुमारे पास पैसा कहां से आया? चाय की केटली पसंद आई बेटा तुमसे मैं सच कहूँ तो चाय का असली मजा तो मिटी की केटली या फिर टीन के कप में आता है मैं जानता हूँ हमारा वक्त अच्छा नहीं चल रहा हमें काफी जद्धो जहद करनी पड़ रही है पर इसमें शर्मिंदा होने वाली कोई बात नहीं है गरीब जिंदेगी में भी इजज़त होती है जूको मेरे लिए अफ़तार के बिना कोई इज़त नहीं है जूको, माना अगर तुम्हे अफ़तार मिल भी गया पर मुझे नहीं लगता इस से तुम्हारी परेशानी कुछ कम होगी फिलहाल तो नहीं फिर तुम्झे कोई भी उमीद नहीं देख रही नहीं जूको, तुम्हें कभी अपनी उमीद नहीं हारनी चाहिए अपने आपको हालात के हिसाब से ढाल कर देखो फिर देखो परेशानिया कितनी कम लगती है अंधेरा होने पर भी उम्मीद होने पर हमें रोशनी मिलती है और यही अंदुरूनी ताकत का मतलब है मेर टॉंग मैं चाहती हो कि अदालत आखरी बार मेरी सफाई सुन ले मैं पहले ही कह चुका हूँ मामला सिर्फ मेरे और आरोपी के बीच है हमें कोई गवा नहीं चाहिए ये कोई मामुली गवा नहीं है मैं बुलाने वाली हूँ स्वयम अफ्तार कियो शी को तुम कर क्या रही हो कटारा वैसे ये एंक का पिचला जनम है मुझे लगा उसके पोशाख पहनने से कुछ फर्क पड़ेगा पोशाख पहनने से फर्क तो पड़ेगा ये तो चिन कानून का मजाख है सुनिए अच्छा होगा अगर आप थोड़ी देर इंतजार करें मुझे यकीन है कियोशी आती ही होंगी कैसे हो सब लोग मैं अफ्तार कियोशी हूँ ये क्या बकवास है महान चिन को मारने के जुर्म में ये अदालत अफ्तार कियोशी को मैंने ही चीन को मारा है वो बहुत जालिम था वो महाद्वीबूं के सभी कोनों पर कबजा करने के लिए फौज बढ़ा रहा था जब वो उस प्राय दीपर पहुचा जहां हम रहते थे तो उसने हमसे समर्पन करने के लिए कहा मैंने उसे चेताव नी दी अगर वो हमारे घर पर कबजा करेगा तो मैं चुप नहीं बैठोंगी पर वो फिर भी नहीं माना उस दिन के बाद हम मुख्य द्वीब से अलग हो गए वो थे अलग मुख्य in एर उसना समर्फ MARY मैंने क्योशी टापू बनाया ताके मेरे लोग कप्जा करने वालों से सुरक्षित रह सके तो अभी क्या हुआ था तुमने सब कुछ सच सच बता दिया सुनो मैं तुम्हें मुझ्रिम एलान करता हूँ सजा बताने वाला पहिया लेकर आँ चाचा आपने जो कहा मैंने उसके बारे में सोचा क्या सच मुच्छ वा बहुत अच्छे इससे मैं एक एहम चीज समझा हूँ हम दुनों साथ में सफर करके कुछ नहीं पा सकते मुझे खुद का एक राशा चुनना होगा रुको तलवार की सदा मालू से खाले आग में जलाया जाए समाच की सेवा काश ये समाच सेवा पर रुके उसकी सदा है करम तेल में उबाला जाना हम अगनी देवता के लिए इस गाउं पर कब्जा करने आए हैं इतना आसान नहीं है माफ करना ये और बेंडिंग प्रतियों किता का होने वाली है नन्य टापू में होने वाली है वैसे तुम्हें इससे क्या उनकी बात सुनकर बहुत मज़ा आ गया मैं उन्हें समालती हूं सुनो दोस्तों रुको तो ये मैंने क्या कर दिया ये मुझे नहीं लेना चाहिए था तुमने मुझे क्यों खरीदने दिया अर्थ बेंडिंग गुरू ढूने तैयार हो क्योंकि हम अर्थ रंबल 6 में जा रहे हैं पर उन्होंने ये बताया कैसे मेरे पास कई तरीके हैं वा आगे बैठने की जगे पता नहीं या कोई और क्यों नहीं बताया क्यों आप मिल गया अर्थ रंबल 6 में आप सब का स्वागत है मैं हूँ आपका मेजबान जिन्फू क्या यहाँ पर लोग एक दूसरे पर पथर फेकने के अलावा और कुछ नहीं करेंगे मतलब मेरे तो पैसे वसूल नियम काफी आसान है बस दूसरे शक्स को रिंग के बाहर फेंग दो और जीट जाओ पैला राउंड बोल्डर का मुकाबला होगा हमारे बड़े बुरे हिपों से मात सुनो हिपो माना कि तुम बड़े हो पर तुम जीत नहीं सकते क्योंकि बोल्डर तुमारे सामने है तम तो गए आए हाँ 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 कमाण कर दियो भाइजा और भैनो हिपो ने अपनी ताकते पूरे अखाने को धिरा जाँ हाँ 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 बोल्डर चीक गया तो बोल्डर कैसा रहीगा वो काफी कुछ चांता है पता नहीं बुमी ने कहा ऐसा गुरुच्चा ये जो धर्टी के आवाज सुने ये तो सिर्फ अपने डोनों के आवाज सुनता है तुम्हें क्या लगता है सौका अगला मुकाबला बोल्डर का मुकाबला होगा अगनी देश के नागरिक से खड़े हो जाओ अगनी देश के राष्ट्रिय गीत के लिए अगनी देवता मेरी मशाल आपके सम्मान में वापस अपने अगनी देश चले जाओ नहीं ऐसा मत करो या बोल्डर को लोगों को मिट्टी में मिलाना अच्छी तरह आता है या हू ये अब आपको जिस पल का बेसबरी से इंतजार था बोल्डर का मुकाबला होगा चैंपियन ग्राइंड मेंडिट से वो सच में अंधी नहीं हो सकती ये तोसर मशूर होने के लिए है ना शायद वो सच में नहीं देख सकती मुझे लगता है कि वो हारने वाली है बोल्डर एक छोटी और अंधी लड़की से बिलकुल लड़ना नहीं चाहता लगता है तुम डर रहे हो बोल्डर कभी कभी चाहत को दबाना पड़ता है और हाँ अब तुम भी इन पस्त्रों के नीचे दबने वाली हो मुझे इसका इंतजार रहेगा तो फर चलो हमारी विजेता और अब तक की चेपियन ब्लाइड पेडिक्ट उसने आखर वो किया कैसे इंतजार किया और सुना मुकाबले को थोड़ा और दिल्चस्ट बनाने के लिए मैं ये सोने की मोहरों वाला थैला उसे पेश करना चाहूंगा जो प्लाइंड बैंडिक्ट को हरा सके क्या किसी में उससे मुकाबला करने की हिम्मत है मैं करूंगा शाबाज एंग बोल्डर का बता लो क्या आप लोग सच में यहां दो लड़कियों को लड़ते हुए देखना चाहते हैं मैया तुमसे लड़ने ने आया मुझे कुछ बात करनी है बू एंड डर गया किसी के पैर जमीन पर काफी हलके पड़ते हैं तुम्हारा नाम क्या है नाजब पैर कहां चले गए तुम लेकिन मेरे बात तो सुनो तो तुम यहां हो मेरे बात सुनो मुझे गवर्बेंडिंग गुरु चाहिए और मुझे लगता है तुम दुको सही हो तुम जो भी हो मुझे अकेला छोड़ दो रुको क्या बात है एंग मुझे मानना ही होगा मुझे बेहत खुशी है कि मैंने ये थेला खरीद लिया ये बेल्ट के साथ काफी जचता है हाँ ये तो कमाली हो गया अगर हमें ब्लाइंड बेंडिट को डूढ़ना है तो अर्थ बेंडिंग संस्था से बहतर जग्यार कोई नहीं हो सकती जारा देखो ये लोग फिर से आ गए क्यों तुम्हें कोई तकलीफ है बहुत अच्छे कटारा सुनो तुम वही हो जिसने ब्लाइंड बेंडिट को हराया ना हमें उसे कुछ बात करनी है तुम जानते हो वह कहां रहती है ब्लाइंड बेंडिट एक रहस्य की तरह है लड़ाई के लिए आती है और फिर गायब हो जाती है मुझे इनसे बात करने दो तुम हमसे जरूर कुछ पा रहे हो नहीं नहीं यह सच है कोई नहीं जानता कि वह कहां जाती है और वह कौन है असल में हम गलत शक्स के बार में पूछ रहे हैं मैंने जो देखा उसमें एक लड़की ने सफेद कपड़े पहने थे और उसके पास उड़ने वाला जानवर था क्या यहां कोई ऐसा है वैसे यह उड़ने वाला जानवर तो बीफोंग परिवार की निशानी है वो शेहर के सबसे अमीर लोग है बलके इसारी दुनिया की हाँ पर उनकी कोई बेटी नहीं है उड़ने वाला जानवर मेरे लिए काफी है चलो चलते हैं अच्छा हुआ चले गए सुनो मेरी नजरे तुम दोनों पर हमेशा रहेंगी सोचो मेरा क्या होता होगा सच कह रहा हूं बैंडिट वहां पर खड़ी हुई थी फिर उस बच्चे ने वार किया पर कोई अर्थ बेंडिंग नहीं हुई वहां कुछ भी नहीं हुआ अचानक ब्लाइंड बैंडिट रिंग से बाहर जाकर गिर गई वो जान बुच कर गिरी होगी और उन्होंने पैसा ब चलो तुम यहां क्या कर रहे हो नाजुक पैर तुमें कैसे बता चला मैं हूँ नाजुक पैर को जवाब मत दो वो इसके लाइक नहीं है तुम क्यों बूल जाते हो कि आंग हमारी तरफ है तुमने मुझे ठूंडा कैसे एक पागल मारा जाने मुझसे का था मुझे ऐसा कि आवाज सुनता हो फिर मैंने जादोई दलदल में तस्वे से एंग ये कहना जाता है कि वो अफ्तार है और अगर उसने जल्दी अर्थ बेंडिंग नहीं सीखी तो अगनी देवता को हराने में काम्याब नहीं होगा तो मैं क्या करूं अब चले जाओ यहां से परना पहरे पितारो बच्चा तौफ क्या हुआ मुझे लगा मैंने किसी की आवाज सुनी मैं डर गए थी आपके पिताने आपको बिना पहरे के मैदान में घूमने से मना किया है तौफ सुनकर खुशी हुई कि टॉफ के सबक काफी अच्छे चल रहे हैं पर आपको यकीन है न कि वो कोई खतरनाक चीज तो नहीं कर रही है नहीं बिलकुल नहीं मैं बस उसे शुरुवाती चीजे सिखा रहा हूँ आसान मुद्राय और इसके लावा सांस लेने के व्यायाम बहुत अच्छे माफ कीजिए जनाब पर आप से कोई मिलने आया है लोग क्या सोचते हैं वो मेरे घर बिना इजाज़त कभी भी आ सकते हैं माफ कीजिए वो अवतार है जनाब इसे ठंडा करो ये इतना गर्म नहीं पी सकती मैं करता हूँ अवतार एंग आपने यहां आकर हमें काफे सम्मानित किया है आपके हिसाब से ये जो लड़ाई चल रही है वो कब तक चलेगी मैं अगनी देवता को गर्मी के अंथोने तक हरा देना चाहता हूँ पर मैं ये एक अच्छे अद्बेंडर गुरु को डूणने बिना नहीं कर सकता वैसे यू इस जगे के बहतरीन गुरु माने जाते हैं वो टौफ को बच्पन से सिखा रहे हैं मतलब ये एक बढ़िया आद्बेंडर होगी इतनी बढ़िया कि किसी को सिखा सके टौफ अभी शुरुवाती चीजे सीख रही है हाँ और उसके अंधे होने की वज़ा से मुझे नहीं लगता वो कभी इस कला में माहिर हो पाएगी अब वैसे हो सकता है वो आपकी उपीज से बहुत रहा हो तुम्हारी परिशानी क्या है तुम्हारी परिशानी क्या है तो अब क्यों ना हम दूसरे कमरे में जा कर कुछ मीठा खाएं गुड़नाइट अपा आराम से देखो मुझे मुझे मार्फ कर देना चलो सब बूल जाते है ठीक है पले मैं अंधी पैदा हुई थी बल मुझे देखने में कभी दिक्कत नहीं होती है मैं अर्थ बेंडिंग से सब देख सकती हूँ ऐसा लगता है जैसे मेरे पैर सब कुछ देख रहे है मैं जमीन की थर्थराहट महसूस कर सकती हूँ और देख सकती हूँ कौन से चीज कहा है तुम्हें पेट को इन चीटियों को भी ये तो कमाल है मेरे माता-पिता मुझे समझते नहीं वो हमेशा मुझे एक बेचारी की नजर से देखते है तो क्या इसले तुम ब्लाइंड बैंडित बन गई? हाँ तो ऐसी जगे क्यों रहते हो जहां तुम खुश नहीं हो? यहां मेरे माता पिता है, मैं उनके अलावा कहां जा सकती हूँ तुम हमारे साथ आ सकती हो हाँ, तुम लोग जहां चाहे वहां जा सकते हो तुम्हें रोक्टो करने वाला कोई नहीं यही असली जिंदगी है मेरी भी कोई जिंदगी है हमें घेरा जा रहा है तो बच्चो मेरे पैसे मुझे वापिस लोटा दो एंग और टॉफ को अगवा करने वाला ये छोड़ गया अगर तुम दुबारा अपनी बीटी को देखना चाहते हो तो अखाडे में 500 सोनी की मोरे ले आना ये तो शिन्फो और बोल्डर के दर सखते हैं मुझे यकीन नहीं होता मेरे हाथों में बोल्डर का लिखा-खत है मास्टर यू मैं अपनी बेटी को वापस लाने में आपकी मदद चाहता हूँ हम आपकी साथ चलेंगे मिचारी टॉफ वो कितना घबरा गई होगी अगर तुमने दब है तो यहां ऊपर आओ ताकि मैं तुम्हारे चेरे का नक्षा बिगाड सकूँ और कितना बिगाड होगी टॉफ यह रहा तुम्हारा पैसा अब छोड़ दो उन्हें और आइंक क्या मुझे लगता है अगनी देश आफ़तार के बदले मुझे अच्छी खासी रकम देगा अब तुम सब यहां से दफा हो जाओ जाओ मुझे कुछ नहीं होगा चौफ वो लोग बहुत सारे हैं हमें एक अर्थबेंडर चाहिए हमें तुम्हारी मदद चाहिए मेरी बेटी अंधी है वो अंधी है और चोटी है और कुछ नहीं कर सकती वो तुम्हारी मदद नहीं कर सकती हाँ कर सकती हूँ उससे जाने दो, मैं पहले ही तुम्हें हरा चुकी हो और फिर से हरा सकती हूँ भॉल्डर बाते नहीं करता, सिर्फ काम करता है रुक जाओ उन्हें मैं देखती हूँ प्राइब देखती हूँ प्राइब भॉल्डर प्राइब एक जाओ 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 और सोब्सक्राइब अच्छा मारो मोश इश करा हूँ जाओ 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 आप प्रोब कर झाल मैं बता नहीं सकता कि तुम्हारी बेटी कितनी काबिल है करे कि दुम्हारी बता लचिए तुम्हारी बता लचा नहीं है मैंने अपने जीवन में इससे बेहतर अर्थ बेंडर आज तक कभी नहीं देखा पिता जी मैं जानती हूँ मुझे इस तरह देखकर आपको काफी अजीव लग रहा है पर आप जो मुझे आग्याकारी बेचारी अंधी लड़की समझते हैं वो मैं हूँ नहीं मुझे लड़ना बहुत पसंद है मुझे अर्थ पेंडर होना पसंद है और मैं इसमें बहुत ज़्यादा माहिर भी हूँ जानती हूँ मैंने इस जिंदगी को आपसे छुपा कर रखा पर आप तो मुझे सारी दुनिया से छुपा कर रख रहे थे यह आप मेरे सरक्षा के लिए कर रहे हैं पर मैं बारा साल की हूँ और मेरा कोई भी अच्छा दोस्त नहीं है अब आपको पता है कि मैं कौन हूँ उमीद है आप मुझे अलग नजरिये से नहीं देखेंगे हाँ मैं तुम्हें अलग नजरिये से बिल्कुल नहीं देखूँगा ठीक है टॉफ पर मैंने एक बात सरूर जानी है सच में? हाँ मैंने तुम्हें बहुत ज्यादा आजादी दे कर रखी है अब से तुम्हारी 24 गंटे देख भाल और रखवाली की जाएगी ये मेरा हुक्म है पर पिता जी ये सब हमने तुम्हारे भले के लिए ही किया है टॉफ आउतार और उसके दोस्तों को बाहर तक छोड़ कर आओ अब उनकी यहाँ पर कोई जरूरत नहीं मुझे माफ कर देना टॉफ और मुझे भी अलविदा आइंग फिक्र मत करो हम तुम्हारी लिए गुरू ढूंड लेंगे तुन्या में और भी कई अच्छे उत्वेंडल्स हैं आइंग पर उसके जैसे नहीं टॉफ यहाँ क्यों कर रही हो पिताजी का दिमाग बदल गया उन्होंने कहा कि मैं जहाँ चाहूं वहाँ जा सकती हूँ ठीक है इससे पहले कि तुम्हारे पिताजी फिर से दिमाग बदले हमें यहां से निकलना चाहिए तुमने ठीक कहा तुम्हें अच्छे गुरू बनोगी टॉफ बैसे मुझे याद आया मैं तुम्हें कुछ दिखाना चाहती हूँ ठीक है अब हिसाब बराबर क्या मेरा बेल्ट वापस मिलेगा जानता हूँ तुम दोनों अलग-अलग शखस हो और ये भी कि तुम्हारी एकी दिल्चस्पी है आउतार ने मेरी बेटी को अगवा कर लिया है उसे घर वापस लाने के लिए तुमसे जो कुछ भी हो सकता है वो करो मेरी करा करना करता है हुआ हुआ है झाल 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 झेस बहो हुझ क को झेस जो जुआ है जल दोस मुझे जिता दे क्या मुझे हम दोनों के लिए थोड़ा सा पानी और खाना मिल सकता है इन पैसों में में तुम्हें कुछ नहीं दे सकता वैसे इस जानवर को खाना दे सकता हूं कौन है सुनो क्या तुमने हम पर अंडा फेका अजनवी नहीं तुमने देखा हम पर अंडा किस ने फेका नहीं क्या तुम्हारा मनपसंद शब्द है नहीं अंडा कहीं से तो आय ही होगा शायद उपस एक मुर्गी उड़ी हो इन सब चीजों का शुक्रिया हमारी फौज तुम्हारी शुकर गुजार है अब यहां से चले जाओ यहां ज्यादा देर रहने की सजा तुम्हारी हैसियस से कहीं ज्यादा है अजनवी सच में इन सिपाहियों का मकसद हमें अगनी देश से बचाना है पर यह तो खुद ही बदमाश है शुक्रिया सच्चा ही नहीं बताने के लिए मैं घर ले चाकर तुम्हें तुम्हारे घोड़े को कुछ खिलाता हूँ चलो भी मुझ पर तुम्हारा ऐसान है हमारे याद जानवरों के कोई कमी नहीं हाँ वो तो दिखता है तुम लीके दोस्त हो ये सिपाहियों के सामने बिल्कुल नहीं डरा बलकी अंत में तो उन्हें ही वापस जाना पड़ा हाँ पर इसका कुछ तो नाम होगा मैं अगर वो नहीं बताना चाहता तो ज़रूरी नहीं कि उसे अपना नाम बताना चाहिए जो कोई भी उन सिपाहियों के आगे डरे और घबराये नहीं उसका यहां स्वागत है उनको प्रिथ्वी सल्तनत का सिपाही कहलाने में शर्मानी चाहिए असली सिपाही तो दूर कहीं जंग में हैं जैसे लीका बड़ा भाई सेंसू खाना बहुत जल तयार हो जाएगा तब तक तुम यहां रुकना चाहोगे नहीं रुक नहीं सकता मुझे यहां से चलना चाहिए गंसू को छट ठीक करने में थोड़ी मदद चाहिए क्यो ना तुम दोनों कुछ तेर काम करो फिर खाना खाएंगे तुम यहां के रहने वाले तो नहीं लगते वैसे तुम आय कहां से बहुत दूर से जा कहा रहे हो ले अब बस भी करो इसे ऐसे नीजी सवाल पूछना बंग करो समझे तुम ठीक है तुम्हें ये घाव कैसे लगा जिस बारे में लोग बात करना नहीं चाहते हैं उस बारे में सवाल पूछना अच्छी बात नहीं है इंसान का अतीत सिर्व उसी का होता है सुनियमा आप देखना चाहते हैं असूलार बतकों को कैसे खिलाती है जुकूप तुम ऐसा मत करो अच्छी बेवकूफ बदक कहें की उसने ऐसे क्यों किया जुकूप मा ऐसी ही होती है अगर तुम उसके बच्ची को छेड़ो वो ऐसा ही करती है सब्सक्राइब अब देखना माँ सब्सक्राइब dus खेल कर तो देखो जूजू मुझे नहीं खेलना खास कर तुम्हारे साथ लेकिन हम दोनों भाई बेहन है यह ज़रूरी है कि हम दोनों साथ वक्त पिताए सही का ना मां हाँ बेटा अच्छा होगा कि तुम कुछ देर अपनी बेहन के साथ खेलो तो अब जाओ थोड़ी देर तो उसकी साथ खेलो अब देखो कितना मज़ा आएगा तुम्हें यह करना है कि तुम्हें दूसरे शक्स की सिर से सेब गिराना है देखो ऐसे मैंने कह था नमज आएगा दोनों कितने प्यारे लगते हैं तुम दोनों भी ना मैं तुम्हारे पास आने ही वाली थी चाचा आइरो ने लड़ाई से हमारे लिए एक ख़त बेजा है तुम गीले केसे हो गए लड़किया पागल होती है अगर शहर उसके दीवार के जितना ही खुबसूरत होगा तो कबजा करने की बड़िया जगा होगी उम्मीद करता हूं तुम उसे किसी दिन सरूर देखोगी हाँ अगर हम उस पर कबजा कर ले दो उसे तब तक तोफो से खेलना जुको के लिए एक खास खंजर जो उस जनरल का है जिसने हमारे सामने समरपन कर दिया था उस पर लिखी चीज़े पढ़ना और कला के तारिफ करना बिना लड़े कभी हान नी माने चाहिए और अजुला के लिए एक नई दूस्त मुझी यकीन है कि ये गुडिया उसे बहुत पसंद आएगी अगर चाचा लड़ाई से वापस नहीं आए तो उनके बाद अगले अगनी देवता बनने के बारे पिता जी के है ना अजुलाई इस तरह से नहीं कहते अगर चाचा आईरों नहीं लौटे तो बहुत बुरा होगा और वैसे अगनी देवता अजुलों की तब्यत अभी काफी अच्छी है तुमें कैसे लगेगा अगर हमारा चचेरा भाई लूटेंट पिता जी को मरा हुआ देखना चाहे मु तुम उने गलत पकड़ रहे हो एक बात याद रखना ये दोहरी तलवारे हैं एक ही हथियार के दो हिस्से इन्हें अलग मत समझना क्योंकि ये अलग नहीं है ये सिर्फ एक ही चीज़ के दो टुकड़े हैं कि मुझे लगता है तुम्हें मेरा भाई सेंसूप बहुत पसंद आएगा वो भी बिल्कुल तुम्हारी तरह है ये लो अब वक्त है बढ़िया खाना खाने का तुम्हें क्या लगता है उन्हें क्या चाहिए सिर्फ मुसीबत तुम्हें आखिर क्या चाहिए गाओ मैं तुम्हें एक बुरी खबर देने आया था तुम्हारे बेटे की फॉच पकड़ी गई है तुम लोग जानते हो कि पिछली बार अगनी देश ने प्रित्वी सल्तनत के बंदियों के साथ क्या किया था उन्हें अगनी देश के कपड़े पहनाये और बिना हत्यार के लड़ाई के मैदान में छोड़ दिया था बस मैंने इतना ही सुना था इसमें हमारी क्या गलती है सस्तो कड़वा होता ही है आरो ने अपना बीटा खूदिया जो को तुमारे भाई लूटे ने लड़ाई में दम तोर दिया अब मेरे भाई के साथ क्या होगा मैं मैदाने जंग में जा रहा हूं मैं सेंसु को ढूंड कर उसे वापस लेकर आऊंगा मेरे पिताजी जा रहे है क्या तुम यहां रुकोगे नहीं मुझे यहां से जाना हो गया लो मैं चाहता हूं तुम इसे रखो शब्दों पर ध्यान देना पृत्वी सल्तनत में बना नहीं दूसरा वाला पिना लड़े कभी हार नहीं मानना तुम सारा वक्ट चाकों के साथ खेलने में बिताते हो फिर भी माहिर नहीं हो अपने सिर पर एक सेव रखो फिर मैं दिखाता हूं मैं कितना माहिर हूँ वैसे चाचा घर आ रहे है तो इसका मतलब हम लड़ाई जीत गए नहीं इसका मतलब चाचा हार मान गए मैदान छोड़कर भाग गए यह क्या कह रही हो चाचा ऐसा नहीं कर सकते उन्होंने यह ही किया है उन्हें पता चला कि उनका बेटा नहीं रहा और इसलिए वो टूट जाते हैं बढ़िया कपड़े पहना चलो अगनी देवता अजूलान हम उन्हें सिर्फ दादाजी क्यों नहीं कह सकते वो पहले जैसे ताकतवर अगनी देवता तो नहीं रहे बहुत हो गया आगे एक शब्द भी नहीं बूलना इसे आखिर हो क्या गया है जड़ा बताओ त दुश्मन हवा के दूसरी दिशा में थे और वहां सुखा पड़ गया फिर दुश्मन के पास हार की सेवा चारा ही नहीं था सही कहा मेरी बेटी आप क्या तुम दादा जी को अपने नए पैधर दिखाना नहीं चाहोगी वो कमाल की है बिल्कुल अपने दादा जी की तरह जिनका नाम उससे मिलता है मुझसे आके नहीं निकल पाओ के मैं भी अपने कुछ सीखे कहीं पैधरे दिखाना चाहता हूँ मैं हार गया नहीं बेटा तुम्हें देखकर अच्छा लगा यहीं तो तुम हो जुकू जो मुश्किलों में भी लड़ता रहता है शहजादे ओजाई इन बेकार की चीजों के साथ मेरा वक्त जाया मत करो बताओ तुम यहां क्यों आई थे बाके लोग जाओ यहां से तुम यह क्या पिता जी आप यह समझ के होंगे बिल्कुल मेरी तरह कि लूटेन की मौत के बाद आई रो बिल्कुल टूट गया है अपने बेटे के मारे चाने से मेरा भाई बासिंग से पलडाई छोड़ चुका है और कौन जाने वो घर कब वावस आएगा पर मैं यहां हूँ पिता जी और मेरे बच्चे जिन्दा हैं तो बताओ तुमें आखिर क्या चाहिए पिता जी अब आप आई रो को भूल जाएए मैं आपकी सिवा हमेशा करूँगा बलकि सारे देश की सिवा करूँगा मुझे जिम्मेदारी दीचे पर तुम तुमारी तकलीफ तो शुरू भी नहीं हुई पिता जी तुम्हें मारने वाले हैं सच में मेरी बात मानो हाँ अच्छा माजाग था ठीक है तुम्हारी मर्जी मत मानो पर मैंने सब कुछ सुन लिया है डाटा जी ने कहा हुँ उन्हें चाचा की तरह तकलीफ उठानी होगी बेटा कोने पर कितना दोख होता है यह उन्हें पता होना चाहिए वो भी अपना बेटा कुर्बान करके जूटी मैं तो तुम्हारी बलाए के लिए कह रही हूं है वैसे क्यों न तुम्हें एक अच्छा पृत्वी सल्तनत का परिवार जो तुम्हें गोद ले सके बस करो तुम जूट बोल रहे हो पिता जी मेरे साथ नही कर सकते तुम्हारे पिताजी तुम्हारे साथ क्या नहीं करेंगे क्या हो रहा है यहां पर मुझे नहीं पता तुम मेरे साथ हो अजूला हमेशा जूट बोलती है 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 तुम मुझे ये भी नहीं पता उसे चाकु आगर कहां से मिला पर वो उसे ले गए हम तुम्हें अच्छी तरह नहीं मैं आपके बेटे को वापस लहूँगा देखो वो आ गया मैंने कहा था वो आएगा उस बच्चे को छोड़ दो तुम आखिर होते कौन हो तुम बताओगे हमें क्या करना है मैं कौन हो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता पर मैं जानता हूँ तुम कौन हो तुम सिपाही नहीं हो तुम एक कुंडे हो ताकत का गलत इस्तमाल करने वाले वो भी बच्चों और औरतों पर तुम्हें लिए की ज़रूरत नहीं है तुम बुजदिल हो जो ऐसे परिवार को दंग कर रहे हो जिसका एक बेटा पहले ही मारा गया है क्या तुम इस अजनबी को हमारी इस तरह से बेज़़ती करते हुए देखते रहोगे क्यों बेच्क Scottish करते ही मारी सिर्क्ते हो जेँ लाई koska Code पदो करते रह पहले को एक है क्यों वेखव रहा हो ये शेंगे जिसक्ते हुआ हो व pod्रफ़ पार क्यों झरा अन्यों है तुम करते है चोड़ना रही तज्जिया उड़ा दोनकी तुम तो चुपी रहो मैं तो उनका बस होसला पड़ा रहा था संबल कर पीछे देखो जुको उठो मेरे बच्ची मेरे बात ध्यान से सुनो मैंने जूबी किया तुम्हे बचाने के लिए किया हमेशा याद रखना भले ही तुम्हारे आसपास हालात कितने ही बदले यह मत भूलना तुम कौन हूँ अदो तुम आगर तुम कौन हो मेरा नाम सुको है उर्सो और अगनी देवता उजाई का बेटा अगनी देश का शहजादा और एक लौता फारस जूट मैंने तुम्हारे बारे में सुना है तुम शहजादे नहीं हो तुम एक भगोरे हो जिसके खुद के पिता ने उसे जला कर भगा दिया था और आगे मत आना ये तुम्हारा है इसे अपने पास रखो नहीं मुझे तुम से नफरत है मा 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 का है कोई नहीं जानता और कल रात दादाची कुसर गए मजाग मत करो अजूला तुम नहीं शुद्रोगी और मुझे मेरा खंजर वापस दो अब मुझे कॉन रोखेगा मा वो कहां गई अजूलान 23 साल से हमारे देश के अगनी देवता थे आपने जिस तरह की लड़ाई जीती वो काबिले तारीफ है आपने बड़ी बहादुरी से हीलसिन इलाके पर कबजा किया आपके दो बेटे थे बड़ा इरो और छोटा उजाई आपकी पत्नी थी याला जो इस दुनिया में नहीं रही आप ल्यूटेन के दादा हैं जो अब नहीं रहे आप जूको और अजूला के महान दादा हैं आपकी आत्मा को शांती मिले जैसे आपकी आखरी इच्छा थी आपकी जगे अब आपका दूसरा बेटा उजाई लेगा आपकी आपकी आत्मा के लोगे आपकी दूसरा बेटा आपकी आत्मा के लोगे लेगा वाह तुम लोगों ने बड़िया जगा चुनी है यहां की घास कितने मुलायम है यह घास नहीं है यह आपा के बाल है अची ऐसा मत कहो सावन में ऐसा ही होता है जैसे की नए फसल नए फूल वैसे आपा के नए बाल आते है तेखो सावन की खूपसूती रुको आपा ये इतने खराब नहीं है कटारा इनसे बड़िया नकली बाल बनते हैं और बड़िया दारी भी अच्छा हुआ जो यहां एक और लड़की आ गई कम से कम ऐसी बेवकूफिया तो सहन नहीं करनी पड़ेगी माफ करना क्या यहां किसी के पास ब्लेड है क्योंकि मुझे अपने बाल काटने है हाँ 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 जब हम क्यांप लगाते हैं तो अपने सारे काम बांट लेते हैं तुम मेरी फिक्र बिल्कुल मत करो मुझे मदद नहीं चाहिए असल में यह कहना चाहती हूं कि हमें इसे कोई पानी लेकर आता है या फिर कोई आग लगाता है या तंबू बादने का काम करता है वरकि मोमो भी हमारी मदद करता है कटारा मैंने सुन लिया, पर मैं अपना सामान खुद उठाती हूँ, मुझे हाग की जरुरत नहीं, मेरे पास पहले सही खाना है, और ये देखो, मेरा तंबो भी तयार है, ये तो बहुत अच्छी बात है, पर हमें अभी भी धेर सारा, समझ में नहीं आता, तुम्हारी के लिए माफ कर देना, मुझे लगता है, हम सब थके हुए हैं, इसलिए थोड़े चिर्चिरे हो गये हैं, हाँ, तुम वाकई थकी हुए लग रही हो, मेरा मतलब हम सब से था, तो, गुद नाइट, गुद नाइट, लगता है, हमारी तरफ कुछ आ रहा है, वो क्या है, नहीं भी हो सकता है, हमें बताओ कि हम तुम्हारी बात को माने या ना माने, क्या हमें चलना चाहिए, हमारे लिए यही बेहतर होगा, वो अखिर है क्या, जमीन, प्यारी जमीन, तो अब हम सुभे मिलेंगे, सामान उतारने में मदद करोगी, अच्छा, तो क्या तुम चाहती हो, कि मैं सोका का अजीम सबिस्ता नीचे उतारू, हाँ, बिल्कुल, वो और बाकी की चीजे भी, अब तुम हमारे दल का हिस्ता हो, सामान उतारने में मैंने किसी की मदद नहीं मांगी, मैं अपना बोश खुद उठाती हूँ, बात ये नहीं है, जब से तुम हमारे साथ आई हो, तुम सिर्फ अपने बारे में सोचती हो, हमारी मदद नहीं करत नहीं की थी, दर्वा सक खोलो, मैं कहती हूँ, मेरी मांगी, क्या हमें कुछ करना चाहिए, नहीं मुझे तो ऐसे ही मजा आ रहा है, ठीक है, ठीक है, अब तुम दोनों शांत क्यों नहीं हो जाते, दोनों, मैं मैं तो शांत हूँ, वो तो दिखी रहा है, कारे कितने खूब और थरथरा हट से, वो चीज वापस आ रही है, वैसे वो कितनी दूर होंगे, शायद हम कुछ देर के लिए तो अपनी आखे बंद करी सकते हैं, ना, मुझे नहीं लगता सौका, वैसे सच मुछ ये चीज है क्या, और हमें वो कैसे और क्यों टून रही है, मुझे नहीं पत पर अब मैं कोछ हैसा करूँगा, जिससे वो हमें ना डून पाएं, देखो, अब मैं कोई तंबू नहीं लगाने वाला, मैं तो बस थोड़ी मुलायम जमीन देखूँगा, और सोने लगूँगा, हाँ, यही ठीक है, क्योंकि टॉफ तो कोई मदद नहीं करने वाली, ओ मैं नहीं जानती थी कि इस बच्ची को बिस्तर लगा कर देना पड़ता है, बस भी करो दोस्तो, हमारा कोई पीछा कर रहा है, और हमें ये भी नहीं पता कि वो कौन और कहा है, जू को हो सकता है, हमने उसे उत्री धुरूफ के बाद नहीं देखा, जू को कौन है, वो एक बेव हमारे पीछे है, वो यहां तो बिल्कुल भी नहीं आ सकता है, अब सब लोग, नहीं मोमो, अब सोने दो, अब इसे क्या हो गया, यह ना मुम्किन है, वो हमारा यहां तक पीछा कर ही नहीं सकते, मैं खुद अपने पैरों से मैसूस कर सकती हूँ, यहां से जल्दी निकलो, उनसे मिलना चाहिए, देखे तो कौन है, क्या पता हमारे दोस्त बन जाए, हमेशा अच्छा सोचता है, यह तो ओमाशू की तीन लड़किया है, हम मुकाबला कर सकते हैं, हम भी तो तीन है, असल में टॉफ, हम तीन नहीं चाहर है, ओ मुझे माफ करना, मैंने तुम्हें नहीं गिना क्यूंकि तुम्हें बेंटिंग नहीं आती ना, लेकि फिर भी मैं लड़ सकता हूँ, अच्छा, तीन के बदले, तीन और सौका भी, हम पता लगाना चाहते थे, कि वो कौन है, और पता लग चुका है, तो चलो यहां तर निकले, आपा, यिप यिप, मुझे यकीन नहीं होता, वो लड़कियां ओमाशू से हमें ढूंडने आई है, मैं अब ही कह रही हूँ, हमने संभाद आते हैं, मसाक कर रही हो, उनकी नीली फायर बेंडिंग और हवा में खंजर चलाना कुछ खास नहीं है, पर पिछली मुलाकात में उनमें से एक लड़की ने कुछ ऐसा किया, जिससे मेरी बेंडिंग चली गई, कितने खतरनाक है, ये क्या सूरज उग रहा है, और हम सारी रात बिलकुल भी नहीं सोए, सौक का सब ठीक हो जाएगा, तुम्हें यकीन है, मैं पहले बिना सोए कभी नहीं रहा, अगर मैं अभी सो गया और कुछ बुरा हो गया तो, जोकी हमेशा बुरा होता है, जब ही हम नीचे उतरते हैं, वो लड़किया आ जाती हैं, तो बहतर होगा हम उड़ते रहें, हम इसे उड़ते नहीं रह सकते, तो अब हम क्या करेंगे, मुझे नहीं पता, मैं बहुत ठक गए हूँ, मुझे यखीन है, थोड़ा सोने के बाद हमारी ताकत वापस आ जाएगी, सो जाओ, जाँ हो रहा है, आपस हो गया, चलो उठो दो, जो जो, आपा थक गया है, ठीक है, इस वक्त हमारे और उनके बीच काफी फासला है, अब हमें भी आपा की तरह सो जाना चाहिए, हम पहले भी थोड़ा सो जाते, अगर टॉफ हमें बेकार की बातों में नहीं उलजाती, ठीक है, ठीक है, सब लोग ठके हुए हैं, चलो थोड़ा आराम कर लेते हैं, नहीं, मुझे सुना है कि कटार अभी क्या कह रही थी, तो मैंने तुम्हें बातों में उलजाय रखा, मेरा बस ये कहना है, कि अगर तुम पहले हमारी मदद करती, तो हम अपने तंबू जल्दी लगा पाते और फिर सो जाते, और फिर शायद हमारी हालत ऐसी नहीं होती, तुम मुझे जिम्मदार ठहरा रही हो, नहीं, नहीं, वो तुम्हें जिम्मदार नहीं ठहरा रही, नहीं, बिल्कुल ठहरा रही हूँ, देखो, मैंने तुमसे कभी मदद नहीं मांगी, मैं अपना बोज खोद उठाती हूँ, और हाँ, वैसे भी हमने सिर्फ यह बाल ठाने वाला ही जिम्मेदार है, क्या कहा, आपा जिम्मेदार है, हाँ, तुम जानना चाते हो, वो हमें कैसे ढून लेते हैं, क्योंकि यहार जगा निशान छोड़ देता है, तुमने आपा को जिम्मेदार ठेराया, आज उसने तीन बार तुमारी जान बचाई, अगर कोई जिम्मेदार है, तो वो तुम हो, तुम हमेशा कहते हो, तुम अपना बोज उठाती हो, तुम पर ऐसा है नहीं, यह उठाता है, आपा तुम्हारा बोज उठाता है, पहले जब हम तीन थे तो इसे कभी उठने में तकलीफ नहीं हुई, मैं जा रही हूँ, रुखो, यह मैंने क्या कर दिया, मुझे यकीन नहीं होता, मैं अपने गुरु पर चिलाया, और अब वो चली गई, गल्ती हो गई, हमें एक दूसरी की आदर डालने में थोड़ा वर्क लगेगा, मैंने उसके साथ अच्छा बरताव नहीं किया, हाँ, तुम दोनों ने उसे भगा दिया, शुक्रिया, सौका, कोई बात नहीं, हमें टॉफ को ढून कर माफी मांगनी होगी, ठीक है, लेकिन हम उन खतरनाक लड़कियों का क्या करें, जो पागलों की तरह हमें ढून रही हैं, एक तरीका है, टॉफ ने सही कहा, आपा के बाल उनके लिए निशान छोड़ रहे थे, पर अब जब वो साफ है तो कोई निशान नहीं मिलेगा, कुम ही यकीन है आपा उड़ सकता है, उड़ तो सकता है पर हम गद्दी और सामान यहीं छोड़ेंगे, मैं आपा के बालों से एक नकली निशान बनाके उन्हें भटका दूँगा, मेरी पीट की हालत खराब हो गई, बालों की गीली उन क्या बात है? ये उन नहीं है मुझे तो ये कुछ गास के गुच्छे लगते हैं वो शब्द जह से शुरू होता है जुन्ड? जुन्ड? ये जुन्ड है हमारी मन्जिल इस ओर है असल में अवतार हमें भटकाना चाता है तुम तोनों उस दिशा में जाओ और उस जंगली जानवर पर कड़ी नज़र रखना मैं इनका पीछा करती हूँ ज कि हमले तुमचे हमे जाओना में जाओर कि मार रखना तोनोंटार के अवासन सता कि है एँ ज सब्कान पोग्य है तौफ ज्यादा दूर तक नहीं गई होगी क्या बात है मोमो नहीं कचारा उन्होंने आखिरा में डूना कैसे आपाज जल्दी करो हमें और तेज जाना होगा ओ ठका हुआ है यह जीग नहीं है जीग नहीं है हमें बस उस ददी के बार जाना है पूशिश करो आपाज दोड़ा तोर हम पहुंच गए हम सुरक्षित हैं तुमने कर निखाया आपा हुआ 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 कोशिश अच्छी थी पर काम्याब नहीं तुम ठीक हो तुम्हें क्या लगता है मैंने सूच था जब हम तुम लोगों को पकड़ लेंगे तो थोड़ा मज़ा आएगा जो भी हो ये जीत तो बहुत मामूली थी शुक्रिया आपा तुम नहीं होते तो पता नहीं हमारा क्या होता मुझे कुछ हुआ है या फिर वो लड़का वाकई बहुत प्यारा था ठीक है तो तुम यहां आ गई हो अब बताओ तुम कौन हो और तुम्हें क्या चाहिए तुम्हें अब तक पता नहीं चला तुम्हें नहीं लगता मेरा चेहरा किसी से मिलता है अच्छा ये देखो मुझे अपना सम्मान वापस बनाने के लिए अफ्तार को ढूड़ना होगा अराम से तुम हस सकते हो यह मजाग था तो अब क्या अब अब सब खत्म तुम ठके हुए हो और अब कहीं नहीं जा सकते भाग सकते हो पर मैं तुम्हें पकड़ लूगी मैं नहीं भागूँगा तुम अकेले सफर करने के लिए काफी छोटी लगती हो और आप काफी बुजर्ग लगते हैं वो तो है जानती हूँ आप क्या सोच रहे हैं यही ना कि मैं खुद अपना ख्याल नहीं रख सकती मैं यह नहीं सोच रहा था अच्छा तो फिर आपने मुझे अपनी चाय तक ड ख्याल रखना चाहते हैं पर जानते हैं मैं खुद का ख्याल रखना बखु भी जानती हूँ तुम्हारी बाते मेरे भतीजे की तरह है वो भी अपना सारा काम खुद ही करना चाहता है बिना किसी की मदद के इसमें कोई बुराई नहीं कि आप से जो प्यार करते हैं आपकी म हो गया है हाँ ऐसा ही समझो उसकी जिन्दगी कुछ दिनों पहले बदल गई और वो काफी तकलीफ उठा रहा है वो यह पता लगाना चाहता है कि वो कौन है इसलिए वो चला गया क्या आप उसका पीछा कर रहे हैं मैं जानता हूं इस वक्त उसे मेरी जरूरत नहीं है पर कोई बात नहीं एक दिल्चस्प अजनभी के साथ चाय पीने का एक अलग ही मजा है नहीं शुक्रियाज आपने कहा उसके लिए मुझे काफी मदद मिली सुनकर खुशी हुई अहां आपके बतीजे से याद आया शायद आपको उसे बताना चाहिए कि आपको भी उसकी जरू चाहते हो हां मैं लड़ना चाहता हूं जुको बस तुम्हारे ही आने की देर थी जूजू जूजू पीजे हटो अजूला ये मेरा है मैं तो सिर्फ आगे ही बढ़ने वाली हूं कर दो मा जुझे बढ़ने करा हूं अजदोर अजटीं ठनलर्छ? probability प्रॉड़ उताया नगया... अजब नगया वाँ, प्रॉड़ खाल झाल, वे म्नुट्टर रवगया झाल एब लो लो कहOr हूआ यह ररे हुआ हा था यह जाचा चलो उठो मुझे लगा तुन लोगों को मेरी सरूराथ है शुक्रिया टॉफ हुआ जरा ये तो देखो दुश्मन और्धों की बाद साथ मिले हुए है हार मानली अब मैं और नहीं लड़ सकती तुमने मुझे हरा दिया एक शहजादी सम्मान से समारपन करती है पर अब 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 दूर रहो हम दोनों से जू को मैं मदद कर सकती हूँ अब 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 मेरा प्यारा बेटा लूटेन मैं तुम से दुबारा सरूर मिलूगा चाचा आप काफी देर से बेहोश थे अजुल्वा ने आपके यहारत की है उसने आप पर अचानक हमला किया ऐसा करना उसकी पुरानी आदत है मैं उमीद करता हूँ यह आपको पसंद आए यह वाकई लजीज थी चाचा मैं सोच रहा था मुझे लगता है कि मुझे जल्द ही अजुल्वा का सामना करना पड़ेगा और अगर मुझे उसकी सामने टिक कर मुकाबला करना है तो मुझे बहतर फायर बेंडिंग सीखनी होगी मैं जानता हूँ आप क्या कहेंगे वो मेरी बहन है और मुझे उसकी साथ मिल जूल कर रहना चाहिए नहीं वो सर फिरी है और उसका दिमाग ठीक करना ज़रूरी है तुम्हारा प्रशिक्षन फेट से शुरू करना होगा पता नहीं उससे गलती कहा हुई उसने वैसा ही किया जैसे तुमने किया शायद कोई और तरीका है क्यों ना मैं इस चत्तान के और किसी दूसरी दिशा से आऊ यहीं तो परिशानी है तुम्हें एक एरबेंडर की तरह इस चत्तान का सामना करना होगा और सामना से मेरा मतलब कुछ इस तरह है मैं एंग को काफी वक्त से सिखा रही हूँ प्यार से सिखाने पर वो वाकी काफी जल्दी सीखता है जैसे कि प्रोप साहन और तारीफ करना उसे ठीक से समझाओ अगर वो गल्ती करता है तो बहतर होगा तुमसे हलके से कोनी मार कर ये जताओ शुक्रिया कटारा हलके से कोनी मार कर जरूर आजमाऊंगी गुट्ने उपर रखो नाजुक्त पैज जारी लगाँ जारी लगाँ त्यार हो तुम प्यारे हो पर तुमारी बदकिस्मत ही है कि मुझे भूख लगी है और थोड़ा करीबाना तुम बदकिस्मत नहीं बलकि बड़े किस्मत वाले हो बिजली फायर बेंडिंग जाहिर करने का एक तरीका है बिना जोश के इसमें और फायर बेंडिंग की तरह घुसा या फिर भावनाय नहीं भरी होती कुछ लोग बिजली को ठंडी आग कहते हैं ये सटीक और खतरनाक होती है अजूला की तरह इसे करने के लिए दिमाग में शांती होनी चाहिए हाँ अब मैं समझा है इसलिए हम चाय पी रहे हैं ताकि दिमाग शांत हो सके हाँ हाँ तुमने सही कहा मेरा मतलब बिलकुल हमारे चारों तरफ उर्जा फैली हुई है उर्जा यिन और यांग दोनों होती है सकारात्मक उर्जा और नकारात्मक उर्जा पर कुछ ही फायर बेंडर्स इन उर्जाओं को अलग कर पाते हैं इस से असंतुलन पैदा होता है उर्जा संतुलन बनाए रखना चाहती है और जब भी सकारात्मक और नकारात्मक उर्जा आपस में टकराती है तो तुम उर्जा छोड़ कर उसे दिशा देते हो ताकि बिजली पैदा हो मैं इसे कर दिख लेता यार नूँ कि याद रहे एक बार उर्जा छूट जाये फिर तुम उस पर काबू नहीं कर सकते बस तुम उसे दिशा दे सकते हो पहले सांस लो इस बार हम कुछ अलग करने की कोशिश करेंगे बचा एक चटान को हिलाने के तुम एक चटान को रोकोगे खोडे वाली मुद्रा में खड़े रहो मैं उस चटान को तुम्हारी तरफ धकेने वाली हूँ अगर तुम्हें अर्थबेंडर बने की ताकत है तो तुम अपनी मुद्रा में खड़े रहकर उस चटान को रोकोगे देखो इस तरह माफ करना टॉफ पर तुम्हें लगता है कि आएंग को अर्थबेंडिंग सिखाने का ये सबसे अच्छा तरीका है कटारा तुमने एक अच्छा सुझाव दिया असल में इससे एक बहतर तरीका है अब तुम अगर चटान को रोकना चाहते हो तो उसकी थैतराहट महसूस करो बहुत-बहुत शुक्रिया कटारा हाँ शुक्रिया कटारा मैं बस होड़ा घबरा गया था और कुछ नहीं कह सकता कुछ कहने को है ही नहीं तुमने सबकुछ बिगार दिया उसे रोकने के लिए तुम्हारी मुद्रा बिल्कुल सही थी पर जब वो चटान तुम्हारी तरफ आई तो तुम्हें हिम्मत नहीं थी जानता हूँ माफ कर क्या तुम्हें माफ करfeitू अगर तुम्हें चटान को रोकने की हिमद नहीं थी तो कम से कम तुम उस चटान को खुदको कुछल देने दे तेिस तलह रास्ते से हटने के बज़ाए उसका साबना करते क्या दुम एक और बेंडर से तरह करने के लिए तियार हो नहीं ही मुझे जाओ जाओ, बहतर होगा तुम पानी में थोड़ा खेल लो मैं ये क्यों नहीं कर पा रहा, बिजली आने के बज़ा, ये तो मेरे चेहरे पर भट रहा है, पता नहीं ये क्या हो रहा है मुझे डर था ऐसा ही होगा तुम बिजली पैदा करने के होनर में तब तक कामयाब नहीं होगे जब तक तुम्हारा अंदरूनी दूफान शांत नहीं हो जाता कौन सा दूफान चाचा जूको, अगर तुम अपने घुस्ते से चुटकारा पाना चाते हो तो तुम्हे अपनी शर्म को खत्म करना होगा पर मुझे तो कोई शर्म महसूस नहीं हो रही मुझे तो खुद पर बहुत नाज है शहजादे जुको, नाज शर्म होने का अफवाद नहीं है बलकि उसकी चड़ है असल में नम्र होना शर्म का असली दोड है वैसे भी, कुछ दिनों से मेरी जिंदगी में मैं सरफ अपमानित ही हो रहा हूँ मेरे पास एक तरकीब है मैं तुम्हें फायर वेंडिंग का ऐसा पैतरा सिखाऊंगा जो अजूला भी नहीं जानती क्योंकि मैंने इसे अपने आप बनाया था तो तुम्हें लगता है मैं इसी लायक हूँ है न सुनो माफ करना मैंने तुम्हारा शिकार करना चाहा पर हमेशा ऐसा ही होता है बड़ी चीज छोटी चीज को खाती है बस और कुछ नहीं पर इस बार मैं गलत साबित हुआ हाँ एक बात तो है तुम बड़े प्यारे हो ठीक है मैंने फैसला कर लिया है अगर मैं जिन्दा बाहर निकल आया तो आगे से मैं शुद्ध शाकाहरी बन जाऊंगा मतन नहीं खाऊंगा भले ही मासाहरी भोजन मुझे लजीज क्यों ना लगे वा लगता है मेरे फैसले ने कमाल करना शुरू कर दिया हाँ ठीक है मैं कर लूंगा अब वापस आओ बूमरेंग तुम्हारी ये हालक सर्फ कुछ देर के लिए है ना मुझे इसके बार में बात नहीं करें तुम जानते हो यही अस्ली परिषानी है समझे तुम बहतर होगा तुम इस परिषानी का सामना करो इसे भागो मर। पता है मैं समझ घ्लिए ठीक है क्या है मुझे लगता है प्रथ्वी तभी तो ऐसे करना तुम्हारी लिए इतना मुश्किल है तुम्हें एक बिल्कुल अलग तत्वों से खेल रहे हो पर तुम ये जल्दी सीख जाओगे मुझे तुम पर पूरा यकीन है जल्दी सोचो पहुत खूब तुम्हें एक बहतरीन वाटर बेंडिंग गुरु होने के सभी गुण है शुक्रिया कटारा गुरु कटारा आग ताकत का तत्व माना जाता है अगनी देश के लोगों में चाहा और इरादा होता है और उन्हें जो भी चाहिए उसे हसिल करने की शक्ती भी प्रित्वी पदार्थ का तत्व माना जाता है प्रित्वी सल्टनत के लोग अलग अलग तरह के और मस्बूत होते हैं वो सहन शक्ति वाले और अडल होते हैं हवा आजादी का तत्व माना जाता है हवा के साथी दुनिया के जंजटों से दूर रहकर आजादी और शान्ती पसंद करते हैं और उनमें मजाग करने की भी शमता होती है पानी बदलाव का तत्व माना जाता है पानी प्रजाती के लोग अलग अलग हालात में खुद को बखुबी ढाल सकते हैं कुछ भी हो उनका प्यार और समाच सेवा की भावना उन्हें हर मुश्किल से ऊपर उठाती है पर आप मुझे ये सब क्यों बता रहे हैं अलग अलग जगहों से समझ लेना बहुत सरूरी होता है अगर हम सिर्फ एक जगह से समझ लें तो इससे हमारी सोच बड़ नहीं पाती दूसरों को समझना यानि दूसरे तत्वों को दूसरे देशों को इससे हमारा पूरी तरह विकास होता है चाचा इन चारो तत्वों की बाते सुनकर तुम मुझे अवतार की याद आ रही है अवतार में इतनी ताकत इसलिए होती है क्योंकि एक ही इंसान में ये चारो तत्व मौजूद होते हैं पर इससे तुम भी ताकतवर बन सकते हो अब देखो मैं तुम्हें जो तक्नीक सिखाने वाला हूँ वो मैंने वाटर बेंडरस को गौर से देख कर सीखी है अंग, मुझे यही अखरो तुम्हारे बैक में से मिले तुम्हें बुरा तो नहीं लगा ना? और वैसे भी अगर तुम्हें बुरा भी लगा हो तो भी तुम इतने डर पोखो कि तुम कुछ नहीं कर सकते मैं तुमसे एक बात कहूँ, मुझे बुरा नहीं लगा, मुझे मिलबाट कर खाने में खुश होती है जानते हो, तुम्हारी ये बात संकर काफी अच्छा लगा, क्योंकि मेरे पास अक रोड तोडने के लिए एक बढ़िया चीज है असल में बहतर होगा तुम्हें, ये एक बहुत ही पुरानी भिक्षो द्वारा बनाए गए लांधी, ये बहुत ही नाजुक चीज है, वैसे यह सिर्फ एखिया के लिए नाजुक चीज नहीं है, सब्जे सुनो एंग, क्या तुमने, मैं ध्यान लगा रहा हूँ, ये ज़रूरी है, सूरज ढूबने वाला है और सौका अभी तक नहीं आया, मुझे लगता है हमें उसे ढूनना चाहिए, हम आला गलाग उसे जल्दी ढून पाएंगे अच्छा, सुनो उपर वाले या नीचे वाले, जो भी इसका रखवाला है, अगर मैं इस हालाच से जिंदा बाहर निकला, तो मैं मतन खाना छोड़ दूँगा, और ताना कसना भी, ठीक है, अब मैं और क्या करूँ, मैंने अपनी पूरी पहचान ही दे दी, सौका, मतन और ताना कसने वाला लड़का, पर अब मैं सौका एक शाकाहरी और सीधी बात करने वाला लड़का बन जाओगा, सौधा, एंग, क्या बात है, तुमारे पास थोड़ा मतन है, सौका, तुम ठीक तो हो ना, रुको, रुको, इस तरह मेरी उंगलिया तो बहार आ जाएंगी, पर मैं अंदर का अंदर रह जाओंगा, मैं एय बेंडिंग करके तुम्हें निकाल लूँगा, एंग, माना कि तुम इसमें काफी नए हो, पर तुम अर्थ बेंडिंग करके मुझे बाहर क्यों नहीं निकालते, मुझे माफ करना, मैं नहीं कर सकता, अगर तुम नहीं कर सकते, तो फिर टॉफ को क्यों नहीं बुलाते मैं यह भी नहीं कर सकता नहीं कर सकते पर क्यों इसलिए क्योंकि ऐसा करके मुझे अच्छा नहीं लगेगा अच्छा नहीं लगेगा और मैं इस तरह अठका हुआ हूँ वह अच्छा लग रहा है तुम्हें नहीं सौका यह अध्बें यहां कितना प्यारा नाम है इस एक दात वाले जंगली हिरन के बच्चे का यह एक दात वाला जंगली हिरन नहीं लगता यह तब पता चलेगा जब इसके बड़े दात और सींग उख जाएंगे यहां क्या कर रहे हो मेरे दोस्त तुम्हारी माग हो गई है वाटर बेंडर्स का मतलब उर्जा के बाहाव से है एक वाटर बेंडर अपने बचाओ को अपना हथियार बनाता है दुश्मन की उर्जा को उसके खिलाफ इस्तेमाल करके हाँ और मैंने इस तकनीक को बिजली के द्वारा सीखा क्या आप मुझे बिजली की दिशा बदलना तुम्हारे शरीर में पेट ही उर्जा का केंदर होता है उसे उर्जा का सागर कहा जाता है जहां तक मेरी बात है तो ये एक मां सागर की तरह है पिर पेट से उर्जा की दिशा अपने दूसरे हाथ पर मोड़ दो पेट पर ये चक्कर जरूरी होता है कभी भी बिजली को काफी खतरनाक हो सकता है, अब तुम्हें इसे खुद करके देखना होगा, ताकि तुम्हें इसके बहाव का अहसास हो सके, इस तरह. क्या अपनी उर्जा पर ध्यान लगा रहे हो तुम्हें महसूस हो रहा है कैसे उर्जा अंदर, नीचे की तरफ, ऊपर, बाहर जा रही है जी चाचा लगता तो है चलो भी, तुम्हें बहाव को महसूस करना चाहिए बहुत खुब, तुम्हें आ गया बढ़िया, अब मैं असली बिजली को आजमा सकता हूँ क्या, पागल हो गया हो, बिजली खतरनाक होती है मुझे लगा इसलिए आप मुझे सिखा रहे हैं, वो भी इसलिए ताकि मैं खुद की रक्षा कर सकू हाँ, पर मैं तुम्हारे उपर बिजली नहीं फेकूँगा, समझे तुम, अगर तुम्हारी किस्मत अच्छी हुई तो तुम्हें कभी इस तक्नीक का इस्तेमाल नहीं करना पड़ेगा अगर आप मेरी मदद नहीं करेंगे तो मैं अपनी मदद खुद कर लूँगा लीजिये, हमें आपका बच्चा मिल गया देखा, हमारी आपसे कोई दुश्मनी नहीं है, हम आपके दोस्त हैं आंग ये ठीक नहीं है, तुम्हें मुझे यहां से बाहर निकलना होगा ये मेरे साथ क्या हो रहा है, सुनो आंग, तुम्हें आथ बेंडिंग करके मुझे यहां से बाहर निकलना ही होगा, और कोई चारा नहीं है अब क्या करूँ वू हू, यहां देखो मुझे वापस अकेला मत छोड़ना, मैं छोड़ूंगा तुम यहां क्या कर रही हो? बस मजा ले रही हूँ क्या मतलब तुम यहाँ पहरे से बैठी हो ऐसा ही समझो तो तुमने कुछ किया क्यों नहीं सौका मुसीबत में था मैं मुसीबत में था तुम उसे बाहर निकाल कर हम दोनों की मदद कर सकती थी शायद मैंने ये बात सूची नहीं बहुत हो गया मुझे मेरी लाटी वापस चाहिए उसे अभी करो क्या ओर्थ बेंडिंग नाजू पैर तुम एक जंगली जानवर के सामने बहादुरी से डटे रहे और इससे बढ़िया बात है कि तुम मेरे सामने भी डटे रहे मतलब तुम सीख गये पर चलो करो तुमने कर दिखाया तुम एक ओर्थ बेंडर हो मुझे यकीन नहीं होता जरा देखो तो ये पल वाकी बहुत ज्यादा भावोख है अब क्या तुम लोग मुझे यहां से बाहर निकाल सकते हो ताकि मैं तुम दोनों से गले मिलकर ये पल बाट सकू हाँ बिलकुल सौका तर सौका तुम कहां थे इतने वक्से मैं उस गड़े में था मैं नहीं जानता था कि मैं जिऊंगा या मरूंगा अपने हालात से मैंने एक ज़रूरी बात सीखी और वो ये है कि कटारा देखो मैं क्या कर सकता हूँ तुम ने कर दिखाया मुझे तुम पर यकीन था तुम ने उसे अलग तरीके से समझाया है ना हाँ और काम बन गया आपा आपा मैं और बन कर सकता हूँ सबसे एहम बात है कि शाररिक और मांचिक तोर पर हमेशा डटे रहना मुझे हमेशा तुम्हारी ज्यात्नी का शिकार होना पड़ा है और मैं उसे सेट कर सकता हूँ और अब मैं वो तुम्हें वापस करता हूँ अब चलो करको मुझ पर मुझ पर रहेम क्यों खा रहे हो तो नीचे क्या है बहुत सारे जीव असल में नीचे कहीं सारे श्ष पता है तुम नीचे देख सकती हो पर मजा किरकिरा मत करो अब ये देखो देखा मैं क्या तालमेल बिठा रहा हूँ तालमेल हाँ ऐसे ला ली ला माना ये बढ़िया है पर हमारे पास करने को और ज़रूरी काम है हमें आगे क्या सोचना है वो तो हम हमेशा करते हैं पर अब हमें कुछ दिन चुट्टी लेनी चाहिए ये चुट्टी लेने का वक्त नहीं है मैं चारो तत्वों में माहिर होने की कोशिश कर रहा हूँ मैं हर वक्त टॉफ और कटारा के साथ प्रशिक्षन करता हूँ मैं बहुत कड़ी महनत कर रहा हूँ हाँ और खाली वक्त में थोड़ी मस्ती कर ली तो क्या हुआ अगर तुम चारो तत्वों में माहिर हो जाओ तो क्या होगा हमारे पास अगनी देश का कोई नक्षा भी तो नहीं है क्या हम पश्चिम में जाते रहें जब तक अगनी देवता के घर ना पहुंचे दर्वाजा खोलो नमस्ते अगनी देवता घर पर कोई है हम ऐसा नहीं करेंगे इस लड़ाई को जीतने के लिए दिमाग का इस्तमाल करना होगा ठीक है पहले अपनी चुट्टी मना ले और फिर हम चलकर सौका का दिमाग धूने तुम्हारी बारी कटारा तो बताओ चुट्टी के लिए कहा जाना जाओगी क्यों न हम कोरे से ढखे रेगुस्तान में जाएं लगता है वहां काफी मजा आएगा मैं वहां जा चुका हूँ वहां एक शांदार बरफीला टीला है और मैं हर चीज को शांदार नहीं कहता पर यह कुद्रत का करिश्मा है मुझे लगता है मेरे जाने के बाद काफी कुछ बदल गया है मुझे एक आम दो आगे का कदम सोचने से पहले बैतर होगा कि हम लजीज भलो का रस पीले ताकि दिमाग को ठंडग मिले हमें एक मिलेगा माप कीजे मैं साफ कर दूंगा तुम वाकई कमाल के हो शुक्रिया कैसा लगा एर बेंडिंग में माहर वो भी मेरे सामने मैं प्रोफेसर जैंग हूँ बासिंग विश्व विद्याले के मनो विज्यानिक विभाग का प्रमुख अब बताओ तुमारा नाता कौन से हवा के मंदिर से है दक्षणी हवा का मंदिर क्या बात है अब जरा बताओ कि वहां रहने वालों की मुख्य उपजाओ भसल कौन सी है मेरे खयाल से शायद वो चावल था सुनकर वाकई अच्छा लगा इसे किताब में डालना ही होगा तो प्रोफेसर आपने कई जगों का सफर किया होगा क्या आपके पास सही नक्षा है मेरा वाला पुराना हो गया है बिल्कुल इसमें तो अगनी देश नहीं है किसी के पास उस जगह का सही नक्षा नहीं है आपने रेगस्तान में काफी सफर किया है पर इसका कोई फाइदा नहीं हुआ, मुझे सारी सल्तनत में सिर्फ खोई हुई सब्यताय मेली, पर मुझे अब तक वो खाज जिगे बिल्कुल नहीं मिली है, वांग शी टांग का किताब घर, यकीन नहीं होता, आप इतने साल रेकिस्ताद में बस किसी का किताब घर दूने क यह किताब घर सोने से भी ज्यादा कीमती है, प्यारी बच्ची, कहा जाता है उसमें ज्ञान का सागर भरा हुआ है, और ज्ञान अनमोल होता है, सागर वो भी ज्ञान का, तुमने सही कहा, कहानियों के मुताबक इस किताब घर को ज्ञानी आत्मा वांग शी टॉंग अपने सही कहा, वो काफी मददगार थे, वांग शी टॉंग और उनके ज्ञानी साथियों ने सारी दुनिया से किताबे इकठी की और उन्हें इस जगह पर रख दी, ताकि इनसान का इन किताबों को पढ़ने से फाइदा हो सके, अगर इस जगह पर सारी दुनिया की किताबे हैं, तो अगनी देश की जानकारी भी होगी, जैसे की एक नक्षा, मैं नहीं जानता, पर अगर ऐसी कोई चीज है, तो वो जरूर वांग शी टॉंग के किताब घर में होगी, तो ठीक है, एंग, तो अब मेरी बारी है, मैं अपनी छुट्टिया बिताओंगा, किताब घर में, सीमोन रेगिस्तान में कई बार सफर किया, और हमेशा मर्ते मर्ते बच गया, शायद उस रेगिस्तान को पार करना नामुम्किन है, प्रफेसर, आप उड़ते हुए आपा को देखना चाहेंगे, उड़ता जंगली जानवर, तुम्हारे पास वाक़ी वो है, रेद के रक्ष को जानवर से दूर हटो, तो बता उड़ते जानवर, तुम अपनी प्रजादी के आकरी जीव हो, क्या बात है, काश में उसकी जबान बोल पाता है, फिर मैं उसकी जबान से उसकी कहानिया सुनता, चुप हो जाओ तुम, वा, यहां ऐसी जगे को डूढ़ना मुश्किल नहीं होगा, क्या यह वाक़ी वो जगा है, कुछ लोग कहते हैं नहीं है, आप यह पहले नहीं बता सकते थे, वो रही जगा, तुम लोग भी यही कहोगे, जब वो तुम्हें दिखाई देगी, हमें इतनी बड़ी इमारत को देखने में मुश्किल नहीं होनी चाहिए, वो देखो, वा नीचे क्या है, भूल जाओ, यह वो जगा नहीं है, जिसे हम ढून रहे हैं, इस तस्वीर में बनाए गई इमारत विशाल है, आखिर वो किस तरह का जानवर है, लगता है वो उन ग्यानी जानवरों में से एक होगा, वो किताब घर ज़रूर यहीं कहीं होगा, नहीं, इसके मुताबिक यहीं वो किताब घर है, देखो, यह पूरी तरह धस चुका है, किताब घर धस गया है, मेरी सारी मेनट पर रेथ पड़ गई है, वक्त है, रेथ हटाने का, असल में आपको इसके जरूरत नहीं पड़ेगी, इसलिए क्योंकि अंदर का हिस्सा बिलकुल ठीक लगता है, और वो बहुत बड़ा है, वो लोमडी जिस तरह से खिर्की से चड़ कर गई, हमें भी उसी तरह अंदर जाना होगा, बहतर होगा, मैं यही रहकर इंतजार करूँ, क्यों तुम्हें किताब घर अच्छे नहीं लगते, मेरे पास पहले बहुत किताबे थी, सच कहूं तो मुझे कुछ भी समझ में नहीं आता है, ठीक हाँ, माफ करना, अगर उनके पास सुनने के लिए कुछ है तो मुझे ज़रूर बताना, मैं तुम्हें के नीचे वापस कभी नहीं लेकर जाओंगा, तुम यही टौफ के साथ रहो तुम्हें के साथ रहो क्या हुआ यह आलिशान है, उस आत्मा ने इस जगह को बनाने में काफी मैनत की है, जरा उन खूबसूरत मिनारों को तो देखो, हस क्यों रहे हो, कुछ नहीं, बस ऐसे हसी आगई, अब फिर ठीक है, अरे वा, इन खंबा पर जिस तरह पत्थरों से नकाशी की गई है, वह वाकई काबिले तारीफ है, और अच्छी है, जानता हूं, तुम वापीशे हो, कैसे हो, मैं बास सिंग से विश्व विद्धाले के मनो विज्ञान विभाग का प्रमुक प्रोफिसर जाइव हूं, जहां से आये थे, वहीं चले जाओ, वरना तुम खुद इंदिल्चस्प विशरी बन जाओगे, क्या तुम वो आत्म हो जिसने इस किताब घर को बनाया था? मिलकुल, मैं वॉंग शी टॉंग हूँ, जो दस हजार से जादा चीज़े जानता है, और तुम इंसान हो, जिनकी यहां पर कोई जरूरत नहीं है, चले जाओ. आप इंसानों के खिलाफ क्यों है? हम, इंसान का एक ही मतलब है, कि वो एक दूसरे से कैसे आगे निकल पाए, जैसे कि वो फायर बेंडर, जो सालों पहले इस जगे पर आया था, अपने दुश्मन को बर्बाद करने के मकसद से, तो तो लोग किसे बर्बाद करना चाहते हो? क्या? नई-नई-नई-नई-नई, कोई बर्बाद ही नहीं, हम ये सब नहीं करते. फिर तुम यहां क्या करने आये हो? इसलिए, ताकि हमें कोई ज्ञान मिले हैं. अगर तुम पुरानी भटकती आकमा से जूट बोलना चाहते हो, वो तो उसे तरह अच्छी तरह से बोलो. मैं जूट नहीं बोल रहा, मैं अवतार के साथ आया हूँ, आप उसी के मुझसे सुन लीजे, वो कभी जूट नहीं बोलता. ओ, ये बिल्कुल ठीक कह रहा है. हम आपके ज्ञान का गलत इस्तमाल नहीं करेंगे, भली आत्मा, वादा करता हूँ. तो ठीक है, मैं तुम्हें अपने ज्ञान के भंडा को देखने दूगा, पर एक शर्थ पर, ज्ञान को पाने के लिए, तुम सभी को यहाँ पर कुछ योगदान देना होगा. अपने किताब घर के लिए इस ग्रंद को भेट समझिए. पहला संस का रंग, बहुत अच्छे. मेरी पास एक पुराना वाटर बेंडिंग कागज है. शब्दों को लिखने का तरीका वाकरी बढ़िए है. हाँ, कुछ याद आया. मैंने इसे कबूल किया. ओ, महानात्मा, जरा इसे देखिए. ठड़ा. ये एक खास गाट है, जिसे समझदारी से बनाया है. तुम इतने समझदार तो नहीं लगते. किताब घर में जा सकते हो. मैं सिर्फ समझदार नहीं चतुर भी हूँ. तो आ. तुम्हें आग पसंद है? वैसे मुझे उस जमीन पर मजा नहीं आता, जहां मैं देखना बाऊं. वैसे मैं उस तरह नहीं देखती, जिस तरह तुम देखते हो. मैं समीन के थधराहट महसूस करके उसे देखती हूँ. पर ये जमीन इतनी धीली और इतनी मुलायम है, कि सब कुछ काफी दुनला दुनला सा लगता है. हाँ, आप दुनले में भी थोड़ा दिखाई देता है. जरा इन अजीब से जीवों को तो देखो. मुझे कोई शौक नहीं है. एंग, जानते हैं तुम पिछली जन्व में बाया हाथ इस्तमाल करते थे? मैं हमेशा से जानता था, मैं खास हूँ. अगनी देश के इतिहास का सबसे काला दिन. उपर इसके अलावा और कुछ भी नहीं लिखा है. शौक आकर तुम कहा जा रहे हो? मैं जाना चाहता हूँ कि अगनी देश के सबसे काले दिन में क्या हुआ था? शायद इससे पता चल सकता है. अगनी देश के बारे में जानकारी जरूर ये ही होगी. फायर बेंजल्स, उन्होंने अगनी देश के बारे में सारी जानकारी तबाह कर दी. ये बात अच्छी नहीं है. जब भी मैं अगनी देश के करीब पहुचने की कोशिश करता हूँ, तो मानो हमारी बीच का फासला बढ़ जाता है। मुझे जानना है कि सबसे काले दिन पर क्या हुआ था। कैसे हूँ? अजीब लोम्री जैसे दिखने वाले? शायद ये तुम्हें कई ले जाना चाहता है। अच्छा? ठीक है, मैं उसके पीछे जरूर जाओंगा। ये कमरा तो वाकई कमाल का है, क्या खुबसूरत बनाया है, ये तारा घर है, जहां ग्रयाओं की स्थितिका पता चलता है। अब माना ये खुबसूरत है और इसे हमें क्या मदद मिलेगी। शायद ये चक्रत तारीक और वक्त बताते हूं। सौका उस कागस में लिखी तारीक इसमें डाल कर देखो। श। चुप रहो कटारा, उस लोमडी के सामने नहीं, वो उस उल्लू के साथ है। सौका तुम्हारी जितनी तारीक करूं कम है। तुम्हें छुट्टी बताने के क्या बढ़िया जगह चुनी है। अड़ी ये क्या? सुरज को क्या हो गया? मुझे लगता ये खराब हो गया है। ये खराब नहीं हुआ। सूरज चांट के पीछे है, ये तो सूर्य ग्राइण है। अब मैं समझा अगनी देश के सबसे काले दिन का मतलब क्या है। मैं समझ गया, दोस्तों उस दिन जरू कुछ बुरा हुआ होगा, मैं नहीं जानता क्या पर एक बात मैं जरूर जानता हूँ, सूर्य ग्रहन के दौरान फायर बेंडर्स अपनी शक्ति खो देते हैं, मुझे माफ करना, पिल्कुछ सही कहा, सरा सोचो, उत्री धुरूफ पर चंद्रग्रहन के दौरान वाटरबेंडर्स को कुछ ऐसा ही हुआ था, मदद के लिए तुम्हारा शुक्रिया, हमें ये जानकारी बासिंग से में पृत्वी सल्तनत के राजा को देनी होगी, हम अकली गरहन का इंतजार करेंगे, और अगनी देश पर तभी अमला करेंगे, क्योंकि वो हम पर कुछ न जानका बुरे कामों के लिए इस्तमाल करना चाहते थे, तुम समझते नहीं हो, अगनी देश बासि हमेशा बुरे काम करते हैं, उन्होंने तुम्हारे किताब घर को भी नहीं छोड़ा, वो तभाई के अलावा और कुछ नहीं करना चाहते, हमें ये जानकारी हर हाल में चाह और अब मैं जिस से प्यार करता हूँ, उसे बचाऊंगा, ये आप क्या करें? मैं अपना घ्यान वापस ले रहा हूँ, अब कोई इसका गलत इस्तमाल नहीं करेगा, इमारत धर्च रही है, हमें यहां से बाहर निकलना होगा, मैं इस बात की इजाज़त नहीं दे सकता, क्य मैं पहले ही कहा, मुझे चिपकर सोना पसंद नहीं है, आओ, वो धस रहे है, किताव कर धस रहा है, में, महान ज्ञानी आत्मा, मैं आपसे भीग मांगता हूँ, आप अपने इस ग्earन giàन के भंडार को तबामत कीजिए, इसे सभार कर रखिे, हमें वापन सतय पर पहुंचना होगा सोका चलो चले कटारा पर हम ये बात नहीं जानते कि अगला ग्रहन कब होगा बेवकूफ मत बनो हम बात में पता लगा लेंगे नहीं लगा पाएंगे अगर यहां से निकल गए तो यह जानकारी कभी नहीं मिलेगी आइंग तुम मेरे साथ चलो बुझे तुमारी ज़रूरत है कचारा तुम मोमो को लेकर यहां से चली जाओ जाओ चली कदा पाता अब तुम्हे क्या हुआ कौन है वहां हम यह क्यों कर रहे हैं क्यूंकि अगर यह चकर हमें अथीत के घ्रहन के बारे में बताता है तो शायद मैं अगले घ्रहन के बारे में पता लगा पाऊंगा पर हर दिन को देखना ना मुम्किन है उसकी ज़रूरत नहीं है हमें बस वो तारीक देखनी है, जिस से पहले सूजिस धूम के तू आने वाला है, क्योंकि उसके बाद, खेर, उसके बारे मैं ना सुचे तो ठीक है चलो दिख जाओ, ग्रेहन मिल गया, सूर्य ग्रहण, बस ये कुछी महीनों के बाद है, बहुत खूब, चलो आन्ग, बासिंग से चलें मुझे इसे छोटने पर मशबूर मत करो नहीं, दसना बंद करो नहीं माफ कर दो, आपा कर राद की पार ये बार्म आपा मुझे बार्म ए ठेल गया उन्ग, लिए्ट बारे जीओ कर तो भ्रहण पाँ तुम्हारी वाटरबेंडिंग यहां कुछ खास असर नहीं कर पाएगी मैं कई वाटरबेंडिंग जानता हूँ जाने तक्षिनी तरीका बल्कि पंक फेलाने का तरीका भी इसे कहते हैं सौका का तरीका इसे जान लो रुको प्रोफेसर जल्दी चले मैं यहां से नहीं जाओंगा बिल्कुल नहीं मैं इस जगह को काफी वक्त से डून रहा हूं सारी दुनिया में इससे ज्यादा ग्यान का भंडार और कहीं नहीं है मैं यहां हमेशा हमेशा के लिए रह सकता हूँ चल्दी चलो सूर्य ग्रहन आने वाला है अब देखना अगनी देश की खैर नहीं आपा कहा है तुमने उन्हें आपा को कैसे ले जाने दिया उन्हें रोका क्यों नहीं कैसे रोकती उस तो घर धस रहा था तुम लग उसके अंदर भसे हुए थे और अगर मैं होता तो कुछ भी करके उसे बचा लेता मैं रेट में धरतराट मैसूस नहीं कर सकती ठीहें सारे साइट बेंदर्स थे और मेरे पास वक्त नहीं था तुम्हें आपा की परवा नहीं थी तुम उससे नफरत करती थी तुम जाती थी वह चला जाए एंग बस करो तुम जानते हो कि टॉप ने पूरी कोशिश की इसने हमारी जान बचाई अब हमारी जिंदगिया कौन बचाएगा हम यहां से कभी नहीं निकल पाएंगे तुम लोगों को बस एक ही चीज़ की परवा है वह खुद की तुम्हें इस बात के परवा नहीं के आपा ठीक है या नहीं हम सबको परवा है और ये बहस करने का वाक नहीं है मैं आपा को ढूरने जा रहा हूँ एंग सुनो तो हमें चलते रहना चाहिए सिर्फ हमीं लोगों को सुर्यक रहन के बारे में पता है और हमें ये जानकारी बासिंग से तक पहुँचानी होगी अगर हम उस विशाल उलू को खोजें तो क्या वो हमें बाहर छुड़ देगा हमें आरम करना चाहिए नहीं जुको मेरी खातिर रुकने की जरूरत नहीं अप्चा हुआ करनल मंकी आपको देखकर बहुत खुशी हुई अगर हमें देखकर तुम्हें खुशी हुई इसका मतलब पश्चिम के ड्रैगन में अब वो बात नहीं रही आप इन लोगों को जानते हैं बेलकुल बेटा करनल मंकी और जंगली गैंडों के नाम कई कहानिया हैं हर कोई अलग तरह के हथ्यारों से लड़ने में माहिर है और ये लोग गाने बजाने में भी काफी काबिल है हम किसी का दिल बैदाने नहीं आये हैं हम यहां भगोडों को पकड़ने के लिए आये हैं उससे पहले आप चाय पिएंगे मैं तो पीना चाहूंगा आप क्या कहते हैं काची मैं आपके लिए एक मसालेदार चाय बनाऊँगा आप पिएंगे ना बहुत हो गई बाते इन्हें गिरफतार कर लो प्राने दोस्तों से मिलकर खुशी हुई बस फर्क इतना है कि उनकी दोस्ती में प्यार कम और नफरत ज्यादा थी क्या तुम देखकर नहीं चल सकते हैं नहीं भूल गया था अब चलो भी हमें साथ रहना होगा अगर मुझे इसी तरह पसीना आता रहा तो चिपकना मुश्किल नहीं होगा तुम हिए थोड़ा पानी मिलेगा ठीक है पर हमें से ज्यादा इस्तेमाल नहीं करना है हम तुम्हारा बेंडिंग वाला पानी पी रहें ना तुमने इसे उस दलदल वाले पर इस्तमाल किया था इसका स्वात दल्दल जैसा है कोई चारा नहीं हमारे पास सर्फ यहीं है है नहीं था देखो सौकार रुको तुम्हें अंचान पॉदों को नहीं चकना चाहिए इसके अंदर पानी भरा हुआ है मुझे नहीं लगता खुद पी कर देखो इससे तुम्हारी प्यास वाकरी बुच जाएगी क्याक्टिस का शर्मत प्यों मेरी यास बुच गई तुम्हारी भी बुच जाएगी सब की बुच जाएगी ठीक है तुम ये काफी पी चुके हो टॉफ को आग किसने लगाई मैं भी क्याक्टिस का पानी पी सकती हूँ मुझे नहीं लगता ऐसा करना ठीक होगा अब चलो हमें आंक को ढूनना है हम इस गहरे समुदर के बीच में कैसे पहुंचे अपा आपा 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 नही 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 वो हे चाओ वो हे चाओ क्या है वो हे चाओ वो एक विशाल गोवी का फूल है मेरे मूह में तो पानी आ रहा है चलो अब आगे बढ़ो उमीद करो क्यांग ठीक हो गोवी के फूल बड़े अच्छे अच्छे गोवी के फूल हाँ एक नंगे पैर चलने वाली अंधी लड़की और उसके कुछ दोस कुछ दिन पहले यहां से गुजरे जरूर थे क्या तुम हमें यह बता सकते हो कि वो आखिर कहां गए होंगे दिमाग चल नहीं रहा है और हाथ में कुछ खुजली भी हो रही है मेरे हाथ में भी खुजली हो रही है तुमारी खुजली मिटाने के लिए वो रेकिस्तान की तरफ गए थे और मुझे नहीं लगता कि वो बच्चे अब तक जिन्दा बच्चे होंगे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता वो जिन्दा मिले या मुर्दा नहीं ऐसा नहीं है मुझे यकीन है उसके पिता को वो जिन्दा ही चाहिए जरत देखो अगनी देश को इनकी तलाश है तो? तो क्या हमारी किस्मत खुलने वाली है? मैं जानती हूँ एंग, तुम मुझे दोर से गुजर रहे हो पर हमें यहां से बाहर निकलना ही होगा क्या फर्क पड़ता है? हम आपा के बिना मर जाएंगे, तुम भी जानती हो हम मत मधारो एंग, हम साथ मिलकर ये काम करें तो ये हो सकता है, है ना टॉफ जहां तक मुझे मैसूस होता है, हम गहरी रेत में फसे हुए हैं, मैं कुछ निकल पाऊंगी सौका, बासिंग से को ढूणने की तुम्हारे पास कोई तर्कीब है? क्यों ना हम चक्कर काड़ते पंचियों से पूछें? हमें यहां से निकलना है और हम यह साथ मिलकर करेंगे चलो उठो, सब लोग हाथ पकड़ लो, हम यह कर सकते हैं, हमें करना ही होगा लगता है अब हमें यहीं रुप जाना चाहिए क्यों तुम्हारे पास थोड़ा पानी है? बस इतना ही बचा हुआ है, सब लोग थोड़ा थोड़ा पी सकते हैं बोबो नहीं, तुमने सब को मार डाला नहीं, उसने नहीं मारा ओ, वाँ, बेंडिंग सौका, मुझे वो किताब दो, जो तुम घर से लाए थे क्या, मेरे पास कोई किताब नहीं है, तुम्हें यह किसने बताया? वो तुम थे, तुमने मेरी चुगली की सौका, मैं वहीं थी इनसे कुछ नहीं होगा, उनमें से कोई हमेंने बताएगा आपा कहा है हाँ, पर हम पता लगा सकते हैं कि बासिंग से किस तरफ है हम कारों की मदद से दिशा जान सकते हैं रात में जब मौसम ठंडा होगा तब हम सफर करेंगे और दिन में आराम करेंगे तुम सब कुछ दीर आराम कर लो, हम चंद घंटों बाद सफर शुरू करेंगे यहां कोई हमारी मदद नहीं करेगा, यह लोग बस अमीर सेलानी लगते हैं हम भी लगते हैं, आ, यह काफी दिल्चस्प है, लगता है हमें एक दोस्त मिल गया आप यहां पाईशो की बाजी खिलने के लिए आए हैं? मुझे नहीं लगता कि मैं कोई बुरा काम कर रहा हूँ चलो उन्हें पकड़ ले यह जगे लालची लोगों से भरी हुई है, अगर उन्हें यह पता चला कि हम इनाम के लिए यहां आए हैं तो हो सकता है हमें अपनी रकम जीतने के लिए उन सब से लड़ना पड़े सबर करो क्या मैं यह खेल सकता हूँ? पहली चाल हमेशा महमान चलता है तो आप सफीद कमल के महरे को खोलना पसंद करते हैं वैसे अब ज्यादा लोग इस पुराने तरीके को नहीं आजमाते जो आजमाते हैं वो हमेशा एक दोस्त को पाते हैं तो फिर शुरू करते हैं स्वागत है भाई सफेद कमल अपनी बाहें उनके लिए पहलाता है जो की अपने राज जानते हैं समझ नहीं आता आप दोनों आखिर क्या बाते कर रहे हो मैंने तुम से कहा था ना कि मैं कोई बुरा काम करने नहीं जा रहा मैं सारी रात इनकी बगबग नहीं सुन सकता खेल खत्म तुम दोनों भुगोडे मेरे साथ चलो मैं जानता था तुम दोनों मजरिम हो जिनके उपर एक भारी नाम लगा हुआ है आपने कहा था यह हमारी मदद करेगा जरूर करेगा देखते जाओ तुम्हें लगता है तो मैंने पकड़कर सारा सोना हद्या लोगे सोना? चलो वापस चले चलो उठो हमें जाना है कल मेरे मुझा स्वाद मिट्टी जैसा था पर आज रेद जैसा लग रहा है मैं नहीं जानती थी मिट्टी रेद से बहतर है मैं जाग रहा हूँ मुझे नीम नहीं आई वैसे अगर इस रेद के समुन्दर से बाहर निकलना है तो हमें चलना चाहिए आपा आपा? मेरी प्यारी गधी मुझे उसके क्या जरुवत है मैंने तो उसकी शादी करवा दिया है वो सिर्फ एक बादल है रुको एक बादल? लो उपर उड़ो और उसके पानी को बेंट करके मेरे जोले में भर दो इसमें तो पानी की एक बून भी नहीं है मैं क्या करू अगर वो रेकिस्तानी बादल था? मुझसे जो है सकता था मैंने किया बागी लोग क्या कर रहे हैं? तुम क्या कर रही हो? सब को एक साथ रखने की कोशिश चलो अपना सफर शुरू करें, हमें इस तरफ जाना है लग गया, बिना देखे चलते जाने की आदत से मैं तंग आ चुकी हूँ और किस बेवकूफ ने रेकिस्तान के बीच एक नाव दफनाई हुई है एक नाव? मैंने उसे इतनी जोर से मारा कि मुझे उसकी थरतराट महसूस हुई यह तो एक ग्लाइडर है जो सैंड बेंडर्स इस्तमाल करते हैं और देखो इस पर एक दिशा सूचर भी लगा हुआ है मुझे यकीन है यह हमें यहाँ से निकाल लेगा एंग तुम हवा को बेंड करके यह नाव चला सकते हो हम यहाँ से निकल जाएंगे सफेद कमल संग के इतने उचे स्तर के सदस्य का स्वागत करने में हमें बहुत खुशी होती है एक क्रेंड मास्चर होने की हैस्यत से आपको बहुत सारी राज बता होंगे आपने पाईशो तो खेल लिया अब क्या आप उनों की सजावट करेंगे या कोई हमारी सच में मदद करेगा मेरे भतीजे की बातों पर ध्यान मत देना ये अभी भी बहुत नादान है और इसमें रहस से मैं देवताओं की बिलकुल समश नहीं है बाग पर दस्तक किस ने दी? उसी ने जिसने उसका फल खाया है और रहस से को चखा है अंदर सिर्फ सदस्त ही आ सकते हैं तुम बाहर रुको इस दिश्या सूचक का काटा मेरे कागस के मुताबिक उतर की तरफ निशाना नहीं कर रहा दिमाग पर बोज मढ डालो मेरी बैना मुझे यकीन है रेत में रहने वालों ने इस नाव को सोच समझकरी बनाया होगा दिश्या सूचक उसकी तरफ इशारा कर रहा है वो विशाल चटान वो जरूर रेगिस्तान का चुंब किया केंद्र होगा एक चटान वाँ चलो चले शायद हमें यहां और चटाने भी मिले काश हमें यहां कोई सैंड बंडा दूल जाए वाँ क्या बात है आखिरकार जमीन मिल गई लगता है कैक्टिस शर्वत का असर अब थोड़ा कम हो रहा है और देखो इसका स्वात तो बहुत ही घटिया है मैं धिला हो रहा हूँ पूरे दिन कैक्टिस शर्वत की वज़े से तुम्हारे होश ठिकाने नहीं थे और उसके बाद तुमने गुफा के दिवार पर चिपके हुई अजीब सी चीज को चाट लिया मुझे कुद्रत की हर चीज से लगाव है मुझे नहीं लगता ये कोई आम गुफा है इससे जरूर किसी चीज ने बनाया है हाँ इसका आकार तो देखो शायद मुझे कुछ आवाज आ रही है वो हमारी तरफ आ रहे है क्या करी हो यह पत्थर तो मेरी चटी मना देता माफ करना मैं उन्हें सिर्व जमीन पर मैसुस कर सकती हूँ इसे मैं संभालूंगा लगता है मेरा सिर्व भी थोड़ा भारी है हम यहां से निकलना होगा मेरे पास बेंट करने के लिए पानी नहीं है कि मुझे उसे बचाने जाना ही होगा अब चलो हमें नीचे जाना है कि टॉफ वहां पर पथर मारो अभी वा क्या निशाना था उसका निशाना लगा ना हाँ अब आगे चलो क्योंत्क कुचẳि कि वढ़ा ले धुफ या उसे निष्ट तुम्हारी बाही तरफ नुदू यहां क्या हो रहा है? आपकी बाचित खतम हो गई? सारे इंतिजाम हो गए हैं अब हम बासिंग से जा रहे हैं बास सिंग से हम प्रित्वी सल्तनत की राजधाने क्यों जा रहे हैं वहाँ शहर में शर्णार्थी भरे हुए हैं दो और बढ़ गए तो क्या फर्क पड़ेगा हम वहाँ आराम से छिप सकते हैं और सारी दुनिया में अगनी देश थे वो सबसे सुरक्षित जगा है मैं भी शहर तक नहीं पहुँच पाया था आप लोगों के पासपोर्ट मेरे पास हैं पर सडक पर दो लोग हैं जो आपको ढूंड रहे हैं इन दोनों को देखा है क्या? तुम हमारे इलाके में हमारे नाओ के साथ क्या कर रहे हो? इसे देखकर लगता है तुमने इसे महामी जाती से चुराई थी हमें ये रेगस्तान में दबी हुई मिली थी हम अफ्तार के साथ सफर कर रहे हैं हमारा भैसा चोड़ी हो गया और हमें बासिंग से पहुंचना है तुम सभी हमारे लोगों पर चोड़ी का इलजाम लगा रहे हो जबकि तुम खुद चुराई हुई नाव पर सफर कर रहे हो कभी किसी ने हमारे लोगों पर कोई इलजाम नहीं लगाया अगर ये जो कह रहे हैं वो सही है तो हमें इनकी मदद करनी चाहिए माफ करना पिताजी पेटे की आवाज जानी पैचानी लग रही है उसी ने आपा को चुराया था पक्का यकीन है मैं आवास कभी नहीं भूलती तुमने आपा को चुराया कहा है वो तुमने इसके साथ क्या किया ये जूट बोल रहे हैं चोड तो यही है कहां चुपाया है उसे ए सुनो, ये दोनों आदमी कहां है मैंने सुनाए ये तुमारी दुकान में चुपे है जैसा कि आपने देखा, हमारे अलावा यहां कोई नहीं है हम तुमारे खुपिया कमरे के बारे में जानते हैं उसी मार गिराओ सुनो, उस कमरे में सिरफ फूली है लगता है किसी के पास पाईशो के पूरे मुहरे नहीं है ये, चलो वापिस उस लड़की को ढूणने चले तुम मुझे बता दो बतना तुमने ये क्या कर दिया? अगिस्तान से निकलने में मदद करेंगे, हमसे जो पन पड़ता हम करेंगे घर झाले ये, हमसे। वोटर बेंडिंग धमाका ये वाँ प्राचीन आत्मा वाली पुस्तक घर का 5000 साल पुराना नक्षा अब इस पर पानी फिर गया माफ करना पता लगा है DID पता लगाया कौन से राषते से जाएंगे सुनो हम रेगिस्तान से अभी अभी बाहर निकल आra on a kitchen in the addition of fashion जोड़ता है और उसे सर्प गलिका आ जाता है पर क्या ये सबसे बढ़ी हा रास्ता है सिर्फ यही एक रास्ता है और आपा भी नहीं है नहीं तो हम उड़कर वहां पहुच जाते आपा की बात मत करो तुम सोच समझ कर बात नहीं कर सकते कटारा मैं जानता हूँ आपा को खोने पर पहले में मायूस जरूर था पर अब मेरा सारा ध्यान बासिंग से पहुचने में लगा हुआ है ताके मैं पृत्वी राजा को सूर्य ग्रहन के जानकारी दूँ ओ तो ठीक है खुशी है कि तुम्हें इसकी परवा है चलो बासिंग से चलते हैं और कोई सवाल नहीं कैसे हो मेरे शर्णार्थी दोस्तो तो आप लोग भी बासिंग से जा रहे हैं हाँ बिलकुल इससे पहले कि मेरी पत्नी बच्चे को जर्म दे हमें वहाँ पहुचना है अच्छा तो हम सर्ब गली से एक साथ साफर कर सकते हैं क्या का सर्ब गली उस खतरनाक रास्ते से मजबूरी में ही लोग गुजरते हैं खतरनाक रास्ता तुम्हारा जवाब नहीं सोका हमारी वाकई एक मजबूरी है तो मैं हमारे साथ चंद्रमा खाड़ी पर चलना वो बासिंग से पहुँचने का सबसे तेज रास्ता है और वो गुप्त है इसलिए अग्नीदेश को उसका पता नहीं चलेगा शांत नाव कि सवारी या खतरना गली यकीन नहीं होता कि अग्नीदेश ने कितने लोगों की जिन्दगियां तबा की है इन सब को एक बहतर जिन्दगी की तलाश है ये बासिंग से कि दिवारों के पीछे ही सुरक्षित रहेंगे किसे पता था कि आखिर इतने सालों बाद मैं उसी जगह पर वापस लोटूंगा जहां मुझे मुझे मूग की खानी पड़ी थी एक सैलानी बनकर नजरे घुमाईए हम सैलानी नहीं हैं हम यहां शरनार थी हैं उप गया हूं बासी खाना खाकर कंदगी में रात को साथ कर इस तरह की सिंदगी से तंग आ गया हूं मैं हम सब की तरह ही मेरा नाम जेट है और यह मेरे लंगोटिया यार स्मेलर भी और लॉंग शॉट है कैसे हो देखो मेरी बात सुनो जहास का कप्तान लजीज खाना खा रहा है और शरनार्थियों को सड़ा हुआ खाना मिल रहा है यह तो को इंसाफ नहीं हुआ वो किस तरह का लजीज खाना खा रहा है वैसा ही जो एक राजा खाता है तुम हमारे साथ कुछ अच्छा खाना ल तुमसे पहले कह चुकी हूं नाओ पर सब दिल जाना मना है तुम्हारी एक गोभी बासिंग से के पर्यावरण को हिला कर रख सकती है सुरक्षा कर्मियों यह क्या कर दिया मेरी कोभिया अगला अब बासिंग से जाने के लिए नाव की चार्टिक्टर देंगी पासपोर्ट दिखाओ कि किसी ने बताया नहीं हमें पासपोर्ट की जरूरत है आप जानती नहीं है यह कौन है यह अवतार है छोड़ो भी मैं दिन में 50 अवतारों को देखती हूं और जानते हो तुम उनसे कुछ ज्यादा खास नहीं और एक बात जान्वरों की मनाई है क्या मैं सुरक्षा कर्मियों को बुलाओं नहीं नहीं इसके जरूरत नहीं है अगला मैं इसे संबालती हूं मेरा नाम टॉफ भी फॉंग है और मुझे चारते किट चाहिए और उन्ने वाले सांड के सुनहरी मोहर बे फॉंग परिवार की मदद करना मेरे लिए फक्र की बात है आपको फक्र होना भी चाहिए जैसा कि कि आप देख रहे हैं मैं अंधी हूं और ये तीन आम लोग मेरा ख्याल रखते हैं पर ये जानवर ये मुझे रा दिखाता है वैसे आम तोर पर एक पासपोर्ट पर एक ही टिकेट मिलती है पर ये दस्तावेज इतना शांदार है कि इस पर आपको चाहर टिकेट मिलेंगे जैसो को जानती हूं ताना कसने वाले खुद को मजाक्य समझने वाले और हां तुम अफ्तार के साथ सफर कर रहे हो क्या मैं तुम्हें जानता हूं इसका मतलब तुम मुझे भूल गये शाय तुम्हें यह याद हो सूकी सूका तुम्हें देखकर बहुत खुशी हुई तुम पहले से कितनी अलग लग रही हो और ये नया लिबास क्यों वो खडू सौरत सभी को यही लिबास पहनने को कहती है और सूका तुम बिलकुल अलग लग लग रहे हो पहलवानी शुरू की यही कुछ 100-200 दंड किया करता हूँ मैं और कुछ खास नहीं क्या यहां ओर भी कियोशी योद्धा है हाँ है तुम्हारे जाने के बाद हम लोगों की मदद करना चाहते थे हमने कुछ शरनार्थियों की मदद की और तब से हम यही है कैसे हूं मुमू तुम्हें भी देखकर बात खुशी हुई तो बताओ तुम नाओ की टिकते क्यों ले रहे हो जबकि तुम आपा पर बैठकर वहां जा सकते हो आपक हो गया है उमीद करते हैं वो बासिंग से में होगा यह सुनकर मुझे दुख हुआ वैसे आंग तुम ठीक तो हो ना मैं बिल्कुल ठीक हूं सब लोग मेरी फिकर करना बन करेंगे आफ़तार आई आपको हमारी मदद करनी होगी किसी ने हमारा सारा सामान चुरा लिया हमारी टिक्टे हमारा पासपोर्ट सब कद चला गया मैं आपके लिए उस महिला से बात करूँगा पासपोर्ट नहीं तो पर वो मा बनने वाली है और उनका सारा सावन चोरी हो गया है आपको मदद करनी चाहिए कोई मदद नहीं अगर मैं इसी तरह सबको टिकेट बाटती रही तो कानून की धज्जिया उड़ जाएंगी और तुम जानते हो इसका क्या मतलब है कोई अनुशासन नहीं हम उने और अब हम सर्व गली से जा रहे हैं तुम्हें शिकायत करने के अलवा और कुछ नहीं आता किया मैं भी आ रही हूं तुम्हें लगता है यह करना ठीक होगा मुझे लगा कि तुम चाहते हो कि मैं आउँ चाहता तो हूँ पर पर क्या नहीं खुशिये तुम साथ चल रही हो क्या यही सर्प कलिए मुझे लगा था यह थोड़ी टेड़ी मेड़ी होगी एक सर्प की तरह शायद इसका नाम गलत रखा है इस लिखावत को देखो बहुत अजीब है आखिर लिखा क्या है लिखा है उमीद करना छोड़ दो उमीद को कैसे छोड़ दे हमारे पास सिर्फ य इसलिए शायद हमें उसे छोड़ देना चाहिए एंग तुम यह क्या कह रहे हो उमीद हमें बासिंग से नहीं पहुंचाने वाली ना ही आपा को ढूनने वाली है हमें अपना ध्या निजबात पर लगाना होगा कि हमें फिलहार क्या करना है और वो है इस रास्ते से गुजर ठीक है शायर तुम ठीक कह रहे हो पश्यमी नदी पर अगनी देश का नियंत्रण है सुनने में आ रहे हैं कि वो दूसरी तरफ कुछ बढ़ा कर रहे हैं और वो नहीं चाहते कि किसी और को यह पता चले बाल बाल बच गया उन्होंने हमें देख लिया चलो भागो सूखी क्या तुम ठीक हो तुमें ज्यादा संभल कर रहना चाहिए चलो मेरी जान बचाने का शुक्रिया ठोफ अरे कोई बात नहीं सूखी तुम्हें वहां नहीं सोना चाहिए पता नहीं यह जमीन पिती बच्ची नहीं हूँ हाँ ठीका ठीका मैं जानता हूं तुम अपना ख्याल खुद रख सकती हो मुझे लगा यहां एक मकड़ी है पर यहां तो कुछ भी नहीं है हुआ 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 है कि पहरेदार आरे है कि अगरे देखो आपको याद करना ठीक है पर तुम्हें हो क्या गया है रेकस्तान में तुम्हें सिर्फ उसे डूने की परवा थी और अब लगता है तुम्हें उसके बिल्कुल परवा नहीं है तुम्हें पता है मुझे वहां क्या हुआ था आपको खोने पर मैं इतना गुसे में था कि अपने आपसे बाहर हो गया था मुझे उस बरताव से चिड़ाती है पर अब तो तुम कुछ भी मैसूस नहीं करना चाते हो चानती हूँ कभी-कभी उमीद करने से चोड़ पहुँचती है और परवा करने से और चोड़ पहुँचती है पर तुम उसे वादा करो कि तुम परवा करना चोड़ोगे नहीं चलो यहां आओ मुझे राय देने के लिए शुक्रिया कटारा आज चान कितना खुबसूरत है हाँ वो तो है देखो मैं जानती हूँ तुम्हें मेरी परवाह है पर मैं अपना ख्याल रख सकती हूँ ये मैं भी जानता हूँ फिर तुम मेरी इतनी फिक्र क्यों कर रहे हो जिसकी परवा करते हैं उसे खोने पर बुरा लगता है उत्तरी दुरूव पर मैं किसी अपने को बचा नहीं पाया मैं नहीं चाहता कि आगे भी कुछ ऐसा हो मैंने भी किसी अपने को खोया था, वो मरा नहीं था, वो चला गया था, मुझे उसे जानने के लिए सिर्फ कुछ दिन मिले थे, पर वो सुन्दर, बहादूर और मजा किया था वो आखिर है कौन, और क्या वो मुझसे लंबा है? नहीं, तुम्हारे जितना ही है मुझसे बहतर दिखता है अरे वो तुम ही हो बुद्धू ओ ये ठीक नहीं है मुझे माफ कर देना नहीं, माफी मत मांगो तो, स्मेलर पी, एक जवान लड़के का बहुत ही अजीब नाम है इसलिए क्योंके मैं लड़का नहीं हूँ, मैं लड़की हूँ तो, ये बात है, एक खुबसूरत लड़की का खुबसूरत नाम है समझ गई, तुम सही हो, अगर मुझे खुद पर यकीन है तो कोई क्या सोचता है, मुझे उसकी परवा नहीं शुक्रिया, लांगशाथ साथियों, मैंने सुना है, लोग बासिंग से में रोज ऐसा ही खाना खाते है मैं वहाँ की विशाल दिवार देखने के लिए बेताब हूँ वो वाकई बहतरीन नजारा है तो आप वहाँ पहले गए हैं? हाँ, पर तब हालात कुछ और ही थे मैं अतित की वो चीज याद नहीं रखता जिससे मुझे शर्माती है तभी तो मैं बासिंग से जा रहा हूँ एक नई शर्मात के लिए दूसरा मौका वाकई काफी समस्दार हो मुझे लगता है अगर लोग चाहें तो अपनी जिंदगी बदल सकते हैं मैं दूसरे मौकों पर यकीन करता हूँ सब एक के पीछे खड़े रहो एंग मेरी मदद करो वो चीज क्या है हाँ अब समझा की से सर्वकली क्यूं कहते हैं सुकी तुम समुदरी शैतानों के बारे में जाती हो चलो भगाओ इसे मैं समुंदर के पास रहती हूँ इसका मतलब ये नहीं कि मुझे उन्हें भगाना आता है ओ महान और ताकतवर समुदरी साफ हमारी तरफ से ये लजीज भेट कुबूल कीजिए शुक्रिया सोका मैं उसका ध्यान भटकाता हूँ कटारा सबको दूसरे और ने जाब तौफ आके बढ़ो ये सिर्फ बर्फ है नहीं नहीं मैं इस छोटे से टाबू बरी ठीक ठाकू सोगा मैं आ रही हूँ तुम बिल्कुल सही दिशा में आ रही हो बस मेरी आवास की तरफ आती रहो नहीं चाओ तो भी आना पड़ेगा बस तुम पहुंच ही गई हो बचाओ मुझे तेरना नहीं आता मैं आ रहा हूं टॉफ बचाओ तुमने मेरी जान बचाई वैसे एक बात कहूं तुम्हें मैंने बचाया माफ करना मुझे किनारे तक ले चलोगी सुकी यहे यहे वो रही दीवार अब बासिंग से पहुँचने से हमें कोई नहीं रोक सकता अरी नहीं अब क्या हुआ वक्त आ गया है क्या अभी क्या आप इसे थोड़ी दे रोक नहीं सकती सुकी सुकी जानते हो, तुम्हारा घाव देखते ही मैं पहचान गया था कि तुम आखिर हो कौन, घर से निकाले हुए, मेरी तरह, और अगर हम दोनों को एक साथ रहना है, तो हमें एक दूसरे का साथ देना होगा, क्यूंकि और कोई साथ नहीं, मैंने अभी अभी ये सीखा है कि अकेले सिंदकी बिताना सबसे अच्छा रास्ता नहीं है, तुम्हें कुछ नहीं होगा, येंग, सौका, पानी कहां गया, अब धकेलने के लिए तैयार हो जाओ, एक, दो, तीन, धकेलो, लड़की हुई है, तो तुम बच्ची को देखना चाहते हो, या भीसे एक बूडी औरत की बेहोश हो जाओगे, हाँ, नहीं, इस बार मुझे कुछ नहीं होगा, एंग, तुम्हें अंदर आकर ये देखना चाहिए, लखता है स्वस्त है, बहुत खूबसूरत है, ये दिखने में बहुत ही छोटी है, तो हम इसका क्या नाम रखें, मैं चाहती हूँ कि इसका नाम तेरी बच्ची के नाम का कुछ मतलब हो, कुछ दिनों से मैं काफी बुरे वक्त से गुजर रहा हूँ, पर तुमने मुझ में फिर से उम्मीद जगा दी, सोच लिया कि बच्ची का नाम क्या रखेंगे, उम्मीद, हाँ, ये बिलकुल सही नाम है, उम्मीद, मैं खुद को मजबूत करने के कोशिश कर रहा था, पर असल में मैं अपने जजबादों से दूर भाग रहा था, इस परिवार को एक साथ देखकर, और इनका प्यार और खुशी देखकर, मुझे याद आया मैं आपा के बारे में कैसे सोचता हूँ, और तुम्हारे बारे मे में भी, मैं वादा करता हूँ, जितना जल्दी हो सके आपा को ढून निकालूंगा, फिलहाल ये करना बहुत जरूरी है, बड़ी शेहर में मुलाकात होगी, मेरी तलब से उस बड़े बालों के जुन को प्यार देना, तुम उसे ढून लोगे, आइंग, जानता हूँ, शु सौका, तुमसे दुबारा मिलकर मुझे बहुत खुशी हुई, रुख जा, ऐसा क्यों लग रहा है कि तुम अलविदा कह रही हो, मैं तुम्हारे साथ इसलिए आई ताकि तुम सर्फ गली को सही सलामत पार कर सको, पर अब मुझे बाकी योध्यों के पास वापस जाना है, अच्छा तुम इसलिए साथ हाई, ताकि मेरी रक्षा कर सको, देखो सोका, कल राज जो हुआ उसके लिए मुझे माफ कर देना, बातों बातों में मैं जजबाती हो गई, और पता नहीं फिर मुझे क्या हुआ और इससे पहले की, बहुत बाते करती हो, माफ करना मोमो, आपा को इंतजार करना होगा, पता हम सकत्राओ आव यय के हुआ आपा कर नहीं, जहीं होए पना है, बहुत आडए है भndर आते कर दो हुआ है, इंतने यह झात्राव भndर से घ्लताव नहीं हो अगत्वाशों अचल में महीं जो, जोर में सकत्राब है, कि यह मशीन प्रतीक है तकनीकी विकास और हर जगा दबाही मचाने का एक बार ये दिवार में सुरंग बना दे फिर हमारी सेना शहर में धावा बोल देगी और प्रिथ्वी सल्तनत गिर जाएगी और फिर आप अपने पिता के लिए बाह सिंग से जीच सकेंगी हमें कोई नहीं रुख सकता पर उन तगड़े आदमियों का क्या जो वहाँ नीचे है क्या कहा इस मशीन का भारी हिसा अर्थ बेंडिंग हमले से बरबात नहीं होने वाला मुझे आपकी बातों पर पूरा भरोसा है युद मंत्री जी पर साफधानी बरतते हुए मैं और टाइली जाकर अर्थ बेंडर्स को संभालो कुछ तो करने का मौका मिला एंग तुम यहां क्या कर रहे हो मुझे लगा तुम आपको डून रहे हो डून तो रहा था पर किसी बड़ी सी चीज ने मुझे रोक दिया ऐसी कौन सी बड़ी सी चीज है कि तुम आपको भूल गए वो हम बासिंग से पहुँच गए पर अब भी सुरक्षित नहीं बिल्कुल भी नहीं तुम लोग यहां क्या कर रहे हो आम नागरिकों का यहां अना मना है मैं अवतार हूँ मुझे यहां के जेनरल से मिलना है आपको हमारी इतने फिक्र है यह जानकर खुशी भी नौजवाना उतार पर आपकी मदद की जरूरत नहीं जरूरत नहीं तुम बिल्कुल सही समझे हालात मेरे काबु में हैं मैं यकीन दिलाता हूँ अगनी देश दीवार को तोड़कर अंदर घुस नहीं सकता काफी लोगों ने अंदर घुसने की कोशिश की पर कोई कामियाब नहीं हुआ लेकिन पश्चिम के ड्राइगन का क्या वो घुस गया था वैसे अब एह तरह से हाँ पर उसे तुरंत वहां से वापस भगा दिया गया था बते भूल जाओ तभी तो इस शहर को बास शे कहते हैं शेहर जहां कोई भी अंदर नई आ सकता इसे न आ से नहीं कहते हैं इसका मतलब खुच्र कने वाला शहर हाँ जानकारी डेने का शुक्रिया पर अब भी मुसीबत बनी हुई है वा मुसीबत नहीं है उसे रोकने इक लिए मैंने खास अर्थ बेंडिंग सेना को बेजा है जिसे कहा जाता है जावाज सेना वाकई काफी बढ़िया नाम है जावाज सेना है यार हम नहीं हम परबाद हो गए खुद को संभालने की कोशिश कीजिए तुमने सही का माफ कर देना शायद अब आप अवतार की मदद लेना चाहें कि यहां मदद करिये सबसे बड़ा सवाल है हम उस चीज को आखे रोकेंगे कैसे तुम सब लोग मुझे क्यों देख रहे हो क्योंकि योजना तुम बनाते हो क्या मैंने योजना बनाने का ठेका ले रखा है मेरा दिमाग नहीं चल रहा और शिकायत करने वाली शक्स भी हाँ यह फिर भी ठीक है तो मिस्टर ली और मिस्टर माशी यहीं है ना तरसल वो मूशी है मुझे मेरा काम तुम समझाओगे और नहीं नहीं पर एक बात तो है आप एक खिलती हुए कली है जिसकी खुश्बू से सारा चमन महक उता है तुम भी आखो से बात करने में माहिर हो ना जवान मियाव बासिंग से में तुम्हारा स्वागत है मैं भूल जाओंगा मैंने ऐसा कुछ देखा था लगता है वो एक अच्छा स्वतंत्रता सेनानी बनेगा वो भी अपनी मंजिल तलाश रहा है हमारी तरह तुम उसके बार में कुछ नहीं जानते हो जैड मुझे पता है उसे वो घाव किसी वाटर बेंडर ने नहीं दिया मुझे लगा था अब हम सीधे रास्ते पर चलेगी हाँ बिल्कुल और हमें ली जैसे लड़कों की ज़रूरत पड़ेगी तुम्हें क्या लगता है लॉंग शाट मुझे अपना जवाब मिल गया इससे आखिर हुआ क्या यह गायल तो नहीं लगता यह अंदरूनी घाव है तुम्हारी साथ यह किस ने किया दो लड़कियों उनने हम पर हमला किया उनमें से एक मुझे लगातार मारती रही और मैं अर्थबेंड नहीं कर पाया उसके बाद में बेहोश हो गया बस इतना ही याद है टाइली वो इतने खतरनाक नहीं लगती पर वो इंसानी शरीर की कमजोरियों को पहचानती है मानों वो आप पर अंद मैं उस पर अंदर से वार करना होगा एक बार मैं अर्थबेंड कर दू तो तुम देख नहीं पाऊगे इसलिए मेरे करीब रहना अरे ये धूल कहां से आई कुछ दिखी नहीं रहा है गड़ बड़ फिक्र मत करिये शहजादी वो सिर्फ एक छलावा है सब लोग कटे में कूदो यहां नीचे कितना अंधेरा है मुझे कुछ भी नहीं दिख रहा है पाप रहे अब क्या होगा ठीक है नहीं कि वहाँ कि अधाफ चलो आओ मैं उस दातोई चीज में बिल्कुल नहीं जाने वाली मैं वहाँ बेंडिंग नहीं कर पाऊंगी मैं उन्हें रोकने की कोशिश करती हूँ ठीक है फिर मिलेंगे मुझे इस यंत्र की रूप रेखा चाहिए एक नक्षा जिससे पता चले कि अंदर क्या है फिर हम इसकी कमजोरी जान सकते हैं पर हमें उस तरह की चीज कहां से मिलेगी यही तो मैं चाहता हूँ इतने बड़ी यंत्रों को चलाने के लिए कारीगरों की जरूरत पड़ती है और अगर कोई खराबी हो जाए तो तो वो से ठीक करने आते हैं कैसे हो इससे काम बन जाएगा यह मशीन दो एहम हिस्सों में बटी हुई है यह वो अंद्रूनी हिसा है जहां हम है और यह है बाहरी धाचांग अंद्रूनी और बाहरी हिसा इन कडियों से जुड़ा हुआ है अगर हम इने काट दे तो सब कुछ ठप हो जाएगा तो कुछ सोचा है शेर के अंदर जाने के बाद क्या करोगे चाए चाए बासिंग से कि गर्मा गरम चाए ओ एक अत्रक वाली देना है अगर अगर यह तो बासिंग से की सबसे ठंडी चाए कितनी घटिया है यह मुझे तुम से कुछ बात करनी है अकेले में अगर हम शहर में साथ रहने का फैसला करें तो हम दोनों के लिए बहुत ही फाइदे मंद होगा क्या तुम हमारा साथ देना चाहोगे शुक्रिया पर मुझे नहीं लगता कि तुम ऐसा करना चाहोगे चोड़ो भी यादे हमने मिलकर खाना चुराया था जरा सोचो इन शरणार अरे अपनी चाय को फायर बेंट क्यूं कर रहा हो एक समझतार बुज़ूर्ग आदमी से मुझे ये उमीद नहीं थी मैं जानता हूं कि किसी चीज के चले जाने से रोना नहीं चाहिए पर मुझे बहुत दुख हो रहा है पाप रे ये नक्षे में जितने छोटे दिख रहे थे असल में उतने ही बड़े हैं इन्हें तोडने में हमें काफी महनत करनी पड़ेगी ये हमका क्या मतलब है एंग और मुझे तो सारा काम करना पड़ेगा देखो मैं योजना बनाने वाला हूँ और तुम दोनों अपनी शक्तियों का इस्तमाल करके तोड़ने वाले मिलकर हम सब पे भारी हैं दोबारा शुरू करो साथियों हमसा मेरा मतलब तुम अगर चाहो तो अगर यही रफ्तार रही तो यह दिवार को जरूर नुक्सान पहुचा देगा उन्हें तोड़ते तोड़ते हम पूरी तरह ना तूट जाए तुमने सुना ना हमने इसे तोड़ दिया अब हमें यह से निकलना चाहिए मुबारको दल मशीन ने बा सिंग से की दिवार को छू लिया है अब हमारी जीत जादा दूर नहीं है मैं इसे खिसका कर रहूंगा यह ठीक नहीं बिलकुल नहीं हम इसे तोड़ने में अपनी पूरी ताकत लगा रहे हैं पर इसमें काफी वक्त लग रहा है शायद हमें इने पूरी तरह काटने की जरूरत नहीं है टौफ मुझे सिखा रही है अपनी पूरी ताकत कभी मत लगाओ जब तक सामने वाला हमला ना करें सौका लड़ने के लिए तयार हो जाओ तुम्हें तेज और चालाफ होना चाहिए कई जगे मारना चाहिए और अपने विरोधी को हिला देना चाहिए और जब पूरी तरह लड़कड़ा है तो आखरी पैतरा आजमाओ उसके बाद वो खुद बखुद गिर जाएगा देखा पर हाँ अगनीदेश को छोड़ कर चलो नासुपैल चर्दी करो यह कापी है हमें अगली कड़ी पर जाना होगा ग्राइम मंतरी एक इंजिनियर पर हमला हुआ उसका नक्षा चुला लिया गया है मशीन के अंदर के हिस्से की एक कड़ी को पूरी तरह से काट दिया गया है वो कभी भी गिर सकती है चलो चले लड़कियों अब आंक को सिर्फ जाकर वाह अजूला तुम सही थी अफ्तार वाकई में यहां है और उसके दोस्त भी कैसी हो दोस्तों निकलो यहां से मैं जानता हूं मुझे क्या करना है रुको मुझसे ज्यादा तुम्हें इस पानी की जरूरत है उनका पीछा करो अफ्तार मेरा शिकार है कीचर से भरा नाला इसका क्या मतलब है इसमें पानी और पत्थर मिला हुआ है मतलब हमारे निकलने का रास्ता चीव कितना गंदा है तो क्या हुआ अजूला ने कहा है उनका पीछा करना होगा वो चाहे मुझे फासी के फंदे पर लटका दे मैं इस गंदकी में नहीं जाने वाली पर अज कि आजूू है पुआ अजू आए ख़ूएओ ौजएब लेड़ वो चाहे राएदे जूएअगा रहुआ ठिकलने नहीं बादे में पानी पानी अजूएँ़ ख़ूएब पानी लूएवश्श्ट ओूएए़ उनिएफ पानी इस अब तो मेरी उर्जा को क्यों नहीं रोकती, बद्दमाग कहीं की? कजारा उसे रोके रखना, इस तरह मशीन में दबा बढ़ता जाएगा, और जब अंग अपना आखरी पैत्रा आजमाएगा, तो मशीन भट जाएगी. ये जगे बिलकुर ठीक लगती है, मॉमो. जेनरल सन, अपने सिपाईों से कहिए यहां चटान फेगना बंद कर दे. सिपाईों, कुछ भी हो जाए, नीचे चटान फेगना बंद मत करना. बहुत बढ़िया तक्नीक है, छोटी बहना. लगे रहो. सांस लेना मत भूलना. जानते हो, मैं दंग आ गई हूँ, तुम्हारा बखबख सुनकर कि मुझे क्या करना चाहिए और क्या नहीं. पूरी दुनिया में तुमसे पकाओ, शायद ही कोई होगा. बस ऐसे ही दबा बना कर रखो. तुम्हें मेरी मदद चाहिए? जौफ, इस कीचड को धकिलने में मदद करो. काश मुझे धातु बेंट करना आता. मोमो, जाओ यहां से. क्यां से. झार्णार एर टे लिए लोगे वार्णा का लिए लोगे पार्णा के लिए ... खखब खखब अफब हुछ खब दो हुछ खखब खब खब अगर खब हांग खब तरी दो खब अब खब भाव खब खब ख झालॱ जा झाल। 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 हुआ हुआ है शुक्रिया मुमो मेरे प्यारे दोस्त अब मुझे जरूरत है असल में मुझे इसी चीज की जरूरत थी क्या जरूरत है झाल की erduu़ के जरूरत है स्वेपी की जरूरत है की घरूरत है झाल । मुंपने गरूर कि घर राउश प्रूवर नजा का साथ TWO प्रुमत हुआ हुआ हुआilia हुआ हुआ वे OOOOOO कर्सों है करे जारी, करेंजर करेंजर के वीधा करेंजर हुआ है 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 हम हार गए है बाध सिंग से जाने वाली ट्रेन चूटने वाली है जैट शांत हो जाओ उस बुड़े आदमी के पास गर्म चाही थी तो क्या हुआ उसने उसे खुद गर्म किया था जानते हो वो दोनों फायर बेंगर्स है बहुत ही प्यारा बच्चा है शुक्रिया मैं बस इतना कहना चाहता हूं कि हम सबने बहुत अच्छा किया साथियों ये बार-बार हम कहना बंद करोगे तुम चाहिए जितनी बार इससे कहो मुझे ये पसंद नहीं आने वाला क्यों न हम खुद को गुलेल सेना का नाम देदें देखो ये छोटा सा है बिल्कुल तु मुझे ये नाम अच्छा लगा अच्छा शेहर में चलते चलते इसके बारे में बात करें तो कटारा दल रखें क्या सौका जाबाज हो कि सेना तो मुझाबाज क्या पर तुम लोग तो हो ना वो देखो अंदर की दीवार यकी नहीं होता हम आखें सही सलामत बासिंग से तक पहुँच गये सुनो पनौती मत लगाओ हम पर अब भी एक बड़ा अगनी देश का चमच आग के गोले बरसा सकता है या हो सकता ये शेहर पानी में डूब जाए और अंदर खतरनाक मचलिया तेर रही हो तुमने क्याक्टस शर्बत दुबारा प्या क्या मैं सिर्फ कह रहा हूं हमारे साथ अजीब चीजे होती है फिक्र मत करो आंग हम आपको ढून लेंगे ये शेहर बहुत बड़ा है वो एक विशाल जंगली भैसा है उससे भला कोई कहां छिपा कर रखेगा फिर शेहर में आ गये क्या बात है इसमें दिक्कत क्या है ये बढ़िया है इसे वही दिवारे और वही पुराने नियम थोड़े दिनों में तुम भी इसे तंग आ जाओगे मैं तुम्हें डूण लूँगा दोस्त वो यही है मैं महसूस कर सकता हूँ नमस्ते मेरा नाम जूड़ी है मेरा सबहाग यह है कि मुझे अफ़तार को ये शेहर दिखाने की जिम्मेदारी सौपी गई है और आप जरूर होंगे सोका, कटारा और टॉफ हमारे खूबसरा चेहर में आपका स्वागत है तो क्या हम शुरू करें हाँ हमारे पास अगनी देश की सेना के बारे में एक जानकारी है जो हम पृत्वी राजा को तुरन देना चाते है बढ़िया चलो हमारा सफर शुरू कर और फिर मैं आपको अपना नया घर दिखाऊंगी आपको वो जरूर पसंद आएगा शायद तुमने ठीक से सुना नहीं हमें राजा से युद्ध के बारे में बात करनी है ये जरूरी है अब आप पासंग से में हैं यहां सब लोग सुरक्षत हैं ये निचला घेरा है वो द फिर्शत करती हैं यहां पर शहर में नए आने वाले लोग रहते हैं अश्चलपकार और कारीगरृ लोग जो हातों से कंग करते हैं यहां कितनी रोणक है हाँ पर हर कोई एक ज़सा नहीं होता पता नहीं सारे गरीब लोगों को एक ही जगह पर क्यों रखा जाता है शायद इसलिए मैं यहाँ पहले कभी नहीं आया बिक्षों ने हमें जो तौर तरीके सिखाय थे वो यहाँ से बिलको ललग है मैं बस चाहता हूँ कि हमारा नया घर खुबसूरत लगे क्या पता कोई अपने साथ किसी लड़की को घर ले आए यह जगह एक कैद है मैं यहाँ अपनी सिंदगी नहीं पिताना चाहता जिन्दगी तुम्हारे इशारों पर नहीं चलती है तुम उसके इशारों पर चलते हो सुनो मैंने हम दोनों के लिए नौकरियां ढूंडी है हमें दोपैर से ही काम पर लग जाना है देखा उन्हें फायर बेंडर सब की सामने खुले आम घुम रहे हैं जेट तुमने एक आदमी को चाहि के साथ देखा तो क्या इसका मतलब वो फायर बेंडर है और अगर है भी तो क्या हम उसके साथ लड़ने वाले हैं मुझे लगा हम नहीं शुरुवात करने वाले हैं पुरानी बातों को भूल कर चुरुवात तो होगी एक बार मुझे सबूत मिल जाए फिर मैं पुलिस को बता दूँगा और फिर सब उन पर सौप दूँगा ठीक है इसे बासिंग से का मध्य घेर कहा जाता है जो की घर है आर्थिक दफ्तर, दुकानों और रेस्ट्रौन्स और विश्व विद्याले का हाँ हम बासिंग से विश्व विद्याले के प्रोफिसर से मिले थे वो हमें एक प्राचीन किताब घर में ले गए जहां हमें यूद के बारे में जानकारी मिली और ये बात हमें राज़ा तक पहुचानी बहुत जरूरी है इतिहास वाकी दिल्चस्प है न देखो ये मध्य घ जहरी है वो यूद के अलावा बाकी सब कुछ सुन लेती है इसे कहते हैं बात को टालना इसकी आद़त डाल लो वैसे दिखने में तो आप दोनों चाय बनाने वाले लगते भी हैं वैसे आपको क्या लगता है अजीब सा क्या इससे कुछ जादा बड़ा मिल सकता है मुझे इसके पीछे एक दोरी लगी हुई है क्यों न एक एक प्याली चाय हो जाए यह चाय गरम पत्तों के निचोड के अलावा और कुछ नहीं है चाचा चाय ऐसी ही तो होती है मेरे परिवार का कोई सदस से इतनी घटिया बात कैसे कर सकता है हमें यहाँ वाकई बहुत सारे बदलाव करने पड़ेंगे उपनी घेरे में हमारे सबसे एहम डागरिक रहते हैं आपका गर यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं है उस दिवार के अंदर क्या है? और वो अजीब सी टोपी पहने हुए कौन है? दिवार के अंदर शाही महल है और वो लोग परिशद के आदमी है जो की बासिंग से का सांस्कृतिक संग है वो हमारे सभी रिती रिवाजों के रक्षक हैं अब हम राजा से मिल सकते हैं? ओ नहीं, कोई भी मूँ उठाकर पृत्वी राजा से नहीं मिल सकता तो ये रहा आपका नया घर एक और अच्छी खबर आपके पृत्वी राजा से मिलने की दर्फास पर गौर किया जा रहा है और एक महीने में ये पूरी हो जाएगी आम तोर पर और वक्त लगता है एक महीना? असल में छे से आच हफतों में ये बढ़िया है ना? मुझे लगता है आपको यहां वाकई अच्छा लगेगा हमें और अच्छा लगता अगर इतनी देर रुकना ना पड़ता हम राजा को और जल्दी नहीं मिल सकते वो दुनिया के सबसे बहतरीन शेहर को चलाने में व्यस्त रहते हैं पर वक्त मिलते ही वो आपसे जरूर मिलेंगे अगर हम यहां एक महिना रहेंगे तो हमें ज्यादा तर वक्त आपा को डूढ़ना है आप लोग जहां भी जाएंगे मैं आप लोग के साथ चलूँगी हम अपना ध्यान खुद रख सकते हैं मैं आपके रास्ते में नहीं आऊँगी पर आपको अकेले छोड़ा तो मैं खराब मेजमान कहलाई जाऊँगी तो शुरू कहां से करें माफ करना मैंने उड़ते जंगली भैसे के बारे में कभे नहीं सुना मैं तो हैरान हूँ अब भी ऐसे जीव हैं अगर किसी को छिपकर एक चोरी की हुए जानवर को बेचना होता तो फिर वो कहां जाता काला बाजार कहां है कौन उसे चलाता है तुम जानते हो यह बताना गयर कानूनी होगा अब आपको चले जाना चाहिए आपका लीमो मेरे पंशियों को तंग कर रहा है मैंने किसी सेंडवेंडर या बंजारे को यहां नहीं देखा आपको प्रोफेसर जैंक से पूछना चाहिए वो हमें रेगिस्तान के बारे में पढ़ाते हैं अच्छा और अगनी देश्व से यूद के बारे में किस प्रोफेसर से बात कर सकते हैं मैं नहीं जानता मुझे लड़ाई जगड़ा पसंद नहीं है मुझे किसी काम से जाना है माफ कीजिए किसी ने आपके जंगली भैंसों को नहीं देखा अब आप जाकर थोड़ा आराम करिए कुछ दिर बाद आपका खाना आ जाएगा हे मेरे साथ चलो ओ तो आप अवतार हैं मैंने सुना था आप यहां आए हैं मैं पॉंग हूँ आपसे मेलकर खुशी हुई तो पॉंग इस शहर में क्या हो रहा है यहां सब लोग युद के बारे में बात करने से डरते क्यों है युद लोग डरते हैं तुमारा मतलब क्या है मुझे मैसूस हो रहा है आपका आप रहो देखो मैं छोटा सा सरकारी कर्मचारी हूँ इस घर के लिए मैंने तीन साल इंतजार किया है मैं मुसीबत में नहीं पढ़ना चाहता मुसीबत में क्यों पढ़ोगे सुनों तुम यह लडाय की बात नहीं कर सकते और जो भी तुम करो परिशत से दूर ही रहना क्या तुम थोड़ी चाय पिना चाहोगे हम दिन भर से चाय की दुकान में काम कर रहे हैं मैं चाय से उप गया हूँ चाचा चाय से उप गये ये तो सांस लेने से उपने जैसा है मुझे लकणियां जलानी है तुमने वो आग लगाने वाला पत्थर देखा वो वह नहीं है उसके लिए फायर बेंड करना होगा ये कहां जा रहा है मैंने पडोसियों से ले लिया था बहुत भले लोग हैं मुझे मिल गया प्रिथ्वी राजा को मिलने का रास्ता मिल गया और बताओगी वो रास्ता क्या है ऐसे कोई मूठा कर वहां नहीं जा सकता राचा ने अपने पालतू भालू के लिए महल में एक आलिशान पाटी रखी है तुम्हारा मतलब उस बचसूरत भालू के लिए? नहीं इसमें बस भालू लिखा है तो जरूर उसका पालतू भुरा भालू होगा या फिर छोड़ असा प्यारा भालू या फिर मोटा भालू सिर्फ भालू ये जगा बहुत अजीब है महल खचाखच भरा होगा हम भीड के साथ अंदर चले जाएंगे काम नहीं बनेगा क्यूं नहीं? वैसे मेरी गाउवालों से कई दुश्मनी नहीं है पर असली उचे समाज के तौर तरीके और तुम में जमीन आसमान का फरक है तुम में तमीज नहीं है क्या कहा तुमने? मुझ में तमीज नहीं है? तो तुम भी कोई दूद की धुली नहीं हो समझी? समाज में किस तरह बरताव करते हैं? यह मैंने पहले सीखा था तुमने कुछ नहीं सीखा है और उस सब के लिए बहुत देर हो चुकी है पर तुमने सीखा है और तुम हमें सीखा सकती हो जैसे मैं हर तत्व सीख रहा हूँ तमीज भी सीख लूँगा कैसे है जल प्रजाती के जनाब सौका जल प्रजाती की महतर्मा कटारा मोमो सल्तनत के मोमो शेहनशा महान मोमो अवतार एंग आप कैसे है कटारा ये सब फिर भी कर पाए पर तुम्हें सामान उठाने वाले की तरह ही आना पड़ेगा पर मुझ पर कितना शाही लग रहा है हागी वाँ कितने खुबसूरत लग रही हो आम लोगों से बात मत करो कटारा उच्छे समाज का पहला नियम हम पाटी में घुस जाएंगे और तुम्हारे अंदर घुसने का तरीका ढून लेंगे जैट हमें तुमसे बात करनी है क्या अरे तुम लोग मैं तो डर गया था कहां चले गए थे अब उस पर नजार रखने में मेरी मदद करो हमने आपस में बात की देखो तुम्हें सब में कुछ जाधा ही उलज रहे हो यह इतना जरूरी नहीं अच्छा तुम दोनों यह सोचते हो हम यहां आए थे एक नई शुरुआत करने पर तुम ऐसा होने नहीं दे रहे जबकि तुम्हारे पास सबूत भी नहीं होगा अगर तुम मदद नहीं करोगे तो मैं हुदी सबूत इकठा करूंगा यह इस शहर की सबसे बड़ी अच्छाए है इसमें खास सीज़ डाली है प्यार लगता है तुम्हारी तंख्वा बढ़ानी पड़ेगी मैं इंतजार करते हुए ठग गया हूँ ये दोनों आदमी फायर बेंडर्स है मैं जानता हूँ वो फायर बेंडर्स हैं मैंने उस आदमी को चाय गरम करते हुए देखा था वो च्याय की दुकान में काम करता है वो एक फायर बेंडर है, मेरी बात मानो अपनी तलवारे फेक दो लड़के और चले जाओ तुम्हें अपना बचाफ करना होगा फिर सबको पता चल जाएगा अब चलो, बताओ उन्हें तुम क्या कर सकते हो तुम लगना चाहते हो ना, तो फिर आओ, आगे बढ़ो निमंतरन दिखाईए मुझे लगता है ये काफी है निमंतरन के बिना आप अंदर नहीं जा सकते पीछे हट जाईए देखो, पैंक्स और यमसु हॉन्स हमारा अंदर इंतजार कर रहे है मुझे उनसे तुम्हारी शिकायत करनी पड़ेगी वहाँ जाके खड़े हो जाईए माफ कीजे, मैं आपका कीमती वक्त बरबाद नहीं करना चाहती पर मेरी बहन ने हमारी निमत्रन खो दिये, ये देख नहीं पाती, आप हमारी मदद कर सकते हैं, हमारा परिवार अंदर है, उन्हें हमारी बहुत फिक्र हो रही होगी मुझे खुशी होगी, मेरे साथ अंदर चलिए इस तरह तो ये सारी चीज़े खा जाए, नजर मत लगाओ अगर भाल्यों को गुस्सा आ गया तो राजा हमें जिन्दा नहीं छोड़ेंगे माहौल खुशूरत है ना, वैसे मेरा नाम लांग फैंग है, मैं इस राज्य का सांस्कृतिक मंत्री हूँ मेरा नाम क्वामे है और ये है बोंदू वैसे तुम्हारा परिवार कहां है, मैं भी मिलना चाहूंगा वो मुझे अभी देख नहीं रहे पर मुझे यकीन है हमें जल्दी मिल जाएंगे, मदद के लिए शुक्रिया अब बिना तुम्हारे परिवार को ढूने तुम्हें अकेला छोड़ना मेरे लिए बहुत शर्म की बात होगी, हम उन्हें मिलकर ढूनेंगे वो दोनों कहां है? सुनो, मेरे पास एक बढ़िया तर्कीब है, हम नाटक करेंगे कि मोमो एक भूत है, ठीक है? वो सिपाईयों के उपर से उड़ेगा, उनका ध्यान बटाएगा, और फिर हम धमाका करके दीवार तोड़ देंगे यह हम इन लोगों के साथ जा सकते हैं, टौफ ने का हम सामान उठाने वाले बन सकते हैं पर मोमो को भूत बनाने की तर्कीब मत भूलना, वो हमें निराश नहीं करेगा तल्वार इस्तमाल करते करते तुम ठक गए हो, तो तुम मुझ पर फायर बेंड क्यों नहीं करते हैं तुम हमें गलत समझ रहे हो, अगर तुम आख का इस्तमाल करते तो तुमें इतनी मेहनत ना करनी पड़ती मेरी नहीं खोट ये फिकर करो आप लोगों ने देखा, अगनी देश मुझे खामोश करना चाहता है, ये कभी नहीं होगा टॉफर कटारा कहा है? फिलहाल उन्हें भूल जाओ, हमें राजा को ढूनना है पतानी वो कैसे दिखते होंगे? आसान है, अलिशान, शाही, लिबास और मेहंगे गहने यहां सब ऐसे ही है, क्या मुझे एक और कबाब मिल सकता है? तुमने हुए ढूंड लिया, मैं तुम्हारी अहट कभी भी पैचान सकती हूं, नाजुक पैल अंदर का रास्ता दिखाने का शुक्रिया माफ करना, पर जो शक्स हमें अंदर लाया, वो हमें अपनी नजरों से दूर नहीं कर रहा लेकिन कौन सा शक्स? आप यहां क्या कर रहे हो? आपको तुरंत यहां से जाना चाहिए, वना हम सब मुसीबत में पढ़ जाएंगे हम राजा को मिले बिना नहीं जाएंगे आप समझते नहीं है, आपको जाना होगा माप कीजे, मैं ठीक कर देता हूँ क्या अफतार? मुझे नहीं पता था क्या अफतार यहां होंगे तुम उनका ध्यान अपनी तरफ रखना मैं राजा को ढूंता हूँ सहीबान देखे मेरा कमाल अपने हतियार फेक दो इने पकड़ लो यह फायर बेंडर्स हैं यह बेचारा गलत समझ रहा है हम तो मामूली से शर्णार थी हैं इस लड़के ने मेरी दुकान तहस तहस कर दी और मेरे कर्मचारियों पर हमला किया यह सच है हमने खुद देखा है इसने शेयर के सबसे बहतरीन चाय बनाने वाले पर हमला किया है ओ तारीफ का शुक्रिया हमारे साथ चलो बच्चे तुम समझते नहीं हो वह अगनी देश है तुम्हें मुझे छोड़ना होगा क्षगते मुझे वढ़ना होगा एंग प्रुद्वी राचा आपको मेरा सलाम मुझे छोड़ दो अवतार मुझे आपसे मिलकर बहुत खोशी हुई मैं लॉंग फिंग हूँ बा सिंग से का सबसे बड़ा सची वा परिशत का करता धरता भी मुझे आपसे बात करनी है आपके दोस्त नीचे हमारा इंतिजार कर रहे हैं आप हमें राजा से बात करनी क्यों नहीं दे रहे हैं हमारे पास जानकारी है जिससे अगनी देश हार सकता है फित्वी राजा के पास दाजनेतिक मामलों रोजमर्रा के सैनिकत विदियो में पढ़ने का बिलकुल वक्त नहीं है आप नहीं जानते ये जानकारे उनके लिए बहुत एहम है जहां पना के लिए सबसे एहम ये है कि वो बासिंग से की सांस्कितिक संपत्ति को बनाए रखें ऐसे मामलों में वो अपना जरा भी वक्त जाया नहीं करते मेरे से मिदारी है बाकी सारे कामों को देखनी और समहन लेगी जिसमें रक्षा मामले भी शामिल है तो राजा सिर्फ नाम का ही राजा है? वो आपके इंशारों पर नाचने है अरे ये तुम क्या कह रहे हो? हमारे जहां पना तो एक महां शक्स हैं इस जगा के रखवाले वो एक कभी न खत्म होने वाले युद्ध के जंजट में पढ़कर वक्त बरबाद नहीं कर सकते पर हमें एक सूर्य ग्रहन के बारे में पता चलाए जिससे अग्नी देश बिलकुल बेबस हो जाएगा आप उन पर हमला कर सकते वहत हुआ वजय तुमारी भद्धी योजना नहीं सुनी है बास सिंग्से का एक कड़ा नियम है दीवार के अंदर युद्ध का नाम ना लिया जाए लगातार इस तरह की युद्ध के खबर सुने से बास सिंग्से के नागरिक घबला जाएगी तुम्हें मेरा यकीन कर रहा होगा वो फायर बेंडर्स है और वो भरोसे के लाइक नहीं है शान्त रहो अब तुम सुरक्षित हो हमारी आर्थी के सितिक अम्जोर पड़ जाएगी हमारे जीने का तरीका हमारे संसकार तबाह हो जाएगे बासिंसे में कोई युद्ध नहीं है यह तुम क्या कह रहे हो सारे शान्त भी वहीं से आये हैं तुम यह छिपा नहीं सकते हैं बाहर चाहे जो भी हो रहा हो पर बासिंसे के अंदर हमेशा शान्ति थी और हमेशा रहेगी और यही हमारी पहचान है दिवार के अंदर कोई युद्ध नहीं है यहां हम सुरक्षित हैं यहां हम आजाद हैं आप यहां के सारे लोगों से सच नहीं छेपा सकते उन्हें पता होना चाहिए मैं उन्हें बताऊंगा और यहां हरे को जानने का अधिकार है अब तक तो तुम्हें एक महमान की तरह रखा गया था पर अब से परिशत के आदमी हर वक्त हर पल तुम पर कड़ी नज़र रखा करेंगे अगर तुमने युद्ध के बारे में किसी से भी कहा तो तुम्हें शेहर से निकाल दिया जाएगा मैं जानता हूं तुम अपना जंगली भेंसा ढूंड रहे हो अगर तुम्हारी तलाश पूरी नहीं ही तो बहुत शर्म की बात होगी अब जूडी तुम्हें घर ले जाएगी आप मेरे साथ चलिए जूडी को क्या हुआ मैं जूडी हूँ आप जब तक हमारी शेहर में रहेंगे मैं आपकी मेजबान बनी रहूंगी टॉफ क्या तुम तयार नहीं होने वाली मैं तयार हूँ तुम नहाने नहीं वाली दरसल थोड़ी धूल लगी है सब जगह पर तुम्हारे लिए धूल है पर मेरे लिए धरती का सुबह का तौफा है जानती हो हमें क्या करना चाहिए साथ वक्त बिताना चाहिए ये करना जरूरी है बहुत मज़ा आएगा लड़कियों की सजने सबाने के जगह मेरा याँ कोई काम नहीं है तुम तयार हो थोड़ी सी नजाकत दिखाने के लिए अच्छा ठीक है काटारा जैसे तुम्हारी मर्जी पर मेरे पेरो को कोई नहीं चुएगा झाहिए येए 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 कि वहां जाना इतना बुरा भी नहीं था आज तक मैंने यह सब कभी नहीं किया मुझे अच्छा लग रहा है सच मुझ चांदकर खुशी हुई वैसे भी हमने मिलकर कभी मजा नहीं किया वाँ सुन्दर लग रही हो शुक्रिया जोकर की तरह उनकी बात पर ध्यान मत दो पर सागे चलते रहो वह काफी प्यारी लग रही है बिल्कुल उस बिल्ली की तरह चुबारे घर पर रहती है बिल्ली कहीं की, चलो चले टॉफ, जरार रुको तो, तुम्हें वाके अच्छा मजा किया, तुम्हारी पाल तु बिल्ली, अब एक छोटा सा मजा मैं करूँगी, ये वाके मज़ेदार था, उन लड़कियों की तो आदत ही है बकवास करने की, कोई बात नहीं, पता है अंदा मैं जानती हूँ, जैसी भी हूँ, बहुत खोशु, मैं जानती हूँ, मैं कौन हूँ, मुझे तुम्हारी यही बात तो बहुत पसंद है टॉफ, तुम अंदर से कितनी मस्बूत विश्वास से भरी और बिल्कुल बेफिक्र हो, मैं जानती हूँ, कोई फर्ट नहीं पड़ अगर आप आशिकाना पिकनिक पर जा रहे हैं, तो आप ये चंदन वाली टुकरी ही लें, नहीं, ये आशिकाना पिकनिक नहीं है, पर ये बहुत ये खास मौका है चंद्रमा फूल को छाओ काफी पसंद होती है रोते नहीं बेटा, चुपो जाओ बेटा, बस बस क्यों रो रहे हो तुम, क्या चाहिए तुम्हें कबूतर या कव्वास इन में से क्या दू तुम्हे रोया नहीं करते बच्चे तुम तो हो अच्छे जिन्दगी हस कर गुजार लो चलो तुम भी हस दो जब कोई गलती हो तो उसे मान लेना ही सबसे अच्छा होता है ताकि आप हर हालात का सामना कर सकें तुमने मेरी खिरकी दुबारा तोड़ी है मैं तुमारी हट्टी पस्टी तोड़ दूगा पर इस बार नहीं भागो तुम अपना सारा समान मुझे दो यह तुम क्या कर रहे हो तुम्हें लूट रहा हूँ इस तरह से क्या अपनी पकवास बंद करो सारा समान मेरे हवाले करतो इस तरह खड़े रहने से तुम्हारा संतुलन नहीं बनता और तुम्हें आसानी से गिराया जा सकता है तुम अगर इस तरह खड़े रहोगे तो तुम किसी को भी आसानी से डरा सकते हो ये ठीक है पर तुमसे एक बात कहूँ तुम अपराधी की तरह बिल्कुल नहीं लगते हो मैं जानता हूँ मैं बस थोड़ा सा उल्चा हुआ हूँ तो आपको लगता है मैं नई शुरुआत कर सकता हूँ बिल्कुल आज बहुत अच्छा लगा पहले कभी किसी ने मुझे पर यकीन नहीं किया खुद पर यकीन करने से अच्छा और कुछ भी नहीं होता है पर दूसरों की थोड़ी मदद मिल जाए तो क्या कहना दोस्ट जन्म दिन मुबारक हो मेरे बेटे काश मैं तुम्हारी थोड़ी मदद कर पाता क्यों रो रहे हो तुम क्या चाहिए तुम्हे कबूतर या कवा इन में से क्या दू तुम्हे रोया नहीं करते बचे तुम तो हो अच्छे जिन्दगी हस कर गुजार लो चलो अब तुम भी हस दो प्रोपू़ी में तुम्हें हुआ है कैसे हो दोस्त काफे भूखे लगा वाकई भूखे हैं वो परिशत मुझे पैसे नहीं देता क्योंकि यहां एक भी बच्चा नहीं आता और बच्चे इसलिए नहीं आते क्योंकि मेरा चिडियागर टूटी फूटी हालत में हैं यह किस तरह का जानवर है ओ यह एक रेबरू है काश में उसके लिए बड़ी खुली जगे का इंतजाम कर स जानवरों के मुझसे अच्छी जमती है कि मेरी को भी हाजा बचा क्या जितना मैंने सोचा था उतना आसान नहीं है पर आप कोई दर्वाजा खोल नहीं होगा वरना क्या होगा खुदी देख लो नर्वाजा कोल दो झाल दितना क्या है क्या कंड़्सक्षण भाज़ मैं स क्या कर लुक работы तो बताईए आपको नया चिडियागर कैसा लग रहा है आज तो आपने कमाल कर दिया हक्तार आपको तो जानवरों के साथ काम करना चाहिए मां मेरी बिल्ली दुबारा घर से निकल आए सोनो तुम वहां क्या कर रही हो मुझे लगता है आपके लिए लोगों की मदद करना ही ठीक रहेगा यह जैसे कि तूम नजर डालो यह क्या है रात भर आसमान में चान चमकता है और अपनी रोशनी से चान नहीं भी खेरता है कवीता मुझे माफ कर देना मेरे पीछे कुछ जोर से लगा और मैं तो बस यहां गिर पड़ा पांच और दो मिलकर होते हैं साथ उससे ज्यादा शब्द नहीं होने चाहिए जनाब मुझे सब कहते हैं सौका ये मेरा नाम है मेरा नाम जनाब नहीं है बेवकुफ बंदर पेड़ पर गुलाटियां मारता रहता है और खुद को कलाबास समझता है बड़ी बड़ी बाते करके तुम खुद को समझदार समझती हो ये इतना मुश्किल नहीं है कई जमाने लग जाते हैं इस तरह की बातें कहवे में ये आसान नहीं मुझे तो लगता है मैं यहां अपनी मर्जी से नहीं आया मेरे पीछे पड़ी लाट कुछ होते हैं अच्छे कुछ जंगली फल और जो जंगली होते हैं उन्हें दिया जाता है नीचे को चल मसलो पसलो जो करना है कर लो और मैं हमेशा लोट कर तुम्हारा मुकाबला करूंगा मेरे सत्यार से मेरा नाम है सौका बादा करता हूं पक्का मेरी हसीन दोस्तों खाओगी क्या मक्का मक्का मैं तुम्हें खिलाता हूं बच्चे उसका भाई होगा चाचा एक परेशानी है एक ग्रहक नहां में पहचान लिया है अभी वहां मत देखेगा पर कोने में एक लड़की बैठी हुई है जो चानती है कि हम अगनी देश हैं मैंने कहा नाभी मत देखेगा तुमने सही कहा जुको मैंने इस लड़की को यहां काफी बार देखा है और मुझे ऐसा लगता है कि वो तुम्हें काफी पसंद करती है क्या जाय के लिए शुक्रिया तुम्हारा नाम क्या है मेरा नाम ली है मेरे चाचा और मैं साथ में रहते ह बढ़िया मैं तुम्हें शाम को दुकान के बाहर मिलूंगी मैं आ गई अच्छा जब देखो तो कितने प्यारे लग रहे हो मेरी चाचा को मेरे बाल बनाने में दस मिनिट लगे थे कर दू हूँ है तो तो तुम्हें अब तक ये शहर कैसा लगा ठीक ठाक है तुम मस्ते के लिए क्रते हो कुछ नहीं नीजेनाव क्या आप और आपकी गल्फरेंड कुछ मीठा काना चाइएंगे ये मेरी गल्फरेंड नहीं है कि लगता है तुमने सुवे से कुछ खाया नहीं है हम क्या कहूं हो तो ली यहांने से पहले तो मरे तुम्हारे चाचा कहां रहती थे वैसे हम काफी वक्त से सफर कर रहे हैं ओ तुम इतना चलते प्रदक करते थे चाने करते करते तया मैं बताओं आइन आप उलफी हैええ जांए करते हैं कि वह वह काफी समय से किया नहीं नूद एए मैं तुम्हें इस शहर में मेरी मन पसंद चका दिखाना चाहती हूं मैं चाहती हूं कि तुम मेरे साथ रोश्णी वाले फवारे को देखो आग से पानी चमकने लगता है और अंधेरे में चारो और चलते दिये देखकर मन खुश हो जाता है यह क्या यकी नहीं हो रहा दिये ज ठीक है अब तुम देख सकती हो वाह खुब सूरत है यहां हुआ क्या यह जल कैसे गय तुमने आखिर क्या तुम्हारे लिए कुछ लाया हूँ यह कुपन है मुफ चाय पीने के लिए ली इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया मुझसे मत कहो मेरे चाचा ने दिया था उन्हें लगता है तुम हमारी सबसे खास ग्रहक हो तुम्हारे चाचा एक अच्छे गुरू है मेरे पास भी त करने के बारी तुम्हारी है कि क्या हुआ तुम्हें यह मेरी समझ के बाहर है मुझे जाना होगा तुम्हारी मलकाद कैसी रही शहजादे काफी अचीती काफी के फंचीती अचीती काफीती तुम्हें पाथ कि काफीती दुम्हें अधर शुम्हें कि तुम्हें प्रड़ कर दो पिलेए हैं झाल कर दो कि अार कि अ रपलनी डफेरा बोल्यक्यों कर दो चुरो अरी रफेरा भी नहना पोल्म है अरी व्रय कर दो नहार पोफार अ इन सकति वार देर कि अ क्षड़ अ नहार इन सकति वार देख़ अ क्ष़ा हम आने प्रहुरे को प्रोचर फ्रॉब इजए और न tortilla चर Butे अजए जए ई रार के जाम के जाताषीत का जे सबस्राए़ 느ुशँ और डिए और डिए बाल लुटोक, को पहाँ को अ करता दो प्रजश के बालब्स आप तो बदोत बाल आप बाल आप अ कि अन्यम भर वह व्लाद एो औो प्रवार्ट प्रवार्ट नहीं दसना बत करो इसे छोड़ने पर मजबूर बत करो लासी को पेको सताव लासी को साथ बश्य माव का देनापा उसकी अच्छी तरह से तलाशी लो, क्या पता इसमें कितना ख़जाना चुपा हो वो जकड़ा हुआ है, वो कुछ नहीं कर सकता अगर तुम्हारे पिता को पता चला कि रेट का जहास खो गया है तो वो क्या कहेंगे कुछ नहीं, हमने उसे महामी प्रजाती से चुराया था, तुम्हें उसकी कद्दी से क्या क्या मिला इतना ही? ये तो सिर्फ कच्रा है फरक नहीं पड़ता, इसे बेचकर हम अच्छा खासा माल कमा लेंगे इसे गुस्सा तो नहीं आता? नहीं कभी-कभी? पासिंच से में इसे कोई न कोई अच्छे दामों में जरूर खरीद लेगा ठीक है, सौधा पक्का समझो आप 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 ये तौहारा सिर्दर्द है क्या है हमेशे मार कर ब्योश करना होगा तो सुनों बड़े दोस्त तुम्हारे लिए वक्त है कुछ देर आराम करने का आपा हमें इससे पीछा चुड़ाना होगा यह तो बहुत बड़ी मुसीवत है हमें इसका टुकड़े करके पेश देने चाहिए यह समझ सकता हूँ कि तुम्हारे उपर बहुत कुछ गुजरी है बहुत खराब हुआ और तुम्हें लगा कि गुस्से से पेश आना ही तुम्हारे लिए सबसे अच्छा चारा होगा एक जंगली जानवर जैसे पर फिक्र मत करो अब ऐसा नहीं होगा क्योंकि मैं तुम्हें अब चैन से जीने नहीं दोंगा कि अब क्यों फिक्र मत करो मैं तुम्हें भी खेलाओंगा बारा भी नहीं मैं तुम्हें दिखाऊंगा तुम्हें खाना कैसे मिलेगा लेकिन हाँ पर जब तुम कर्टप करोगे छलों पर आग लगी होगी और अगर तुम्हें ध्यांट दिया तो तुम जलोगे नहीं अब तुम बहुत पच्टा होगे एक बात पक्की है इससे पहले जो तुम्हारा मालिक था उसे तुम्हें काबूं में रखना नहीं आता था बेलकुल नहीं मैं जाकर खाने के लिए कुछ लेकर आता हूं यही रहना और उस जानवर से दूर रहना ठीक से पेश आना वरना तुम्हारी खैर नहीं उसे संभालना मुश्किल है वो जिद्दी और सिर्चड़ा है मुझे उसके लिए थोड़ा सा और वक्त चाहिए वो खतरनाक हो सकता है खतरनाक ये तुम क्या कह रहे हो ये एक सरकस है खत्रे और जोखिम का घर मैं चाहता हूं ये हवाई भैसा आज रात कर्तब करे अगर तुमने आज ठीक से परताव नहीं किया तो तुम बहुत पच्चता होगी चलो चले बाद में मिलते दोस्त भाईयों और बहनों अब आपके सामने पेश है एक बहुती खास और बड़ा सा जानवर जो इतना लाजवाब और अद्भुत है कि उसे इंसानी आखोंने कई पीडियों से नहीं देखा तो दोस्तों पेश है हवाई भैसा अठाई उस नो चाहि को अपनी चान बठाई तो नूंग सिर्फी झाल तो ने कि अ कर दो जे के सिर्फ से हे तो जेर आवर ये कि अ ज्पाद है ये ये जहर इया चुआ जाओंगा जान्स एक दून दोसे है और अब तर प्हाँ जाम जान से जे तोस्त अब टुं है ये जान's ये ये जुड रखाव येज। दूर चले जाओ यहां वाँ पास आओ नास समझ जानवर कहीं के पास आओ भी हाँ हुआ है हुआ। जल कुछ जल को प्लाराज प्लाराज बहुत कर दोफी जड हो इपाराज का प्लाराज कर दो नडिया दो में हमविए और आमिदाने प्लाराज कर दो दोपार है ठीक से चुन्ना जंगली हवाई भैसा जंदिगी भर का साथ ही होता है कि इसका मतलब हमेशा साथ रहेंगे पामेशा ये कोई शैतारी जानवार है पामेशा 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 जानवार है अब जाजा आप किसे देख रहे हैं क्या बहां कुछ है कुछ नहीं है तुम जैन से सोजाओ हुँ पर्वार्ट और्योको कर दो समय कर दो कर दो भयंकर लड़ाई हुई होगी लाओ जरा मुझे देखने दो नहीं यह नहीं हो सकता आपा यह क्या सब कुछ ठीक हो जाएगा आपा अभी मुझे जाना है पर मैं जल्दी तुम्हारी मदद करने वापस आऊंगी धीरे धीरे चलना वो काफी वक्त से खोया हुआ है और लगता है उसे चोट लगी है वो लोगों को डरा हुआ देख शर्मा जाता है धीरे से और शोर मत मचाना मुझे यकीर नहीं होता यह अफतार का हवाई बैसा है तुम अफतार से कुछ दिन पहले ही मिली थी ना हाँ इसलिए वो यहां से ज्यादा दो नहीं गया होगा आपा को उसके पास पहुचाना हमारी जिम्मेदारी है यह वाकिए हमारे लिए एक बहुत बड़ा काम है सोड़ा पीछे एटो मैं उसे समझाती हूँ आपा मैं हूँ सूकी तुम्हारी दोस्त मैं तुम्हारी मदद करने आए हूँ तुम्हें चोट लगी है हम तुम्हारी देखवाल करना चाहते हैं और आंग को ढूणने में मदद कर सकते हैं कि अरे वह तुम्हें जूनना तो बहुत आसान है हैरानी होती है यह सोचकर कि मेरे भाईने तुम्हें अभी तक पकड़ा नहीं तुम यहां क्यों आई हो तुम सब कौन हो अफ़तार की हवा हवाई से न ओओ मैं समझ गई बहुत खूब अजूला अगर तुम अफ़तार को ढून रही हो तो खौब देखना छोड़ दो मैं जानती थी हमें यहां कुछ नहीं मिलेगा तो अफ़तार यहां नहीं है कोई बात नहीं अफ़तार का हर दोस्त मेरा दुश्मन है इसी तरह पेर से चिपकी रहो तो तो पुछ से ज्यादा खुबसूरत नहीं हो आग से डरते हो हां अच्छी बात है डरना ही चाहिए जाओ आपा यहां से चले जाओ यहां से निकल जाओ तुम्हें आंग को ढूंडना ही होगा हम इनसे निवट लेंगे तुम्हें पता नहीं के पंकियां को और हवा देती है हुआ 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 है नमस्ते मैं हूँ गुरू पाठियक मैं जानता हूँ जिसकी तुम्हें उम्मीद थी वो मैं नहीं हूँ मुझे भी एक बड़ी जीप से चाथे जाने की उम्मीद बिलकुल नहीं थी दुनिया इसी का नाम है मैं जाम हुआ है धुरू काथे जीच की जाने दुम्म प्छू की जात जाए बड़ीय का दुम्म मैं बड़ीय का तेक। दॉरू- पुरू रिग पुरू कि अधिए तो तुम वाकई काफी बुरे वक्त से गुजर रहे हो चोट और धोका खाए हुए अंदर से कितने उलजी हुए हो अभी भी तुम में काफी जिन्दगी है पर जहां भारोसा होना चाहिए था वहां डर आ गया है मुझे तुमारा और अवतार का काफी वक्त से इंतजार था मैंने कई सालों पहले उसकी मदद करने की जलक देखी थी इसलिए तो मैं पश्चीमी हावाई मंदिर में आया तुमारे जजबात कितने अशानत हैं जैसे तूफान मच्छाने वाले बादल तुमारे दिमाग के उन बादलों को शानत और सुकून बरा होने दो तुमारे उठे बालों को देखकर लगता है किसी ने रात को बढ़िया नीन ली है मैंने एंग के लिए एक संदेश लिखा है इसे तुमारे सींग से लगा सकता हूँ तुम्हारी और अफ्तार की उर्जा जुड़ी हुई है तुम्हारा बंधन अटूट है तुम्हारी उर्जा को पढ़कर मैं बता सकता हूँ कि एंग कहा है अजीब है हमारी उर्जा हैं हमें एक साथ जोड़कर कैसे रखती है मैं कि उर्जा है तुमारा मेलूना अटूश अज़ कि एहां झाल जो नो प्राफ गैंश्छ आपाने में प्राफ भाल... प्राफ जसो कर्ज़ने में करता है... प्राफ जर्दों धिये जिए गूकत्र अव्राफ.. हमें अपने इश्टिहार बनाने के लिए कलाकार मिल गया लेकिन मुझे लगा आपा का इश्टिहार बनाने की जिम्मिदारी मेरी है देखो ना मैंने उसकी तस्वीर भी बनाई है कि यह सोका वो तीर का निशान आपा के सिर पर है लेकिन ये उसका सिर ही तो है उसमें से पैर क्यों निकल रहे हैं वह उसके सींग है मैंने उसे काफी वक से नहीं देखा समझी न मुझे तो वह व्योकर सही लगता है शुक्रिया मैंने काफी मैनत कि तो तुम भी मेरा मजाख कुड़ा रही हो हमारी तस्वीर इस्तमाल कर ना ही ठीक होगा अब चलो काप पर लगते हैं तो ये लजीश चाय तुमने ही बनाई है सारा शहर तुम्हारी बात कर रहा है उमीद करता हूँ तुम्हें अच्छी तंखा मिलती होगी लोगों को मेरी चाय पसंद आया यही बड़ी बात है पर अगर इसके अच्छे पैसे मिले तो क्या बुराई है तुम नहीं चाहते हैं तुम्हारी खुद की चाय की दुकान हो मेरी खुद की चाय की दुकान, कहीं मैं खुआब तो नहीं देख रहा हूँ ये सब क्या हो रहा है यहाँ, कहीं तुम मेरा चाय बनाने वाला हतिहाना तो नहीं चाहते माफ करना दोस्त, पर इसी को दुनिया कहते हैं न मुशीब और तुम यहा रहे तो मैं तुम्हें असिस्टन्ट मेनेजर बना दूंगा última मैं तुम्हें और चोई की दुकान में तुम जो करना चाहते हो करो तुमें पूरी आजादी है मुझे उसका नाम रखने भी मिलेगा रहाज सीनियर एक्जेकेटिव असिस्टेंट मेनेजर क्या तुमने सुना भती जे ये आदमी शहर के उपरी घेरे में हमें हमारी खुद की चाय की दुकान देना चाहता है तुमने बिल्कुल सही सुना अब तुम्हारी जिंदगी एक नया मोड लेने वाली है मैं खुशी से पूले निया समारा हूं मैंने पूरे शहर में पर्चों को गिरा दिया है क्या कोई आपा के खवर लेकर आया अभी सिर्फ एक ही दिन हुआ है थोड़ा सबर करो वाग क्या बात है सबर का फल सचमुझ मीठा होता है जूडी हेलो एंग और कटारा और सोका और डॉट तुम कहां चली गए थी? क्या परिशद ने तुम्हें जेल में डाल दिया था? क्या? जेल? ओ बिलकल नहीं परिशद तो हमारे साल्सकृतिक धरोर का रखवाला है पर तुम पृत्वी राजा की पार्टी से गायब हो गई थी ओ, मैं कुछ दिन के चुटियां बिताने के लिए लाव का इतालाब गई थी वो गाव में है, वहां काफी शान्ती मिलती है पर फिर उन्होंने तुम्हारे बदले कोई दूसरी होरत भेजी जिसने अपना नाम भी जूडी बताया था मैं जूडी हूँ यहां क्यों आई हो शहर में इश्तिहार लगाना और पर्चे फेकना पूरी तरह से मना है उसके लिए इजासत लेनी पड़ती है हम हर बात के लिए इजासत लेकर वक्ष जाय नहीं कर सकते हैं शहर के काईदे कानूर साफ साफ कहते हैं कि आप बिना इजासत के इश्तिहार नहीं लगा सकते हैं हमें काईदे कानूर की परवा नहीं और हम इजासत नहीं लेंगे हम आपको अपने आप ढूंडेंगे और तुम बीच में फिलकुल मत आना अब मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि हम पर कोई मुसीवत आने वाली है मुझे परवा नहीं अपसे आपको डूंड़ने के लिए जो करना पड़ेगा हम करेंगे वा चलो काईदी कानूर तोड़ते हैं अवतार उसके दोस्तों को ना समहनने की वज़े से मैं तुम से बहुत निराश हूँ जोड़ी उमीद करता हूँ आगे से तुम हालाद पर काबू कर पाऊगी मुझे माफ कर दीजी पर अब वो मच पर यकीन नहीं करते मुझे नहीं लगता कि मैं इस तरह से और खाम कर पाऊंगी जोड़ी प्रित्वी राजा ने तुम्हें लौगाई तालाब पर बुलवाया है मुझे उनका निमंतरन स्विकार करने में बेहत खुशी होगी बढ़िया अब वहां जाने की तयारी करो अगर आवतार इसी तरह से अपने हवाई भेंसे को ढूंडता रहा तो हमने शेहर में जो नाजुक संतुलन बनाया है वो बिगड़ सकता है इस सिप्रित्वी राजा पर पकड़ भी धीली हो सकती है वो ने ठीकाने लगा दें? नहीं, उसका सीधा सामना करना हमारे लिए खतरनाक हो सकता है देखते हैं कि हम इस मामले को शान्ती से निप्टा सकते है तो मैं सोच रहा था अपनी नई चाए की दुकान के लिए नाम क्या रखा जाए? पानिगम कैसा रहेगा? एकदम फिल्मी है, चसकेदार है और चाए के बारे में बताता है अफदार यहां बासिंग से में है और उसका हवाई भैसाख हो गया है हमें यहां एक नई शुरुआत करने का मौका मिला है अगर तुम अतीज के साथ छेर चाल करते रहे तो हमारे साथ जो भी अच्छी चीज़ें हो रही है वो फिर कभी नहीं होगी अच्छी चीज़ें जो आपके साथ हो रही है क्या आपको नहीं लगता कि मुझे जिंदगी से एक बढ़िया मकान और चाए की दुकान के अलावा और भी कुछ चाहिए एक अमन और चैन भरी जिंदगी बिताने में कोई बुराई नहीं है बहतर होगा तुम ये फैसला कर लो कि तुम्हें आखिर अपनी जिंदगी से क्या चाहिए और क्यों मुझे अपनी किस्मत चाहिए और इसमें मैं तुम्हारे साथ नहीं हूँ चाचा का धाबा नए ये गिसा पिटा है काम तेजी से करने के लिए हमें अलग होना होगा टौफ बैतर यही होगा तुम मेरे साथ चलो क्यों तुम्हें लगता है मैं अपने बिष्ट्यार नहीं लगा सकती ये उल्टा लगा है ना मैं साका के साथ जाती हूँ कटारा कि मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ कि कटारा मैं बदल चुका हूँ अपनी बखवाद किसी और से करना मैं तुमसे लड़ने नहीं मदद करने आया हूँ कटारा क्या बात है जैक यहां है हम इसकी किसी बात पर यकीन नहीं कर सकते पर हम यह नहीं जानते यह यहां क्यों आया है मुझे पर्ट नहीं परता यह यहां क्यों है बज़त जो भी हो मुझे यकीन है वो ठीक नहीं है मैं आपा को ढूड़ने में तुम्हारी मदद करने आया हूँ कटारा हमें इसे एक मौका देना ही होगा मैं वाके में बदल गया हूँ पहले मुझे काफी गुस्सा आता था और मैं मुसीबत खड़ी करता था लेकिन अब मेरे कोई दोस्त नहीं है मैंने उनका साथ छोड़ दिया है जूट मत बोलो यह जूट नहीं बोल रहा है उसकी सासे और दिल की धरकर में महसूस कर सकती हूँ जो लोग छूट बोलते हैं कि शरीर में कजीव बदला होता है यह सच कह रहा है कटारा इसमें कोई हर्ज नहीं है अगर जेट कहता है वो हमें आपा के पास ले जा सकता है तो हमें देखना चाहिए ठीक है पर हम तुम पर कड़ी नज़र रखेंगे मैंने इसी जगह के बारे में सुना था यहां तो कुछ नहीं है अगर ये कोई चाल है मैंने कहा ना मैं तुम्हारे साथ हूँ दो शक्स एक बड़े बालवाले जीव की बारे में बात कर रहे थे मुझे लगा वो आपा ही होगा वो यहां था हमें देर हो गई वो इस बड़े जीव को कल लेके गए थे किसी टापू पर ले गए है और तब से मैं बालों के गुच्छे और उसकी और चीज़ों को ही साफ कर रहा हूँ इस सुमर में यही करना बाकी था कौन सा टापू वो कहा है उसमें से एक शक्स ने किसी टेड़े मेड़े टापू की बात की थी जो कि यहां से बहुत ही दूर है वहां कोई चिडिया घर है ओ शायद उसे वहां लेकर गए हूँ हमें टेड़े मेड़े टापू पर जाना होगा लेकिन यह टापू है कहां? दूर यहां से बहुत दूर वो यहां है वो दक्षणी दुरूव के पास यानि हमारे घर के पास है आइंग हमें पृत्वी राजे के आखरी छोड तक पहुँचने में एक हफता लग जाएगा और फिर टापू तक पहुचने के लिए एक नाव ढूनी होगी कोई बात नहीं यही मौका है आपा को ढूनने का हमें कोशिश करनी होगी एक टापू पर जाना वाकई अच्छा होगा कई सालों से मैं अपनी बीवी को भी कही नहीं लेके गया हूँ क्या आपको और कोई काम नहीं करना ऐसे चिलाओ मत समझ गया आज कल तो भलाई का जमाना ही नहीं रहा तुमने सही कहा है फिलाल आपा को ढूना ही हमारे लिए सबसे जरूरी है वो मिल जाए फिर हम वापस आ जाएंगे ठीक है तो चलो यहां से मैं तुम्हारे साथ चलूंगा हमें तुम्हारी जरूरत नहीं है मुझ पर यकिन क्यों नहीं करती यकीन और तुम पर वैसे कहीं यह लड़का तुम्हारा दिवाना तो नहीं था क्या नहीं जानती हूं तुम चूट बोल रही हो हम दीवार तक ट्रेन में जा सकते हैं पर उसके बाद हमें चलना पड़ेगा कोई बात नहीं एक साथ सफर आराम से कट जाएगा आखिर हम बासिंग से शहर से दूर जा रहे हैं सबसे खटिया शहर जेट तुमने तो कहा था तुमारे दोस्ट तुमारे साथ नहीं है हाँ बिलकुल हम कितने डर गए थे तुम परिषद से कैसे बच गए परिषद से? पता नहीं यह क्या कह रही है तुमें कुछ हफते पहले परिषद ने गिरफतार कर लिया था हमने उन्हें तुम्हें ले जा दे देखा मुझे भला गिरफतार क्यों किया जाएगा मैं तो आराम से शहर में रह रहा हूँ ये तो वाकई अचीब है पर ये दोनों सच कह रहे हैं ये नामुम्किन है ये मुम्किन है टौफ नहीं बता पारी कि कौन जुट बोल रहा है क्योंकि ये दोनों सच कह रहे हैं जेट की आदाश मिटाई गई है मकवास मत करो ये गलत है मेरे पास मता ना हच जाओ मेरे राफ्ते से अगर तुम नहीं चाहते कि तुम्हारा अन्जाम भी उसकी जैसा हो तो जैसा मैं कहता हूं ऐसा कर परिशद ने इसे हमें गलत रासा दिखाने के लिए भीजा है और वो बूढ़ा भी इस योजना का हिस्सा था लगता है उन्होंने आपा को यहीं कहीं रखा है शायद बहीं पर जहां जट को लेकर गए थे वो तुम्हें कहां लेकर गए थे कहीं नहीं और तुम किस बारे में बात कर रहे हो क्या भकवास कर रहे हो इसकी यादाश वापस लाने के लिए कुछ करना होगा तो क्यों ना कटारा इसे चुमें इसे कुछ याद आ जाएगा शायद तुम भी उसे किस करना चाहिए सौका यह तो सिर्फ एक तरकीब थी अगनी देश याद है उन्होंने तुम्हारे परिवार के साथ क्या किया था अपने आखे बंद करो और वो सब याद करो कि अधा है यह नहीं यह बहुत दर्दनाक है शायद इससे कुछ फायदा हो कि अधा है वो मुझे पानी के नीचे अपने खास जगा पर लेकर गए वो एक तालाब जैसी थी एक मिनिट यादे जूडी ने क्या कहा था उसने कहा था वो छुट्टी बिताने के लिए लाओ गाई तालाब गई थी यही नाम था लाओ गाई तालाब तो यह खास जगे है कहां पानी के नीचे होनी चाहिए वहां किनारे पर एक सुरंग यह अब मुझे सब कुछ यादा रहा है मैं जूडी हूँ बासिंग से मैं आपका स्वागत है हम कितने किस्मत वाले हैं जो हमारी दिवारें हमारी सरहत बनाती है उपर जरूर इतना बड़ा एक तहखाना होगा जिसमें वह आपको रख सके लगता है उसका रास्ता यहां से है किसी और का इंतजार था इतने लोग हमारे स्वागत के लिए तुम लोगों ने खुद को इस राजी का दुश्मन बना दिया है ग्रफतार कर लो यहां तेको लोग पेंग भाग रहे देको लोग पेंग भाग रहे अब बहुत हुआ ओतार तुम मेरे लिए काफी मुश्किल खड़ी कर चुके हो यह तुम्हारा आखरी मौका है अगर तुम्हें अपना हवाई भैंसा वापस चाहिए तो मतलब आपा तुम्हारे ही पास है बताओ वो कहा है इस शहर को छोड़ने के लिए तैयार हो जाओ और म आप पर बलवाया है मुझे का निमंतर स्विकार करने में बेहत खोशी होगी अब तुम मेरे हो चाचा तो नीली आत्मा पता नहीं उस नकाब के पीछे कौन है आप यहां क्या कर रहे हो मैं भी तुम से बिलकुल यही सवाल पूछने वाला था अब जब तुम्हें अवतार का हवाई भैसा मिल गया है तो बताओ तुम क्या करोगे उसे अपने नए घर में बांद कर रख होगे क्या मैं उसके लिए गरमा गरम चाय बनाओं पहले मुझे इसे यहां से बाहर निकालना है और फिर क्या तुम कभी इन चीजों के बारे में नहीं सोचते बिलकुल ऐसा ही तब हुआ था जब तुमने उसे पकड़ लिया फिर आगे क्या करना था तुम नहीं जानते थ मैं जरूर कुछ ना कुछ सोच लेता नहीं अगर उसके दोस्त तुमें नहीं ढूंते तो तुम ठंट के मारे मर गए होते हैं मैं अपनी किसमत से वाकिफ हूँ चाचा ये तुम्हारी अपनी किसमत है या फिर किसी और नहीं से तुम पर धोपा है और तुम उसी के पीछे पास करिये चाचा मुझे ये करना ही होगा मैं तुम से भीक मानता हूँ शहजादे जुको वक्त है अपने अंदर जांकने का और अपने आप से कई एहम सवाल पूछने का तुम कौन हो और तुम्हें क्या चाहिए उसके पास और कोई जारा नहीं है जेट मैं तुम्हारा दोस्त हूँ अपने दिल में जांक कर देखो अपना फर्ज पुरा करो जेट वो तुमसे ऐसा नहीं करवा सकता तुम एक स्वतनपृता सेना नहीं हो तुम्हारा अबीसी वक्त तुम्हारा बेवकूफ प्रणका खुद अपनी मौत के वज़ा बन गया मुझे माफ कर दो एंग नहीं जेट इसकी हाले ठीक नहीं है तुम लोग जाकर आपपा को ढूंड़ो हम जेट को संभालते हैं हम तुम्हें छोड़कर नहीं जाएंगे वक्त बहुत कम है तुम लोग जाओ इसकी फिक्र मत करो हम इसका ख्याल रखेंगे फिक्र मत करो का डारा मुझे कुछ नहीं होगा वो छूट बोल रहा है आपा चला गया लॉंग फेंग ने हमें मात दे दी अगर हम अभी यहां से चले तो शायद उसे पकड़ सकें अब यह लोग आँ से टपके उन्हें तो हमारे पीछे आना ही था क्या बात है मोनो क्या मोड़ी ओा है अबड़ी लॉयए आपा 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 तुम्हारे लिए तो मैं ही काफी है तुम्हारी बहुत याद आई तुम्हारी ठाओ कर तुम्हारी बिल्कुल सही किया बतीजे इसे पीछे छोड़ दो तुम नहीं जानते मैंने तुमें कितना याद किया सुनो हम परिशत से बच निकले हमें आपा वापस मिल गया क्यों न हम चलकर प्रिथवी राजा को सब कुछ साफ साफ बता दे वक्त हमारे साथ है एक हफ़ते के संखर्श के बाद एक दिन अच्छा होने से वक्त हमारे साथ नहीं हो जाता हम इसका फाइदा उठा सकते हैं हमें सूर्य ग्रहन के दोरान अगर अगनी देश पर हमला करना है तो इसके लिए प्रिथवी राजा का साथ जरूरी है पर क्या वो हमारे साथ देंगे शायद तुमने ध्यान नहीं दिया हम लोगों के लिए चीज़े जितनी आसान लगती है उतनी होती नहीं है जानता हूँ पर इस बार मुझे अच्छा मैसूस हो रहा है इस बार सब कुछ सही होगा सौका इस शहर की कमान है लॉंग फैंग के हाथों में तुम भी जानते हो कि परिशत पर उसकी पकड़ बहुत मजबूत है बहतर होगा हमें सजीब जगर को छोड़कर हमेशा के लिए यहां से चले जाए पर अब जब आपा हमारे साथ है तो हमें प्रिथ्वी राजा को सब कुछ बता देना चाहिए लॉंग फैंग और यूद के बारे में देखा आंग मेरे साथ है यहांने कि हमारी यही तो वज़े थी हमें कोशिश करनी चाहिए वैसे अगर प्रिथ्वी राजा को सचाई का पता होता तो हाला कुछ और होते मुझे इस नए सोका पर यकीन नहीं है लॉंग फै ने तुम्हें कोई पट्टी पढ़ाई है ना शायद परिशद हमारी तलाश कर रहा है तो आप क्या तो फिर चलो क्या हमें एक ने गती खरीच सकते हैं बाल पकट कर उटने में बाग कहीं डर लगता है देखो वो रहा वो सारी जगा महल है प्रिथ्वी राजा का कमरा ज़रूर बीच में होगा हमी समल कर जाना होगा लॉंग फैंग ने राजा को हमारी आने की खबर दी होगी एसा क्यों सोच रही हो मुझे लगता है हमें कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए क्यों वो क्या था हमें रोपने की कोशिश हम पर हमला हो रहा है पाथ रहा हमें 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 रहा ह नटे! माशना! माफ करना हमें जल्दी प्रिक्री राजा से मिलना है इसे कहते हैं जिंदगी में उपर उठती ना हूँ माफ करना अंदर चलो जौफ प्रित्वी राजा कहा होंगे तुम मुझसे पूछ रहा हो मुझे तो अपने खर का रास्ता तक नहीं बता बेशर्म कहीं के माफ करना मैंने कुछ नहीं देखा अवतार के हवाई भैंसे को छोड़कर तुमने बिल्कुल सही किया मेरा सर चक्रा रहा है अब वो एक शांदार दर्वाजा है शायद उस पार ही हमारी मजल है अगली बार बता कर ऐसा कुछ करना हमें आपसे बात करनी है वो यहां आपका तख्ता पलटने आये हैं नहीं हम आपकी मदद करने आये हैं हमारी बात मानिये आपको हम पर भरोसा करना होगा तुम महल में घुसाते हो मेरे पहरेदारों को धेर कर देते हो मेरे आलिशान दर्वाजों को तोड़ देते हो और तुम चाहते हो मैं तुम पर भरोसा करूँ उनकी बात में दम है अगर तुम मेरी तरफ हो तो अपने हत्यार नीचे फेको और सीधे खड़े रहो देखा हम आपके दोस्त हैं जहां पर ना गर अफ़तार कर लो इने पर हमने अपने हत्यार फेक दिये हम आपके साथ ही हैं ध्यान रहे अफ़तारों उसके दोस्त आज के बाद अंधेरे में रहने की आदट डाल लें क्या कहा अफ़तार तुम सच में अफ़तार हो नहीं वो हैं मैं हूँ इससे क्या फर्क पड़ता है हुसूर वो इस राज जी के दुश्मन है शायद तुमने सही कहा पर बॉसकों को वो पसंद है मैं सुनूँगा वो क्या कहना चाहता है तो जहाँ पना अभी एक लड़ाई चल रही है बलकि पछले सौ सालों से चलती आ रही है परिशद ने आपसे ये बात चिपा कर रखी है ये एक साज़श है शहर पर काबू करने के लिए और आप पर भी लड़ाई और मुझे नहीं पता ये नहीं हो सकता ये जूट बोल रहा है लांग फैंग नहीं चाहता था हम आपको ये बताए इसलिए उसने हमारा भैसा चुराया और ये तो कुछ भी नहीं है जहाँ पना उसने हमारे दोस्त को वश्मे कर लिया बिल्कुल छूट है मैंने आज तक कोई हवाई भैसा नहीं देखा है हुजूर जहां तक मुझे लगता है वो लुप्त हो चुके हैं तुम्हारी बातों पर यकीन करना मुश्किल है बहले ही तुम अफ्तार क्यों नहीं जहां बना ये सारे के सारे खुफिया जासूस हैं जिनका मेरे आदमी काफी वक्त से पीछा कर रहे हैं अगर आपने उनकी एक भी बात सुनी तो यकीन मानिये आप उनका काम बेहद आफान कर देंगे मुझे अपने सलाकार पर यकीन करना होगा रुखे मैं साबित कर सकता हूं जूट बोल रहा है लॉंग फैंग ने कहा कि उसने कभी हवाई भैसा नहीं देखा उसे कहिए कि अपने कपड़े उठाए क्या मैं कपड़े नहीं उठाने वाला वो देखिए आपा के दातों के निशान हवाई भैसा नहीं देखा हाँ ये निशान मेरे शरीर पर बच्पन से है देखकर मज़ा आया वैसे इस निशान से ये साबित नहीं होता कि ये निशान कहां से आये है एक तरीका है हाँ अब ये बात सावित हो गई ये पर इससे वो साज़िश वाली बात बिलकुल सावित नहीं होती वैसे लगता है इस मामले की तह तक जाना चाहिए ठीक है जो आपकी मरसी तुम्हारा बुखार तो उतर ही नहीं रहा ये पानी की पट्टी रखता हूँ तुम्हारे सर पर इससे कुछ हराम मिलेगा प्यास लगी है लो मैं तुम्हे पानी पिला देता हूँ तुम कंबल के अंदर ही रहना खुद को तकलीफ मत दो अच्छा तो रेल गाड़ी ऐसी होती है मैं नहीं जानता था यहां इतनी भीड होगी तो आप इससे पहले कभी उपरी घेरे से बाहर ने निकले मैं कभी महल से भाहर नहीं गया ऐसे सफर करने का मज़ा कुछ और ही है तो क्या मैं बूछ सकता हूँ हम कहां जा रहे हैं हम लाओगाई तालाप के नीचे जा रहे हैं जहां पना वहां परिशत की खास जगह है यह वही जगह है जहां पट्टी पढ़ाने ओ यह क्या हो गया कोई बात नहीं मेरा यकीन अभी भी बना हुआ है परिशत को पता चल गया हम आ रहे हैं इसलिए उन्होंने सबूत मिटा दिए वहां कहीं काफी दिल्चस्प कहानी लगती है जहां पना इस जगह को मिटाना भी तो एक साजिश ही है लॉंग फैंग ने सही कहा था तुम लोगों ने मेरा वक्त जाया किया है अब मुझे चलना चाहिए मैं वापस अपने महल जा रहा हूँ बड़ी दीवार वो उस सबूत को इतनी जल्दी नहीं मिटा पाएंगे ठीक कहा अगर आप बाहरी दीवार तक हमारे साथ चले तो हम साबच कर सकते हैं वो लड़ाई के बाद सच है आज तक कोई प्रिथ्वी राजा बाहरी दीवार तक नहीं गया मेरे पास इस बखवास के लिए और वक्त नहीं है अगर आप हमारी साथ चले तो आप आपा पर बैठ सकते हैं पहली बार उड़ रहे हैं यह रुमांचिक भी है और दराफना भी हाँ मैं तुमसे एक बात कहना चाहूंगा देखो उमीद करता हूं तुम जिस लडाई की बात कर रहे हो वो वो सच ना हो काश कैसा होता देर हो गई है क्या आप सन्यास लेने का सोच रहें अगनी देवता ऐसा कुछ भी नहीं है शांती अगनी देवता जुको ज्यादा सोचो मत उसे जाने दो अपनी आखें बंद करो नहीं अगनी देवता जुको नीले ड्रेगन की बात मत सुनना तुम्हें अभी यहाँ से निकल जाना चाहिए अभी इससे पहले की तेर हो जाए अब सूचाए अगनी देवता जुको सुचाए बिलकुल मा की तरहा जुको मुझे बचाओ देखो वो रहा ये सब क्या है वो एक ड्रिल है एक बड़ी ड्रिल जो अगनी देश ने आपकी दीवार को गिराने के लिए बनाई थी यकीन नहीं होता मैं क्या देख रहा हूं मैं आपको ये समझा सकता हूं जहां बना ये ड्रिल तो बस दीवार के निर्मान के लिए लाई गई है अच्छा तो जड़ा बताने का कश्ट करोगे तुम्हारी इस निर्मान वाली ड्रिल पर अगनी देश का निशान क्यों बना हुआ है हमने इसे आयाज जो किया है हमारे यहां के यंद्र इतने अच्छे जो नहीं होते आप इनका यकीन मत कीजे मैं आपका सबसे वफ़दार सलाहकार हूँ परिशद लॉंग फैंक को गिर्फतार कर लो उस पर प्रिथ्वी राजा के खिलाफ की गए आरूपों के लिए मुकदमा चलाए जाए आप मुझे गिर्फतार नहीं कर सकते आपको मेरी हर कदम पर जरूद पढ़ेगी तो लॉंग फैंग गया जेल में चक्की पीसने अब वो जेल में चक्की पिसिंग एंड पिसिंग एंड पिसिंग मैं तुम्हारा शुक्री आदा करना चाहता हूँ मेरी आखे खोलने के लिए अब तक मैं जिस शहर को समझदारों का शहर समझता था वो असल में बेवकूफों से भरा शहर है और इसका मतलब मैं बेवकूफों का राजा हूँ हमारी लडाई चल रही है अगनी देश के साथ इसलिए तो हम बासिंग से आये हैं जहाबना लडाई खतम करने के लिए हमें आपका साथ चाहिए ज्यादा वक्त नहीं है गर्मियों में धूमकेतु आने वाला है अब सोच भी नहीं सकते उसके उर्जा फायर बेंडर्स को कितनी ताकत देगी उन्हें रोकना मुश्किल होगा पर एक उम्मीद है धूमकेतु के आने से पहले हमें एक मौका ज़रूर मिलेगा सूर्य ग्रहन होने वाला है सूर्य ग्रहन में चान सूरज को पूरी तरह ढख लेगा और फायर बेंडर्स कुछ नहीं कर पाएंगे तुम इस बारे में क्या कहते हो सोका हमें उसी दिन अग्नी देश पर धावा बोलना होगा यानी काले सूरज का दिन समझ में नहीं आरा क्या करो उसके लिए मुझे अपनी सेना को बासिंग से से बाहर भेजना पड़ेगा हम बहुत कमजोर पड़ जाएंगे आप अब भी कमजोर हैं अग्नी देश बासिंग से को पाने के लिए अपना पूरा जोर लगा रहा है अगर आपने कुछ नहीं किया तो वो काम्याब हो जाएंगे इससे बहतर होगा पहल करना ताकि उनका कड़ा मुकाबला किया जाए तो ठीक है तुम्हें मेरा सयोग है महराज दखल देने के लिए माफी चाहता हूँ ये जनरल हाउ है ये मेरे पांच जनरल्स के लीडर है मेरे सबसे एहम जनरल्स का दल हमने लॉंग फेंड के दफ्तर की तलाशी ली हमें वहाँ कुछ ऐसी चीज़ें मिली जो सब को काफी दिल्चस्प लगेंगी इसमें बासिंसे में रहने वाले हर शक्स के खूफिया जानकारी है यानि तुमारी भी बच्चों खूफिया जानकारी? टॉफ बेफॉंग ये तुमारी मा का खथ है तुमारी माए शेहर में है और वो तुमसे मिलना चाहती है लॉंग फेंड ने हमारी घर से आए खथ चुराए बहुत बुरा है वो एंग ये कागस तुमारे हवाई भैसे के सींग से लगा हुआ था जब परिशद ने उसे पकड़ लिया था ये तो पश्ची में हवाई मंदर से आया है क्या मेरी और सौका के लिए भी कोई खथ है मतलब गल्ती से नहीं कोई खथ नहीं है पर इसमें एक खूफिया ख़बर है जो शायद तुमारे काम की हो जल प्रजा के कुछ चाहाज देखे गए है क्या? वहां बाबा हो सकते है और वो जहाज कमेलियन खारी की रक्षा कर रहे है उनका सरदार अकोड़ा है वो बाबा ही है तुम्हें पता होना चाहिए कि ये कोई आम बुखार नहीं है पर इसका मतलब ये नहीं कि तुम चाहे ना पियो पर ये, ये हो क्या रहा है? तुम्हारा वो एहम फैसला जो तुमने उस तालाब के नीचे लिया था और वो फैसला तुम्हारे अपने व्यक्तित्व से बिलकुल ही हट कर था जिसकी वज़ा से तुम्हारे दिमाग और दिल के बीच एक घमासान युद्ध शुरू हो गया है इसका मतलब क्या है? तुम्हें एक बहुत बड़ा बदला हो रहा है शहजादे जूको और ये दोर तुम्हारे लिए इतना आसान नहीं होगा लेकिन जब तुम इससे बाहर आओगे तो तुम वो बहतरीन शहजादे बनकर निकलोगे जैसा तुम्हें होना चाहिए था मुझे यकीन नहीं होता पश्चमी हवाई मंदिर में एक आदमी रहता है वो खुद को गुरू कहता है किसका गुरू मच्छी करी बनाने का गुरू नहीं एक अध्यात्मिक महारती अफ्तार के अगले पड़ाओं में जाने में मेरे मदद करना चाहते है मुझे अफ्तार सिती पर काबू पाना सिखा सकते है यकी नहीं होता हमें आफिर पता चल गया कि हमारे बाबा कहा है मैं समझ सकती हूँ मेरी माँ इससे शेहन में है और खट से लगता है इतने सालों बाद उनने मुझे समझ ही लिया ये सारी कितनी अच्छी ख़़़ है हम पहले क्या करें मैं ये कहना तो नहीं चाहती पर हमें अलग होना पड़ेगा अलग होना पड़ेगा? हमें अभी तो आपा मिला है और काफी वक्त बाद हम साथ है और तुम चाहती हो हम अलग हो जाए तुम्हारी लिए इस गुरू को मिलना जरूरी है आइंग अगर हमें अगनी देश पर धावा बोलना है तो तुम्हें तयार रहना होगा वैसे अगर मुझे पश्चिमी हवाई मंदर जाना है तो मैं आर आपा तुम्हें कमेलियन खाड़ी पर छोड़ सकते हैं प्रिथ्वी राजा के साथ मिलकर अगनी देश पर हमला करने की योजना बनानी होगी और वो मैं बनाऊँगा नहीं सौका मैं जानती हूँ तुम बाबा की मदद करना चाहते हैं तुम कमेलियन खाड़ी जाओ मैं यहां राजा के साथ रहूँगी तुम्हारी जैसी प्यारी बेहन होगी नहीं सकती आराम से बड़े भाई वैसे तार्यू के लिए शुक्रिया कटारा मैं तुम से कुछ कहना चाहता था यह बात काफी दुनों से मेरे दिल में है क्या बात है आन कटारा मैं अरे वा दोस्ट जरा मुझसे भी प्यार महबत की बाते कर लो एंग और सोका उमीद करता हूँ तुम्हारा सफर अच्छा हो हम सब तुम्हारे शुक्र गुजार हैं हम तुम्हारे जल्दी लोटने की काम ना करते हैं तीन लड़कियां जो योधा हैं वो आपसे मिलने आई है महराज वो कियोशी टाप उसे आई है वो सूकी होगी तुम इन योधां को जानते हो ओ हाँ कियोशी योधा लड़ने में काफी काबिल हैं और भरोसे मन भी हमारे अच्छे दोस्त हैं वो तो फिर वो हमारे खास महमान हुए रुको एंग मुझे तुम लोगों की बहुत याद आएगी मुझे तुम रुको पहले नहा कराओ ठीक है हम सब एक दूसरे को बहुत चाते हैं सच में तुमने देखा हैं खुद पर यकीन रखने से क्या हो सकता है अब राजा हमारे साथ है लॉंग फैंग गिरफतार हो चुका है और वापस लोटने पर सुकी से मैं सुखी सुखी मिलूंगा हाँ लड़कियां हमारा इंतजार कर रही होंगी सब कुछ कितना अच्छा है और सब कुछ इसी तरह अच्छा ही होता रहेगा आज से लेकर हमेशा के लिए खाना खालो परिशद के पांच लोग और सेना ये दोनों पृत्वी राजा के वफदार हैं पर परिशद हमेशा आपके वफदार रहेगी जनाब लॉंग फेंग चलता हूँ कोई है माँ घर पर कोई है हेई आखिर ये सब क्या हो रहा है एक बिगड़ी हुई सर्फरी अमीर साधी जो अपने घर से बहुत ही दूर है जरूरत की इस घड़ी में मैं पूरे सम्मान से अपने साथ्यों का स्वागत करना चाहूंगा यानि की क्योशी योध्धा हम पृत्वे राजा की सेवा करने आए हैं यह खुश्बू किस चीज़ की है यह जुक है मुझे यकीन है यह तुम्हें पसंद नहीं आएगा महक से तो काफी लजीज लगता है क्या मुझे थोड़ा मिल सकता है चाचा अब जब तुम्हारा बुखार उतर चुका है तो तुम काफी बदले हुए लगते हो आज एक नया दिन है हमारा नया घर नया सामान और आज आपकी चाय की दुकान का पहला दिन है सब कुछ अच्छा लग रहा है तुम अपने बाबा को दो साल के बाद मिल रहे हो तुम्हें बहुत खुशी हो रही होगी ना मुझे ऐसा ही कुछ होना चाहिए पर फिलाल मेरे पेट में हलचल हो रही है ऐसे घबराओ मत वो तुम्हें देखकर हुआ हुआ है एक हफ्ते बाद मिलेंगे यिप यिप है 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 हाँ थुम्हें देखकर खुशी हुई कि अच्छा कि अच्छा कि अच्छा कि अच्छा करने आए हैं तुम खुश नहीं हो मेरे लिए ये हफता काफी कठिन रहा मेरे भरोसे बन सलाकार लॉंग फैंग और उसके आद्मियों ने मुझसे बा सिंग्से की सत्ता चीनने की कोशिश की जब आपके करीबी लोग आपको धोका देते हैं तो बहुत बुरा लगता है पर एक अच्छी खबर भी है अभी महल के पीछे मेरे खास पाथ जेनरल्स बैटकर योजना बना रहे हैं अगनी देश पर हमला करने के लिए इन गर्मियों में सूर ग्रहन के देश सच में ये तो बाके एक बढ़िया और बहतरीन योजना लगती है इस हमले की शुरुआज जनरल फॉंग के अड़े से की जाएगी आज से ठीक दो महिने बाद हमारी थल और नौ सेना ताले सूरत के दिन पूरी ताकत लगाकर अगनी देश पर हमला बोलेगी यहां हम मोमो को भेज सकते हैं तभाई करने के लिए और माफ करना इस योजना को आगे बढ़ाने के लिए अब हमें सिर्फ प्रिफ्वी राजा की मोहर चाहिए मैं ये कागज लेकर अभी उनके पास जाती हूँ शुक्रिया जेनरल हाओ कि अब सुनिये आप गूरु पठेख है ना आपने आपके सिंग से वो कागज लगाए था बिल्कुल मैं तुम्हारे लोगों से अध्यात्मिक तरह से तुड़ा हुआ था और तुम्हारे भिक्ष्व्ष्व शुरिय डूरे ऑट्सो का करीबी दोस्तर अब लिंधा था आप मुझे अफ्ड़ार से पाबू पाना सिखा सकते हैं कैसे से तुम्हें इस दुनिया में शांति ला सको तुम्हैं अपने खुद के अंदर शांति लानी होगी और शांति लाने के लिए इससे पीना होगा पी जाओ प्या यह तो प्याज केले का रस लगता है आण वही तो है दिल गैने और लगता है हमें दाएं ओर जाना चाहिए क्या बगवास कर रहे हो बी फॉर्म का घर इस तरफ है मुझे पता है कि तुम्हें रास्ता नहीं मालूम तुम बहुत चलाख हो अच्छी कोशिश की लेकिन तुम मुझे उल्लू नहीं बना सकते मुझे यहां बन करो तुम खुद को बहुतरीन अर्थ बेंडर समझती होगी पर तुम भी धातु को बेंड नहीं कर सकती इसे कहते हैं बिन मांगे बहुत कुछ मिल जाना इसका मतलब में इंसानों जैसा मेकप करने वाली है हाँ हाँ मेरा मतलब है पूरी पृत्वी सल्तनत पर कबजा करने का करिब एक सो सानों से अगनी देश ने बासेंग से पर सिर्व बाहर से हमला किया है पर अब हम अंदर आ चुके हैं और इस पर खुद कबजा कर सकते हैं वा तुम में कितना विश्वास भरा है मुझे तुम से पर का वो करता है कि parenthि अब अफ्दार सतीति पर काबु पाने के लिए तुमें अपने सारे चक्रों को खोलने होंगे एंग्झ मुझे बताओ तो तुम चक्रो के बारे में क्या जानते हों? चाक्रा होते क्या हैं? बढ़ाहे मैं थल से शुरुआत करनी चाहिए इस खाडी में पानी वैसे ही बैता है जैसे कि तुम्हारी शरीर में उर्जा बैती है जैसे तुम देख रहे हो यहां ऐसे कई छोटे तालाब है जहाँ पानी बैने से पहले गोल गुमता है यह तालाब हमारे चक्रों जीसा है तो चक्रे हमारी शरी में गोल गुमने वाली उर्जा को कहते हैं? बिल्कुल अगर यहां कोई कचरा नहीं होता तो तालाब में पानी बिना रुके बहता है पर जिन्दगी काफी पैचीदा है और तालाब में हमेशा कुछ ने कुछ गिरता रहता है और फिर क्या होता है पानी बहनी सकता सई पर अगर हम तालाब के बीच का रास्ता खुल दें तो उर्जा पहने लगती है शरीर में उपर से नीचे तक साथ चक्रे हैं हर उर्जा की तालाब का अलग मतलब होता है और उसे एक खास तरह की जजबाती अर्चन रोग सकती है याद रहे चक्रों को खोलना काफी कठी तजूर्बा हो सकता है और एक बार ये प्रक्रिया शुर अबी कठीनों मैं करूंगा पहले हम प्रिथ्वी चक्र खोलेंगे जो रीड की अडिके नीचे होता है इसका तालुक जीने से है और इसे डर रोकता है तुम सबसे ज़्यादा किससे डरते हो अपने डर को सामने आने दो आप कि अगे तुम्हें दिखराए सच नहीं है तुम्हें अपने जीने की फिक्र है पर तुम्हें उन डरों को भूलना होगा अपने सारी डरों को तालाब में बहने दो तुम्हें अपना प्रिथ्वी चक्र खोल दिया है कि अगला चक्र है पाने का चक्र है अरे वह शायद एक दिन तुम भी गुरू बन जाओगे इस चक्र का तालुप खुशी सहे और उसे पाप रोकता है अब उन सारी पापों को याद करो जो तुम्हारी आत्मा पर बोज्ज हैं तुम खुद को किसलिए जिम्मेदार खेरात हो कि मैं भाग गया था कि मैंने उन सारे लोगों को छोट पहुचाई हाकीकत को अपनाओ कि ऐसी चीजें वाकई हुई थी पर उन्हें जमने मत तो अपनी उर्जा को दुशित मत होने दो अगर तुम दुनिया पर एक अच्छा प्रभाव डालना चाहते हो तो तुम्हें खुद को माफ करना होगा ये खाड़ी सिदा बासिंग से के बाहरी इलाके तक जाती है हम इन गोल बमों का इस्तमाल करके अगनी देश के जहाजों को अंदर जाने से रोक रहे हैं जानते हो तुमारे पिता ने खुद इन गोल बमों को इजाद किया है तबाही पहलाने वाले गोल मटोल और बहुत ही बद्बुदार बिल्कुल ठीक पहचाना इन बमों में सड़ी हुई मचलियों और समुदरी पौदे भरे हुए हैं जब जहास की वजह से बंपड़ते हैं तो पौदे जहास के पंखों में भज जाते हैं और ये बद्बु लोगों को जहास छोड़ने पर मजबूर करती है मैं इसे बद्बु का गोला कहता हूं समझ गए ये बढ़िया था बाबा ये तो वाकई बिलकुल अपने बाब जहा आज़ों को देखा है माटो इन बमों को जहास पर चड़ाओ और वाकी सारे लोग लटने के तयारी करो कि और मुझी क्या करना है तुमने सुना नहीं मैंने कहा बाकी सारे लोग लटने की तयारी करो किसे पता था कि एक शहर जिसमें हम शर्णार्धी बन कर आए थे वहाँ मेरी एक खुद की चाय की दुकान होगी अपने दिल की सुनो दूखो और फिर देखो जिन्दगी कैसे बदलती थे बहुत-बहुत मुबारक हो चाचा तुम्हारा बहुत-बहुत शुक्रिया आप इसके हगदार हैं ये शहर की सबसे बहतरीन चाय के दुकान होगी नहीं मैंने शुक्रिया इसलिए कहा क्योंकि मुझे खुशी है कि इस खास मौके पर तुम मेरे साथ हो ये मेरे लिए बहुत माइन ही रखता है अब चलिए लोगों के लिए चाय बनाई जाए हाँ चलो अब चाय बनाई जाए तीसरा है अगनी चक्र जो पेट में होता है वैसे अभी मेरा अगनी चकर प्यास और केले के अलावा कुछ खाना चाहेगा अच्छा था किर आगे बढ़ो इस चक्र का तालुक सहन शक्ती से होता है और इसे शर्म रोकती है तुम्हें किस से शर्म आती है तुम्हें सब जाधा निराशा किस से होती है मैं फिर कभी फायरबेंड नहीं कर पाऊंगा कभी नहीं अगर तुम जिन्दगी के इस हिस्से से इंकार कर दो तो तुम कभी शान्ती नहीं पाऊगे तुम अवतार हो और इसलिए तुम्हें एक फायरबेंडर हो कि वो चक्र मिल्कुल बहते हुए तालाब की तरह खुल गया ड़कार लेते हुए हवाई भेसे की तरह स्वाद प्याज और केले जैसा था पर शायद वो कुछ और था अच्छा कि यह अजीब लिबास पहन कर मैं उप गई हूँ पता नहीं कोई इसे पहन कर कैसे लड़ सकता है शायद तभी हम कियोशी और धाओं को इतनी आसानी से हरा कर उनके कपड़े चीन पाए हुने प्रिद्वी राजा की और कितने दिन सेवा करनी है अगर मुझे इसी तरह से सिर जुका कर रहना पड़ा तो मेरा सब्र तूट ज जाएगा शहजादी असूला ने वादा किया है जितनी जल्दी हम अफ्तार को पकड़ लेंगे उतनी जल्दी हम अग्मी देश लोट जाएंगे चुप करो तुम चाहती हो पूरे महल को पता चल जाए कि हम अग्मी देश से हैं मार्व करना बहुत खुब लड़कियों मुझे यकीने परिशत ये संदेशा के जरूर पहुचाएगे चौथा चक्र दिल में होता है इसका तालुख प्यार से होता है और उसे दुख रोकता है अपने सारे सपने सामने रख दो कि तुम्हें वाकई गहरा नुक्सान हुआ है पर प्यार एक तरह की उर्जा है और ये हमारी चारों तरफ है तुम्हारे लिए हवाई जाती के लोगों का प्यार इस दुनिया से गायब नहीं हुआ है वो अब भी तुम्हारे दिल में है और वो नए प्यार की रूप में पैदा होता है अपने दुख को पहने दो बहुत अच्छे क्या मैं थोड़ा प्याज़ और केले का रस भी सकता हूं अब पाच्वा चक्र ध्वनी चक्र जो गले में होता है इसका तालुक सच से है और इसे जूट रोकता है वो जो हम खुद से बोलते हैं तुमने हमें बताया क्यों नहीं कि तुम अफ़तार हो क्योंकि मैं वो बनना नहीं चाहता था तुम अपने बारे में जूट नहीं कह सकते तुम्हें मानना होगा कि तुम ही अफ़तार हो कि अफ़त अच्छे एंग तुमने सच्चाई का चक्र खोल दिया है अब छटा चक्र है रोश्नी चक्र जो माथे के बीच में होता है इसका तालुक अंतरदृष्टी से है और इसे ब्रह्म रोकता है इस दुनिया का सबसे बड़ा ब्रह्म है जुदा होने का ब्रह्म चीजी जो तुम्हें जुदा और अलग लगती है वो असल में एक समान है जैसे कि चार देश हां बिलकुल हम सब एक ही है पर हम अलग अलग रहते हैं हम सब जुड़े हुए हैं सब को जुड़ा हुआ है सही का बल्कि चार तत्वों का जुदा होना भी एक भ्रह्म है अगर तुम अपना मन खोल कर देखो तो तुम्हें पता चलेगा कि सारी तत्व एक जैसे हैं एक ही चीज के अलग अलग इससे हैं बल्कि धातु भी चुप्रत्व का एक हिस्सा है जिसे साफ और शुक्त किया गया है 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 तो क्या कहते हो मुमो राजा के पास जाने से पहले एक कप चाय हो जाए है हम दूजन है चाचा मुझे एक इलाइची एक अद्रक और एक मसाले वाली चाहिए जितनी जल्दी बन सकती है बना रहा हूँ कि यह आखरे चक्र है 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 ना हाँ एक बार तुम इस चक्र को खोल दो फिर तुम अपनी मर्जी के मताबिक अवतार स्थिति के अंदर या बहार जा पाऊगे और जब तुम अवतार स्थिति में होगे तब तुम्हें अपनी हरकतों और क्रियाओं पर पूरा नियंत्रण होगा चलिए शुरू करें ध्यान चक्र सिर्ख के बीचों बीच होता है इसका तालोक अंतरिक्ष उड़ जा से है और इसे मह माया रोकती है ध्यान लगाओ कि तुम्हें इस दुनिया से क्या जोड़ता है अब उन सारी चीजों को जाने दो उन्हें पानी में बहने दो भूल जाओ सब कुछ क्या मैं भला कटारो को क्यों बूल जाओं मैं मैं उसे पसंद करता हूं उसे भूलने की आदत डालना सीखो वरना ब्रहमांड की निर्मल अंतरिक शूर्जा पूरी तरह से बै नहीं कटारा के आगे अंतरिक शूर्जा का कोई मतलब नहीं है अगर मुझे उससे लगाव है तो उसमें क्या बुराई है तीन चक्रों ने तो इसे ठीक बताया था तुम्हें हर हाल में उसे भूलना होगा अच्छा हुआ जब यहां हो सुपी यहां बहुत बुरा हो रहा है अगनी देश के लोग शहर के अंदर घुसाए हैं मैंने अभी अभी शहजादे जू को और उसकी चाचा को देखा हमें प्रिथ्वी राजा को यह अभी बताना होगा ओ फिक्र मत करो मैं उन्हें यह जरू नहीं पढ़ेगा माप कीजिए पर मैं कटारा को नहीं भूल सकता एंग अवतार स्थित्य को काबू करने के लिए तुम्हें अपने सारे चक्रों को खोलना होगा सब कुछ भूलने की कोशिश करो ठीक है कोशिश करता हूँ अब अपने बंधनों को देखो और उन्हें जाने दो निर्मल अंतरिक्ष ओर्जा को बहने दो नहीं मुझे जाने दो अधार नहीं गटारा मुश्केल में मुझे जाना होगा नहीं है यह लूद कर दो नहीं वह लूद में मुझे जाना होगा अपने बंदत को चुनकर तुमने अपने चक्र को बंद कर दिया है अगर तुम अभी चले गए तो तुम अवतार इस्थिती में कभी नहीं आप आओगे यह जरूर उसके कोई चाल होगी इस बखसे में बड़ा चीद हो गया है यह कोई चाल नहीं है सही कहां यह असली खेल है मैं दुन्या की सबसे बहतरी ना अथ पहेंडर हूँ तुम दोनों पेवकूं के अभी बत बूलना अब मुझे हमेशा के लिए यहां तुमारे साथ बन रहना पड़ेगा मुझे बात रूप जाना होगा तो तुम अगनी देश के हालत पतली करने के लिए तयार हो अब जानते हैं यह मेरे लिए कितने माइने रखता है बाबा मैं उन्हें छोड़ूँगा नहीं और मैं आपको साबित कर दूँगा कि मैं काबिल योदा हूँ सोगा तुम्हें मुझे कुछ सावित करने की जरूरत नहीं है मुझे पहले ही तुम पर नास है और मैं हमेशा से जानता था कि तुम्हें काबिल योदा हूँ सच में तभी तो मेरे जाने पर मैंने अपने कुनबे की जिम्मेदारी तुम्हें सूपी थी है ना बेटी कि सरूर कुछ बड़ी बात है कि इसका मतलब क्या है तुम्हारे आदमें बीच रात को मुझे या इस तरह घसीर कर ले आते हैं कियोशी योद्धा के साथ ऐसा नहीं किया जाता पर तुम कियोशी योद्धा नहीं हो तुम तो अगनी देश की शहजादी या जूला हो है न क्या चाहिए तुम्हें मैं एक समाने कियो तुम्हारे पास कुछ ऐसा है जो मुझे चाहिए ओ प्रिथ्वी राजा का भरोसा मैं तुम्हारी मदद क्यों करूं क्योंकि इसके बदले मैं तुम्हें आधार दे सकता हूं आगे बोलते जाओ कि शाही महल से एक संदेश आया है कि मुझे मुझे यकीन नहीं होता क्या बात है चाजा अच्छी खबर है हमें प्रिथ्वी राजा को चाय पिलाने के लिए बुलाया गया है कि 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 तो आखिर कटारा किस तरह की मुसीबत में है मुझे नहीं पता मैंने बस देखा कि उसे मदद चाहिए अच्छा होदा अगर तुम्हारी अवतार शक्तियां हर चीज को थोड़ा साफ साफ और सही सही बता सकती है वो क्या बला है हमारे साथ चलोगी प्रित्वी राजा और उनके खास पाद जेनरल परिशद पर भरोसा नहीं करते उन्होंने तुम्हारे लीजर लॉंग फैंग को कैद कर लिया है बहुत जल तुम्हें भी नहीं बक्षेंगे तुम्हें खतम कर देंगे अब मामलाद जिन्दगी और मौत का है हमें काम जल्दी और साफधानी से करना होगा और एक ही जटके में प्रित्वी राजा और पांचो जेनरल्स को अपने रास्ते से हटाना होगा सरकार की इस तफ़ता पलट में लॉंग पैंग ने तुम सब की जिम्मदारी मुझे सौपी है अगर मुझे कोई भी धोके बाजी, हिचके चाहट या कमजोरी महसूस हुई तो मैं उसे खत्म करतेंगी अब तुम लोग जाओ बहुत बढ़िया भाशन था जूला उससे सुनकर मेरे हाथ पैर भी काम उठे हाँ, लगता है वो बेचारा लॉंग इलाइची तो गया अबे भी कुछ काम बाकी है, जैसे के अवतार, मेरा भाई और मेरे चाचा काफी बार मैंने यहां होने की कलपना की है, यानि महल के चौखट पर पर तब मैं हमेशा खुद को एक दुश्मन की तरह देखता था, लेकिन आज हम प्रित्वी राजा के खास महमान बनकर आए हैं, उन्हें चाए पिलाने के लिए, किस्बत के खेल वाकई निराले होते हैं, आपने बिल्कुल सही कहा जाजा, ख्या तुमने अवतार स्थिती पर काबू पाना सीख लिया, एंग, अगर तुम अभी चले गए, तो तुम अवतार स्थिती में कभी नहीं आपाऊगे, एंग, तुम ठीक तो हो ना, बिल्कुल ठीक हूँ, गुरू के साथ सब कुछ बढ़िया था, मैंने अवतार स्थिती पर पूरी तरह काबू पा लिय इतना वक्त क्यों लग रहा है, शायद प्रित्वी राजा देर से उठते हैं, जरूर कुछ कड़ बढ़ा है, चाय पी ले, अजूला, क्या तुम परिशत से मिली, वो अर्थ पेंडर्स हैं, पर उनमें एक फायर बेंडर्स जितनी आग है, जो मुझे बेहर पसंद है, क्या मैंने तुम्हे कभी बताया, मुझे पस्चिम का ड्रैगन क्यों कहा जाता है, मुझे आपकी बेकार की बातों में कोई दिल्चस्पी नहीं है, चाचा, तब तो तुम्हे इसके बारे में जान ही लेना चाहिए, कुदो, तुम्हे कुछ नहीं होगा, नहीं, मैं भागते भागते ठक गया हूँ, अब मुझे आजूला का सामना करना ही होगा, तुम कितने नौटंकी हो, अब क्या, तुम मुझे लड़ने के लिए चुनाओती देने वाले हो, हाँ, मैं तुम्हे चुनाओती देता हूँ, नहीं, शुक्रिया, कटारा ठीक है, तुम्हें फिक्र करनी की जरूरत नहीं, पर मेरे जलक में, मैंने देखा कि वो काफे खत्रे में है, वो पहले खास पाज जेनरल से मलीती हमले की योजना बनाने खिली, और उसके बाद से वो तुम्हारे दोस क्योशी योद्धा के साथ है, देखा, एंग वो सुकी के साथ है, शायद बो लोग हमारे घर बैठकर अभी सजने सवरने की बाते कर रहे होंगे, ठीक है, शायद तुम सही हो, मेरा यकीन मानो, अगर कटारा को को कोई खत्रा होता, तो बॉस को उस खत्रे को जरूर महसूस कर लेता, ये साथी तुम्हारा दिल बहला देगा, शुको, मामो, यहां और कोई नहीं है, कटारा वाक्य खत्रे में है, मैं जानता था, माप्रेश्ण, शुको, दर्वासे पर कोई है, मैं जानती हूँ, वो कान है, वो मेरे एक दोस्त है, आप से मिलकर खुशी हुई, मुझे तुम्हारी मदद चाहिए, तुम दोनों एक दूसरे को जानते हो, एक बाद चलते चलते मैं इनसे जंगल में मिली थी, फिर उन्होंने मुझे चाहिए और बहुत बढ़िया राय दी, मैं अंदर आ सकता हूँ, शेहदादी अजूला यहाँ बासिंग से में है, उसी ने कटारा को पकड़ लिया होगा, उसने मेरे भतीजे को भी पकड़ कर रखा हुआ है, फिर हम साथ मिलकर अजूला से लड़ेंगे, और कटारा और जूको को बचाएंगे, जरा ढहरो, वही जूको मुझे मारने वाला था, जानता हूँ तुम मेरे भतीजे के बारे में क्या सोचते हो, पर मेरा यकीन करो, उसके अंदर भी एक अच्छा इंसान छिपा हुआ है, उसके अंदर होने से क्या फाइदा है, जब वो अच्छा इंसान बाहर आ जाये, तब आप हमसे मिलना, कटारा मुसीबत में है, इस वक्त पूरा बासिंग से मुसीबत में है, मिलकर काम करना सबसे बढ़िया तरीका है, मैं किसी को अपने साथ लाया हूँ, जो शायद हमारी मदद कर सके, अजुला और लॉंग फैंग एक साजिश रच रहे हैं, वो प्रिथ्वी राजा का तख्ता पलटना चाहते हैं, मुझे बताओ, उन्होंने मेरी बेहन को कहां रखा है, बासिंग से के पुराने कांच के तहखाने में, जो महल के नीचे हैं, सारे जेनरल्स और प्रिथ्वी राजा की हर गतिविधी पर नज़र रखी जा रही है, बढ़िया, और अग्नी देश की सहजादी साथ दे रही हैं ना, ओ हां, कुछ ज्यादा ही साथ दे रही है, उन्होंने कमान सभाल रखी है, वो धमकाती है, और साथ में हौसना भी देती है, ये बात समझाना मुश्किल है, उन्होंने तुम्हें यहां क्यों फेका, रुको मैं समझ गई, ये कोई चाल है, ताकि जब यहां मुझे छुडाने आए, तो तुम आखिर उसे अपनी अग्नी देश के घटिया पंजों में जकर सको, तुम्हें बहुत बुरे शक्स हो, पता है तुम्हें, हमीशा हमारे और अफ्तार के पीछे पड़े रहते हो, दुन्या में शांटी बनाने की आखरी उमीद को खतम करना चाते हो, पर तुम्हें इससे क्या फर्क परता है, तुम तो अग्नी देशा के बेटे हो, लड़ाई नफरत और तबाही फैलाना तुम्हारे खून में है, तुम बिलकुल नहीं जानती तुम क्या कह रही है, तुम्हें क्या पता इस लड़ाई ने मुझसे क्या च्छीना है, तुम नहीं समझोगे, अगनी देश न मुझसे हमेशा के लिए मेरी मां को छीन लिया सुनकर बुरा लगा चलो हम में कुछ तो मिलता है उसने सही कहा था नीचे वाक़ी एक बुराना शहर है और काफी नीचे है हमें अलग होना पड़ेगा एंग तुम आयरों के साथ जाओ कटा रहा और उस सड्यल को ढूंड़ने बुरा मत मानिये कोई बात नहीं और मैं टौफ के साथ प्रिथ्वी राजा को अजूला के बारे में बताता हूं तो आपने टौफ को बढ़िया राय दी थी और चाय भी यह तो अपनी अपनी समझ की बात है बताओ तुम्हें क्या पूछना है मैं इस गुरू से मिला था जो अफदार स्थिती पर काबू पाने में मेरे मदद कर रहे थे और इस महान शक्ति को संभालने में भी पर इसके लिए मुझे उसे बूलना पड़ रहा था जिसे मैं चाहता हूं जो मैं नहीं कर पाया ताकत और प्यार दो अलग अलग चीज़ें तुमने खुशी और प्यार का रास्ता चुनकर समझदारी का फैसला किया अगर हम अजूला को हराकर सबको नहीं बचा पाय तो अफदार स्थिती के बिना मैं उतना ताकत वर नहीं हुआ तो मुझे इसका जवाब नहीं पता कभी कभी जिन्दगी संधेरी सुरंग की तरह होती है जरूरी नहीं कि सुरंग के आखिर में हमेशा रोशनी दिखाई दे पर अगर तुम आगे बढ़ते जाओ तो तुम एक बहतर जगा पर पहुँचोगे वो रहे जनरल हाओ यह सब क्या हो रहा है आपको नजर बंद किया जाता है उनकी साथे शुरू हो चुकी है हमें प्रित्वी राजा को सावधान करना होगा अच्छा हुआ हम वत पर पहुच गए पर किस चीज के लिए हां तुम यह क्या कह रहे हो माफ करना मेरे दिल पर सूकी का राज है कौन वह असलिक योशी योधा नहीं है क्यों हमें देखकर खुशी नहीं गई लगता है अब साथ माज गहें हैं यह लड़ाई अब खत्म हो चुकी है इननी नत्रों से दूर ले जाओ अब मेरी सबसे बड़ी और आखरी चाल परिशद अगनी देश की सहजदादी को गिरफतार कर लो सुना नहीं गिरफतार करो आखर तमेह हो क्या गया है दरसल ये फैसा ने कर पा रहे हैं यह देखना चाहते हैं कि आखर इसका अंजाम क्या होगा मैं तुम्हारी आंखों में तुम्हारा पूरा इतिहास देख सकती हूँ तुम खाली हाथ पैदा हुए थे इसलिए तुम्हें संगर्ष करना पड़ा जूजना पड़ा ताकत को हासल करने के लिए लेकिन असली ताकत हुकूमत करने का हग सिर्फ पैदाईश ही मिलता है हकीकत यह है कि हम नहीं जानते कि हम में से कौन उस तक्त पर बैठेगा और कौन अपना सर जुकाएगा पर मैं जानती हूँ और तुम भी है तो आप ने मुझे मेरे ही खेल में आरा दिया खुद को इतनी एहम्याद मत दो तुम तो खेल में थे ही नहीं कि तुम पर इस तरह चलाने के लिए माफ करना कोई फरक नहीं पड़ता तरसल मैं जब ही अपनी आखे बन करके दुश्मन का चेहरा देखती थी तो मुझे तुम ही नजरा दे थे मेरा चेहरा अब समझा नहीं नहीं मेरा ये मतलब नहीं था कोई बात नहीं मैं सूचता था कि ये चेहरा मेरी पहचान है पहचान भागे हुए शहजादे की जिसे अफतार की पीछे भागने का श्राप मिला है पर कुछ दिन पहले मैं जान गया कि मुझे अपनी किसमत चुनने का पूरा हाक है बले ही मुझे इस निशान से चुटकारा ना मिले शायद तुम्हें इस इसे खास वक्त के लिए बचा कर रखी थी पता नहीं ये काम करेंगा या नहीं पर कि अंग कि मैं जानती थी तुम आओगी लेकिन चाचा मेरी समझ में नहीं आ रहा आप अफतार की साथ क्या कर रहे हैं जो को मुझे तुम से बात करनी तुम जाओ अपने दोस्तों की मदद करो हम तुमसे बाद मिलेंगे ऐसा क्यों चाचा तुम पहले जैसे थे अब वैप यहीं हो दू को दिता नहीं हो को तुम ज्यादा ताकतवर ज्यादा समस्दार और पहले से ज्यादा आजाद हो और अब तुम अपनी किस्मत के चौराहे पर खड़े हुए हो अब वक्त है चुनाओ करने का वक्त है सही फैसला करने का मुझे लगा था चाचा इस तरह की धोकेबाजी करेंगे पर जुको शहजादे जुको तुम कुछ भी हो पर धोकेबाज नई हो है ना? चाचा को अभी के अभी छोड़ दो तुमारे लिए अभी तक तेर नहीं हुई जुको तुम अभी खुद को बचा सकते हो वो तुम्हें बस अपने बातों के जाल में फसाना चाहती है जुको आप उसे फैसला करने क्यों नहीं देते चाचा मुझे तुम्हारी जरूरत है जुको मैंने इस दिन का हमेशा खौप देखा था अगनी देश के इतिहास का सबसे बड़ा दिन और जीतने का एक ही तरीका है साथ मिलकर काम करना इस दिन के अंध में तुम्हें अपना सम्मान मिल जाएका पिता का प्यार मिल जाएका तुम्हें जो चाहिए मिल जाएका जुको मैं तुम से भीक मांगता हूं अपने दिल में जहांक कर देखो और खुद से सवाल पूछो आखिर तुम चाहते क्या हो तुम अपना फैसला खुद कर लो हम यह सौकार टॉप को ढूना होगा कर दिए वा तुम अवगा होगा कि देखो कोई आसपास तु नहीं है ना नहीं रास्ता साफ है चलो चले मैं पॉसको के बिना नहीं जाओंगा कि उलो अाओंगा झाओंगा उन दुझा अध़ है प्यड़न प्याहित प्याहित! मुझे लगा तुम पदल गए हो मैं पदल चुका यह बहुत आसान है तुम्हें बस आगे के पंजी के बजाए पीछे के पंजों पर चलना है इस तरह वाह बहुत अच्छा कतब है जाओ भालू ले जाओ बसको झाल नखने आफ वाँ वेख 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 यह तो बहत सारे हैं मुझे माप कर तो कटारा मुझे कर दो दो कर दो घड़ पसाद कर दो तुम यहां से निकल जाओ, मैं इन्हें रोकने की कोशिश करता हूँ करता हुआ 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 है हमने कर दिखाया, जुको, इसमें सौ साल लग गया, लेकिन अगनी देश ने बासिंग से पर कबसा करे लिया मैंने चाचा को धोका दिया नहीं, उन्होंने तुम्हें धोका दिया जुको, जब तुम घर लोटोगे, पिता जी तुम्हारा एक महान योदा की तरह स्वागत करेंगे पर मेरे पास अवतार नहीं है, अगर पिता जी ने मुझे अपनाया नहीं तो इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, जुको, आज तुमने अपना सम्मान खुद हासल कर लिया प्रित्फी राज ये, खत्म हो चुका करिया पुलत नहीं है, और सम्मान कर दो पना ड़क मान एक मान खास जी जड़ेगी, जड़ेगे जड़ें, इसकी जरूरत नहीं, तुमने पना सम्माना खुद है, 8-1,!.. कर दो कर दो कर दो कर दो झाल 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 झाल